इकनॉमिक्स में अगर आप 2023 वर्सेश 2024 का स्लेबस चेक करोगे तो 2024 का स्लेबस काफी ट्रंकेटेटेड अपी सारे पीसेद हटा दिये गए लेकिन जो फटा दिये गए पीसों वह बहुत इंपोर्टेंट है तो यह जिए अब पास बने जो फटा दी गए वह इंपोर्टेंट है it's like this they have eliminated a few portions of the sliver and taken it to a prerequisite prerequisite meaning वह मान रहे हैं कि आपको यह आता होगा एक्जैम में टेस्स नी करेंगे सेम तिंग आपने इन एफसे आज़ों आपको पहले से आता होगा अब इसमें तकलीव ही है कि मानना इनको कुछ चाहिए नहीं ऐसे कैसे मान लो आता होगा जो पढ़ रहे हैं उनको पढ़ने के बाद नहीं बनता है ऐसे कैसे मान लेकि आता होगा जैर कैन वी टू थ्री वेज आफ गॉइंग अबाउट एफसे में क्या करूंगा और यहां मैं क्लास में डिस्कस कर लूँगा जो चीज़ प्री रिक्विजिट होगी बोल दूगा कि एक्जैम में टेस्टेबिल्टी नहीं है एक्जैम के दिन छोड़ देना भले समझ आगे तो आगे चोड़के आगे बढ़ जाना कोई रिक्कत नहीं है बट इन जनरल ऐल गो इन आप लोगों को कुछ नहीं आता है विकॉज बालेड आप वाट लूट परस्टेट परस्टेशन बट सी एफ में जिस ग्रेनिलारिटी में चीज़ें डिसकर्स की जाती है उसे बहुत सारी चीज़ें जो लोगने पढ़ी होती है उनको भी आईडिया नहीं होता है वह और उसको उस चीज़ की एक्ट्वल अंडेस्टेंडिंग होने में यह दो चीज़ें बहुत जादा फरक हो जाती है इस वज़े से मैं स्क्राइट से स्टार्ट कर रहा हूं आई यह डिसकस करते हैं एक और चीज़ है एकनॉमिक्स का जो स्टार्टिंग पीस है यह बहुत जादा हमबल लग सकता है आपको देखने बहुत जादा ईजी लग सकता है आपको लग सकता है कि यह तो कुछ हाई नहीं यह तो हमने टेंट ट्वेल्ट में पढ़ा है वैसी वाली चीज़ें और वह सही भी है definitely अगर आप में से किसी का ICSC board होगा तो उन्होंने 10th में पढ़ा होगा और 12th में पढ़ा होगा अगर CBSC board होगा तो 12th में पढ़ा होगा but as I said the lens was different so even though they are testing similar things they will be testing the level of expertise that they expect is very different so please appreciate that है ध्यान दीज़ेगा अच्छे से आईए देखते हैं कि दफर्स टॉपिक इस ओन प्राइज लास्टिसिटी ओव डिमांड यह टॉपिक एस सच प्री रिक्विजिट में यह में स्लेवर्स में नहीं है ठीक है प्राइज लास्टिसिटी ओफ डिमांड डिसक्रस करते हैं एक एक करके बात करते हैं मैं को पहले बताओ दिमांड का क्या मिनिंग है आपको जैसी मैंने वर्ट बोला डिमांड आपको दो जाना नहीं चाहिए दिमांड इन सप्लाइब प्रॉम यूर्ड ओल्ड एक डिमांड और सप्लाइब में कौन सी चीज प्रोड्यूसर साइट स से है और कौन सीचीज कंज्यूमर साइट से कंज्यूमसर साइट सप्लायस प्रोंदी ऐख प्रोंडी सप्लाइब प्रोडी सब्सक्राइब प्रोडीुोर्ट सीट कि मांड बहूत जादा होगी सबस्हें crystal मूर्र को कि सप्लाइब प्राइस इलास्टिसिटी अभी ओन को छोड़ो मुझे लास्टिसिटी वर्ड का मीनिंग बता हुआ वालों को जो द्यान हो बता हुआ आपके यूजी पीजी से जो भी आपकी आइडिया हो आपको जो भी बार में के पा OB काली कर 502 आपकी मैं क्या टीजी ये क्या लॡ्फी य कि इसे चैंज होता है तो कौंतिटी कि रिख चौंटिटी कंग करना चाहुं देख रहूं तो मैं क्या देखना चाहा हूं परसेंटेग इन कौंटिटी मुख 152 ओनगे चलेंगे तो दूसरा जाएगाしょう ठीम वो लेगा इंकमिलास्टिटी तो चेज़ेंड गॉंत गीक्रफ एकड़ सान का अगuo बात करेगा क्रॉस प्राइस इंसिती ऑफ दिमांड़ तो चेंज इन कॉंटिटी दिमांडे दू ठेंज इन दी प्राइज फ्रोस्ट प्रोडट्स ठीकिन अभी के लिए ओन प्राइसिटी एक नाट मतलब चेंज इन दी कॉंटिटी दिमांड डूट दू अगर ओन प्राइस देखह रहा हूं तो दूटीटो वन परसेंट चेंड राइस हां या ना की इंज़े के इंजी है मगैं कोई ऐसे प्रोडदक का इजैंपल दो यह बहुत और इस प्रोडदक का एग्जैंपल दो बहुत इनलास्टर निकलेगा जिससे पूछ पहले मुझे एक बात बताओ कि यह चलो ठीक है इसी से स्टार्ट करते हैं मुझे एक प्रोड़क्ट का एक्जैंपल दो जिसकी डिमांड इलास्टिक है मतलब प्राइस चेंज होने से कॉंटिटी चेंज होगी यह नहीं जबहुत जड़ाएं कि होगी यह प्राइस साथ मदल इसकी में डिमांडियुलस्टिक यसो अगर प्राइस चेंज हो तो एक यृत झेंज नहीं होगी डिमांड सेम ही रहेगी यह इनलास्टिक है कोई इनलास्टिक प्रोडक्स की पहले बात करते हैं प्राइस चेंज हुआ तो डिमांड चेंज नहीं हो यह प्रोड़क्ट एनलास्टिक इसको दूसरी तरीके से थोट सकते हैं इसको दूसरी तरीके से थोट सकते हैं इसा नहीं है कि पांचार का प्रोडक्स जार हो गया तो कॉंट्री डिमांडेट कम हो जाएगा साइमल्टेन एसा नहीं है कि पांचार वाला दोजार का हो गया तो दो इंजेक्शन लगा देंगे तो कॉंट्री डिमांडेट विल नॉट चेंज विकॉज ऑप दे चेंज इन प्राइस ठीक है यह हो गया इनलास्टिक डिमांड अच्छा मुझे बात बताओ एक मैनुफैक्ट्ट्र क्या प्रिफर करेगा कि उसके प्रोड़क्ट की डिमांड इलास्टिक हो या इनलास्टिक है वह यह चाहएगा कि भाई इस मेरे प्रोड़क्ट की डिमांड वो इनलास्टिक हो मीनिंक की अगर में दाम कल को पढांधि देता हूं इवन इफ इंक्रीश दप्राइस लोग उस पह कॉन्टिटी पर सफर ना करने को बोल दे मुझे मैंने प्राइज कि लो because of the increase in price it should not happen this is what you are saying अच्छा इसमें आप एक चीज एजूम कर रहे हो which is right की law of demand यह बोल रहा है की price and quantity demanded are inversely related to each other price बड़ेगा demand गटेगी price गटेगी demand बड़ेगी correct okay दुबारा इसी पर आते हैं inelastic goods पर price changes quantity does not change this is inelastic good correct price changes demand doesn't change this is an inelastic good example life saver drugs in this scenario जो भी जो भी वोट यू कॉल manufacturer होगा इस पेसमें वो किस तरीके का manufacturer होगा monopoly रखने वाला yes no he has to be a monopoly player life saver drug के case में inelastic क्यों रिती डिमाइड because there's just one life saver drug in normal circumstances it will not so happen price of crossing goes up people will start consuming dollar people will start consuming some other generic drugs है ना तो यह कब operationally ठीक हो पाएगा व्लब वेन विल दी प्रोड्यूसर have the real pricing power when he is towards the monopoly side when he is the only player who is controlling the supply side correct एकदम दूसरा extreme देखते हैं यह था perfectly inelastic perfectly inelastic मतला कितना भी प्राइस बढ़ा लो सेमी रहने वाली अच्छा मुझे एक बात बताना अगर मैं दिखाने निगड़ा आप इस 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 डिमांड वाय वाय एक्स इस प्राइस प्राइस कितना भी इंक्रीज करो और कॉंटिडी डिमांड रिमेंस सेंट यह ठीक दिखर रहे ना सो दिस वर्टिकल लाइन इस दी लाइन फॉर दिमांड तो मैं क्या बोल रहा हूं कोई भी प्राइस हो जाए डिमांड सेम रहेगी चाहे प्राइस पी रहे चाहे प्राइस पी नौट रहे लेट पी बी इसका मिल रहा है तो जादा कम्स€ कर लेते हैं यह भी नहीं होगा ठीक है ना इस परफेक्ट ली इनलास्टिक परफेक्टली लास्टिक वालकेश देखना वट इस आपझ ले आं इस प्राइस इनक्रीज होते we Petrol आपने फिश्ले आ Hamilton Dude इसम प्रायस पर अनलियुमिट इसा नहीं होगा ना इफ देर इस अच्छा हो कि इसी लिए आप बाद में इवी और वो कह रहे थे हो अच्छ पर नहीं जाते हैं पेट्रोल की बात करेंगे इस प्राइब पेट्रोल इंप्रीज इस पर इलास्टिक हूं मैं इस पर इलास्टिक हूं इंटर्प्रेटेशन इंपॉर्टेंट है इफ दो प्राइज इस पीड़ांटी इस वाट क्यू वन इसका क्या मीनिंग है देनी सेम डिमाइज सेम पराइस पे जितना चाहू उतना अर्जी बेच सकते हो अगर मैं प्राइज रिडियूस कर दो क्या हो लैट से देट प्रेट्रॉल पंडरेलाइंस पेट्रोल गोटोल श्रॉट इस आए लाइंस से इस वाट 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 विलापन है लेट से पेट्रोल गारेट सेल रहे हैं 95 डिलाइंस बोलने मैं 94 में बेश्टा हूं वाट विल एपन हंड्रेट परसेंट डिमांड विल गो टू रिलाइंस बट लॉंग टम में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है क्योंकि अनलिमिटेट डिमांड और आप एक रुपय तो लॉंग टम में डिस नॉट सस्टेनेबर यू से आइल सेलेट 94 समवन सेज आइल सेलेट 93 यह सब कब होगा जब आप एक्जिस्ट कर पाओगे एड दिस पॉइंट ऑफ टाइम आप जितना चाहूँ पंचानवेर पर में उतना तेल बेच सकते हो तो प्राइज करोगे यहार थिंकिंग कि मैं दूसरे जो प्लेयर है उसका भी पॉर्शन खुदी खालू बैटके लेट मी मेक शाट डाट दी कॉंपिटीटर एग्जिट्स दी मार्केट कंप्लेटली उसका बोरिया विस तरह पैक कराना है उसका नहीं होगा तुम्हारा उज़ा है क्यों क्या करेंगे रोग हर्याना से भी जाने लग जाएंगे वहां पर वालेंगे तेल पंदर पर सस्ता देता है मरने बैटा है अगला क्या ही दिन सा ट्रकें भी आपके यांप रूखेंगी दिखने को सेल बहुत हो रही है लेकिन हो कह रहा है सब ब्लीड कर रहे हो आप यस सब्सक्राइब हो गई इन्हों ने भी तो कैश ब्लीड किया अगर आपको आज की डेट पर यहां से कहीं कम्यूट करने और यूँ वांट टो टेक आप सर्विस यूविल जस्ट गो टूबर और रोला नाव देर नाट गिविए डिसकांट दे यूस्टी आर चार्जिं यूविए निसके पास जाते थे हमें शैसी के पास जाएंगी तो टो टो टॉट गवन इनिमिटेट दिमार यह देन देंसेंटिंटिव टूर एपको यूव एक्जीट पास देर वाइग्जुमेंट इसके तो यह अग्युट कम सब्सक्राइब कर दोगे और लॉंग टरम आपको से सेल्स मिलेंगी तो भी नहीं मिलने वाली विकॉस दे कस्टमर बेस नॉट लॉयल दो इंसेंटिव तो इस वजए से आप पेट्रोल को यहां पे मदब इस परफेक्टली लास्टिक वाइब विकॉस ओवर है देर नो रीजन तो चेंज दे प्राइस अट आल यू विल अल्वेज ऑपरेट इस प्राइस लेवल ओनली और भी गोड़न एक सेगेंड मैं डाउट ले रहा हूं पहले मियो इस वह सब्सक्राइब पर्फेक्टली लॉस्टी इलास्टिक शेंच करेगी 6到底 मिना नहीं सेम प्राइस पर जितना चाय di अगर ही पर्फेक्टली इस्टिक चै के केस में फटे की इस नों लाइक एच पी वरसेज गेल कि है यह एस वर्से रिलाइब का पैट्रोल बंब हुचाए रिलाइंस प्राइंस नहीं चेंज कर सकते हैं तो छलते कहा हैं वह पॉनों के पैट्रोल पॉम पहले रिलाइंस था हम रिलाइंस में एंटर कर गए मुझे प्राइज देख के लगए आरे कुछ जादा नहीं है यहां पर और हमने वैसी चांस मारने के लिए आगे चले गए बिकॉस आई न्यू कि यह दो तीन रुपए का फरक दिख रहा है वह तीन-चार रुपए ऐसा कुछ फरक दिख रहा था वी जस्मूग तुदे नेक्स पर वहां देखा तीन-साठीन रुपए का डिफ्रेंस था के एंपी पर दामन तो मैंने एच्पी वाले से पूचा कि यह कैसे चलता है कहां चलता है कोई आता ही नहीं है वह यह दे कॉस्ट पचास पैसे का फरक हो तो भी मेरा जाकर है पचास पैसे भी क्यों दूँगा एक्स्ट तीस रुपर भी क्यों पे करूंगा एक्स्ट्रा इफ एकन जस्ट मूव फ्रॉम वन ब्लॉक मदब यह दो एड्जेसेंट पेट्रोल पंस है वो देर इस नो रीजन कुछ नहीं हो सकता यू कैनाट ऑफर मी एनी सर्विस क्यों बिकॉस जो सबसे बड़े डिफरेंस है वो क वोटियों को है वो तो यह चीज नहीं बोल सकते हैं सम्ट्रोट फेट्रेंस ब्लू गी अगली महीने रड़ होगी पुछ अत्रणी ऐसा अब आइनाट टेल हम की तु वी को बच्रिजनति कर ले और समझे रहा हूं यह बुलना चाह रहा हूं दे प्रोडट्ट डिफ्रेंस और प्रोड़क्ट डिफ्रेंसेशन जीरो होने का और कोई आपको अलग वह भी नहीं दिखेगा दिस दी ओनली प्रोड़क्ट विच आई मतलब इस दी ओनली एक्जाम्पल विच एकुट कम विक कि वाक़ी क्या ही पता चल रहा है मुझे तो नहीं पता है एक्सपी और रिला वरण आंग दाल यह णो वोलायना लोगा से उसके पैसे एलग से ले रहा हूँ अधर्वाइज एक बंदा दो रुर्पह ले रहा है दूसरा दूसरा वंदा तिन रुपह ले रहे हैं तो कांट एपन ठीक है अगे आदर यह तुडन बाकितिन क्या कि सिर्वेक्श वहूंग इसके बीट में इनलास्टिक रिलेटिवली और रिलेटिवली लास्टिक सब कुछ आ गया तो जैसे जैसे आप मूव करते जाओगे if you can imagine let's say in your mind if you can imagine a band in your mind सब्सक्राइब क्या और इसमें क्या आ रहा है तो इसके बीच में क्या आ जाएगा कर दो सारी सारी चीज आ जाएगी इंट यह बता चलना ज़ूरी है कि पर्फेक्टली इलास्टिक और फॉरफिक पॉटेशन के के जी है और वी बुट इस पॉइंट अगर रहेगी तो क्या होगा इलास्टिक हो जाएगी डिमांड है ना ओके यह दो पॉइंट्स रहते हैं जास्ट गिव मी अ सेक आगे देखते हैं चलो फैक्टर से फेक्टिंग डिमांड विभ डिस्कॉस्ट अगर आप किसी चीज़ पे बहुत जादा परसेंटेज ऑफ इंकम स्पेंड कर रहें वर्सस किसी चीज़ पर बहुत कम इंकम स्पेंड कर रहें तो उसका उसका इलास्टिक पर क्या इंपक्ट हो इस लाइन्स जैसे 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 आयलाइक का कैंडी काल पल्स आती ना पल्स केंडी आलाइक अब कल वो दो रुप ही हो जाए प्राइस डबल हो रहे है टू एक्स हो रहे है उसका प्राइस क्या उसकी डिमांड एफेक्ट हो जाएगी क्या मेरे एंड क्यों तुछ तर ना लेट से आए लाइक पर्टिकुलर कार कर अधी प्राइस आउसकी पर्शेंट राइस कर देख आए अच्छान्ट ने प्राइब लेट दो से नहीं इस प्राइब इस नो पीपल डू से नहीं इस प्राइब इस नौट वर्ट इस तो अधिक्टी यह नो दे वोट्ट से कि दिखती है तो पैसा बहुत जादा ले रहा है तो दूसरी कार्ट ले लेते हैं कि नेक्स्ट टाइम एलाप सिंस प्राइस चेंज क्या बोलना चाह रहे है कि रीट एक्जैंपल वन्स इफ दफ्राइब फ्यूल इंक्रीज़ इस आज लेट से कल रात में तेल का बढ़ जाता हो 99 रुपीज वाला तेल देख तो दो का मिलता तो अगले दिन सुबह ट्रावल नहीं करते जांग बढ़ लॉंग टम में क्या करते हैं एवी पे शिफ्ट होते लॉंग टम पे क्या करते यूट शिफ्ट टू पप्लेक रॉंट रॉंट शिफ्ट टू कार कूलिंग और तो क्या बोलना चाह रहे है वीज स्टिल ट्रैवल इं शॉट पर विल इंश्ट यूट एग शिके नो बेस्टिंग बट इस्टिल अप्रिशनरी प्रोड़क्ट्स में बट एलास्टिसिटी रहे गी रहेगी पुई नहीं सकता ना हो कि समवाँ माइड वी क्रेजी अवाऊट ब्रैंड बट इवल शिफ ब्रैंड यू माइट स्टिल वियर लॉट व्रांट बट इविल शिफ्ट ब्रैंड वाट इसका एक इसका जो एक वह दूंग एक्सेप्शान आता है वह आपके वह दूंग अब प्री रिक्विजिट में इस उलागे इस फॉल वेबलें गुट्स आयगा तब देख लेगे बोल रहा हूं तो बोल देता हूं जैसे अ यह एक्साम्पल चाथ पहले भी उसके बाता है आज यह की बेर हार प्रोटक्स जिन के लिए इस इस बिलीव दाट आइन पीपल दिमांड इपकॉस इस थेक्श बेकाज इस ग्सक्राइब पार ने लिए आपन को पार नुट पिक पर वेगर वाई जो घो गए तो लहें आपन रहें वर्थ इत नहीं है या इस नूट डैट बेगा ब्रैंड वो ब्रैंड तभी है जो महंगा बट देन जहां पर ये वैबलें वुट्स सब्सक्राइब नहीं है जब इन्हीं ब्रैंड में सेल लगती है तारी दुनिया पहुंच जाती है सस्का लेने के लिए तो यहां तो नॉर्मल सब्सक्राइब नहीं है सब्सक्राइब यह जो से लाती है दिवाली के आसपास में और यूएस में क्या बोलते हैं वाली यह सेम तिंग करते हैं लोग कर्चे अब अब आते हैं यह पीस आगे काम आने वाला है इसले एक बार इसको ध्यान से देखिएगा इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड हमने डिसकस कहा किया इस पर्सेंटेश चेंज इन कॉंटिटी ओर पर्सेंटेश चेंज चेंज इन प्राइस करेक्ट जनरली पीपल टेंड तो थिंग और मिलब दिस इस इस नोट सब्सक्राइब मैं बोल रहा हूं कि पीपल टेंट तो यह ऐसे लोगों से लेमें से इग्नोर हो जाता हो नहीं अच्छा खासा स्टडी करने वालों से भी एचीज इग्नोर हो सकती है ध्यान दीजेगा इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इस वाट परसेंटेश चेंज चेंज इन प्राइस इ यहां से आपको पता चल रहा है बट स्लोग के सिवा भी कुछ है जो डिफाइन कर रहा है लास्टिसिटी को और वो क्या है और आप इस पर्टिकुलर में दिमांड का यहां पर प्राइस प्लोट्टिड है एक槍छ इस पर कॉंट्टि दिमांड इंद बात कर आप तो यहां पर प्लीज ध्यान दीजेगा वाट इस हैपनिंग इस अगर आप इसका स्लोप देखें तो क्या पूरी की पूरी लाइन पे स्लोप सेम है हाँ या ना कि मैं चीज पूछ रहा हूं पढ़ा है हुई नहीं अभी दस्लोप और स्ट्रेट लाइन इस कॉंस्टेंट और थू थू हाँ यह ना हाँ बट पूरी की पूरी लाइन पर पी और क्यू कॉंस्टेंट नहीं है तो होगा क्या कि हर पॉइंट पे इलास्टिसिटी चेंज होता हो जाएगा कि थ bitchesु है से इपार्ट दुबारा समझाओ कि एलास्टीप उस्ट्रेट लाइन में स्लोप सेंद्रेबंग एलास्टिसिटिक सेम नहीं हरी है इन हाइरunu प्राइस पॉइंट सीलास्टिसिटी इसब इस लास्टिसिटी इस हाई मतलब किलास्टिक डिमांड और लोवर प्राइस पॉइंट पे लोवर प्राइस पॉइंट पे इने लास्टिक है हाँ या ना और अगर आप लॉजिकली सोचोगे तो येस इट शुड़ इट शुड़ वर्क आउट वेल एज वेल इन यूर माइड अगर प्राइब बहुत कम है अगर लोवर प्राइस पॉइंट की चीज़ है पल्स केंडी है तो वहां पर क्या है वहां पर तो डिमांड इन इलास्टिक नहीं रह सकता क्यों क्यों कि अब मैं बहुत अच्छे पैसे दे रहा हूं चीज के लिए उसका दान 30 परसेंट बढ़ गया तो आइल प्रविबली नॉट भी अबल टो अफॉड इट वहां प्राइस पॉल्ट तो तो कॉंट्री दिमांड इट विल रिडिव र इस यूनिट इलास्टिक अभी तक के जो चीज नहीं बोली थी यह आप लोगों को 11 12 थे बहुत ज़ादा अच्छे से पढ़ाई जाती थी अब बोल दे रहा हूं जब डिमांड इस यूनिट इलास्टिक इस पॉइंट पे जो रिवेन्यू होगा वो मैक्सिमम होगा दो रिवेन्यू इस फॉलिंग इन बोथ लेफ्ट पार्ट एंड राइट पार्ट दुबारा बोल रहा हूं सुनना एक स्ट्रेट लाइन में स्लोप सेम है एलास्टिसिटी सेम नहीं है हाईर प्राइस पॉइंट पे डिमांड इलास्टिक है लोवर प्राइस पॉइंट पे डिमांड इनेलास्टिक है क्यों योगि पी और क्यू दोनों का दोनों चेंज होता जा रहा है है ना वाट इस दिस कि Elasticity of Demand is this piece multiplied by P over Q yes no P or Q तो change होता जारा है price change होता जारा है quantity बढ़ती जारी है price decrease होता जारा है quantity बढ़ती जारी है yes no to as you are moving towards the bottom half demand बहुत जादी in Elastic हो जारी है as you are going to जूबाओ या इल्हास्टश पाओक लिए तुप्समीन, कम पांट प्राइज इंग प्राइज इंग्रीज पारज बि–प्राइज इंृट में revenue क्या है revenue is pricing to quantity the overall impact is getting such that the revenue is lower in the greener part and in the pink part both Mary this what do you call laptop pencil is not working or else I would have shown it to you मैं आपको उसके एक्जाम्पल्स करके दिखा देता आज के लिए इतना ही रखते हैं इस टुमोरो एक्स्पेस अगे यह रिवेन्यु वाला पार्ट दुबारा आएगा वह ऐसा करके कर वा जाएगा एक तूम बन जाएगा हम फॉस्स टॉपिक कर रहे हैं फॉर्म एंड मार् सब्सक्राइब करने वाले जो रहे गया था वी तॉप वी डिस्कॉस्ट की जड़ो कल देख लेंगे इसका जो प्री रिक्विजिट टॉपिक था प्री रिक्विजिट टॉपिक का जो मैथेमेटिकल पॉर्शन था उसका रेगुलर टॉपिक के साथ कोई बीरिंग नहीं कोई दरकार नहीं आप उसके बिना बहुत अच्छे से अपना पूरा स्लिबस टैकल कर पाएंगे मैनेज कर पाएंगे आपको कोई भी जवर्वत नहीं है इस वजह से मैं उसे कंप्लीटली इग्नोर कर रहा हूं कल के प्री रिक्विजिट के टॉपिक से जो मेरा स्ट्रॉ इसटी ओव डेमांड में मैने यह पढ़ा इस इस विच वोडिव इन दिस इस इस विच केज इस इस डियूर्ट गया मुझ्टी अधूए अवर फेट्ली एलास्टिक और इस दिशन पर्फेट्ली अले श्रीकि दिमार इस से तैस्ट लेंशले हो एं दिस इस इस केस बी केस क्या है केस में हम बोल रहे हैं कि प्राइज कितना भी कर सेंड रहेगी प्राइज कितना भी कर लो percentage change in price anything कर लिजया अब कितना भी ज्यादा increase कर लिजय और कितना भी कम increase कर लिजय पर्सेंटेज change in quantity is going to be nil. So this is the case of elasticity of demand being zero. So this is the case of perfectly in elastic demand. I am hoping कि आप अब notes ले रहे होंगे इज़द से. Otherwise जो मैं मैंनत कर रहा हूँ क्यों ये वेस्ट है. Case No.2 इस case में क्या होगा बताईएगा इस case में percentage change in price is nil. इस case में percentage change in price is nil. So elasticity of demand is infinity. Meaning this is perfectly elastic demand curve. हाँ या ना यहां पे आप anything रख दीजए और इसके बीच में सारे के सारे आपके cases आ जाएंगे. ओके perfectly elastic demand कर किस case में होगा? The producer will be of which nature in the case of perfectly elastic demand कर बदाईए. इस को पीसी बोल देता हूँ. पर्फेक्ट कॉम्पेटिशन दस नॉट एक्सिस्ट इन रियल लाइफ. पर्फेक्ट कॉम्पेटिशन दस नॉट एक्सिस्ट. पट फिर भी अगर मुझे सिंग एट रियल पंप वर्सेश एच्पी पंप ठीक है? या फिर और एक्साम्पल बोलू तो? जस्ट गिव में ए सेक. ओकी, यू माइट नॉट लाइक इसे रिलेट कर पाएं. लेट से यू विजट आ हिल स्टेशन पर जाते हैं, तो जैसे शिमला आकर आप जा रहें, तो आपे बहुत सारी लोग मैंगी सेल कर रहे होते हैं. ठीक है? और प्रैक्टिकली या जस्ट सेलिंग गॉयल मैंगी कु सेशन? नो. सब के प्रैजेज भी आपको सेम दिखेंगे, सब लोग पचास रुपए ही ले रहे होंगे, जास रैंडम ली सेंग, तो दिस इस दी एक्जामपल ऑफ कॉंपेक्टिशन, दस लोग एक साथ करने, अल उफ देम आर गिविविंग थे सेम प्रैजेज, लोग नी सब ने पैतालिस कर दिया, इस से अच्छा तो सभी बचास कमारे थे, सब जाधा प्रॉफिट कमारे थे, तो यहां पे, for that purpose, let's say I'm saying Maggie's seller, at Hill Station, आप शायद ये, मदब, if this is written in your notes, you will probably be able to, what do you call, imagine this in your mind, कि किस तरीके से work कर रहा होगा, मदब, क्या एक्जामपल हमने क्लास में आपको याद आजाए, ये किस केस में रहेगा, I don't want to say this, but, चलो, say a monopoly, sort of monopoly, मैं क्यों sort of monopoly लिख रहा हूँ, आगे चल के पता चल जाएगा, मैं क्यों monopoly लिख रहा हूँ, पता चल जाएगा, थोड़ी के पाद, example, life, saver, drug, पानी का ग्लास बेच रहा है, एक एक रुपएगा, तीन-तीन रुपएगा, वो प्यावु वाले होते हैं, वैसा कुछ भी हो सकता है, आप बिल्कुल ठीक है, long story short, you should be able to understand mentally कि ये किस type का feature हो रहा है, ठीक है नूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ ठीक है, so far, so good, हमने कल यहाँ तक क्या पढ़ा था, दूसरा एक aspect जो नहीं पढ़ा था, एक बार पहले उसकी बात कर लेते हैं, आपको law of demand, ये आप लोगों ने शायद अपने school level पर पढ़ा होगा, what was the law of demand? ये जनरली, when prices go up, quantity demanded, QD goes down, yes, no, मतलब, अगर, let's say, ये price है, ये quantity है, तो higher price पर quantity कम, lower price पर quantity ज़ादा, तो ये था आपका law of demand, yes, no, जनरली ये relationship रहते हैं, ठीक है, इसके exceptions हैं, बट अभी exceptions पर नहीं जाते हैं, जनरली इस relationship exists, ठीक है, पॉइंट नमबर थ्री पर आते हैं, market structure, अभी ना आपको थोड़ी देर के लिए चीज़ें वेवर्ड लग सकती हैं, कि, let's say, just imagine a puzzle in your mind, तोटे हुए pieces मिलते हैं, आपको लगाना होता है, पूरा का पूरा image बनानी होती है, जब आप पूरी image बना देते हो, तो पीछे कोई scenery बन जाती है, पीछे कोई, what do you call, movie star बन जाता है, cricket star बन जाता है, something on those lines, तो भी imagine करों कि, बहुत सारे puzzles से मैं सिर्फ ऐसे लगाते जा रहा हूँ, थोड़ी देर में ये पूरा का पूरा puzzle आपको clear हो जाएगा, just be with me for some time, आपको बस ये make sure करना है कि, जो मैं discussion कर रहा हूँ, आपको हो समझ आ रहा है या नहीं आगा, अभी के लिए आप एक बार को ये माँ सोचना, 1, 2 और 3 related कैसे है, हो सकता है, आपको कुछ dissonance लगे, pardon me, and you will be sorted, let's say, after we have probably completed 7-8 points, उसके बाद, या 10 points के बाद चीज़े, थोड़ी सी interrelated, interlink दिखने लगी है, ठीक है, market structure की बात करते हैं, हमने अभी तक के दो वर्ड्स देखे, हमने देखा एक वर्ड देखा एक वर्ड याज पर्फेक्ट कॉंपिटिशन, दूसरा वर्ड हमने देखा, मुनॉपली, एस अ बिजनेस, एस बिजनेसमेन, मैं क्या बनाना चाहूँगा, इसमें क्या है, बहुत सारे सेलर से, इसमें वन सिंगल सेलर है, येस नो अच्छा एक्जाम्पल की बात करें तो यहां भी हम लिख चुके मुनापली में लाइफ सेवर ड्रग या फिर एक तरीके से अभी क्ले और लिख देता हूं लेट से आयार सीटीजी ठीक है आपको ट्रेंग के टिकेट करानी है आयार सीटीजी इस दी अनली ऑप्शन सब्सक्राइब करते हैं नो वन हैस्ट पावर तू वाट यू काल दू अनिधिंग इन दे रेल्वे स्पेस एक्सेप और सीटीजी से ठीक है नो ओके नेक्स बात करते हैं मान लीजे कोई पर्सन की मोनापली है लेट से लेट से गुडगाओं में आई स्पॉर्टेट डाट अभी बहुत ना एकदम रियलिस्टिक इजी सिंपल एक्जैम्पल लेते हैं लेट से आई शिफ्टेट टू गुडगाओं एंड रियलाइस्ट टीए टीए आवसे गुजरात फॉर सम्टाइग मैंने वहां पर बहुत सारी चीज़े ट्राइक उन में से यादी से यादा चीज़ें यहां पर लोग नाम भी नहीं जा तो लेट से आइस टार्ट इस डोगला खमन लोचो एंड फाफ़डा वॉटेवर इसार्ट इस नाट मेरे इट्री मेरा रेस्ट्राउं मेरा कार्ट थेला जो भी मैने खुला वह बहुत अच्छा चल गया मुझे बताओ वाट वॉट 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 हैपें इन सब्सक्राइब आई एम आँ गेटिंग वेरी गुट प्रॉफिट बहुत अच्छी से ला रही है बहुत अच्छे पैसे कमा रहा हूं कुछ टाइम में क्या होने लगेगा बताओ अच्छा बात बताओ मान लो अब जैसे यह सारे लोग वर्ल्ड कब वर्ल्ड कब का गह रहे हैं आपने यह चीज़ पॉट किये कि अगर आप लेट से इफ यू गो वाच अ मूवी या फिर फिफ यू गो और लेट से विजिट एनी प्लेस विच इन इवेंट बेस लेट से कोई शो चल रहा है वहां पे कोई लाइब प्ले चल रहा है कोई कॉमेडी इवेंट चल रहा है लेट से यू आरे ना वाट यू कॉल अ क्रूज टेकिंगा ट्रिप सम्वेर लाइं क्रिकेट मैंच देखने गए वहां अंदर में खाना बहुत महंगा मिलता है अब मुवी वाल में जाते हैं पीवी वाले थी तीन सॉर पर पॉपकॉन देते हैं बाहर बीस उर्वेका पूछ नहीं रहा होता बहां अंदर थीन सॉर पर गभी करा होता है और बड़े अज़त से लेते हैं लोग वाइस दाट दाट पेस मुझे बताएगा कोई पिकॉर औ तो पीवी यार मुवी जब आप देखने क्लिक है तो मुवी देखते हुए अगर आपका कुछ मंचिंग करने का मन है तो दी ओनली परसंट यू कें गो टू इस देलिवर होने से रहा इस वज़े से वो लोग मन मर्जी के पैसे चार्ज करते हैं यस नो डेफिनिटली इस द को लाओ तो एंटर इंट डो टेरत सेग्मेंट ऑब बिसनिस तो दी-next पीस यह लेएक्ज रिएद रूज पर्फेक्त कंपटेशन में क्या औंदा एक्प्टेरी होगा हल ओगो अधिर अग्जब्त फिरू बैरियर्सक्ते छूंत हॉंगे लो फिराओ इस परफेक्ट कॉंप्टेशन में हाई होगा यहां पर लो बैरियर्स टू एंट्री लो अब्लीक निल बैरियर्स टू एंट्री पाँ यह सोचना है तो आप यू पेवरली मैजिन इस अब इसमें को बैरियर्स टू एक वार्कट और कोई बनदा जाके चुप चाप से गरम पानी है करके खिला देगा कोई आंटी जा सकती है कोई बच्चा जा सकती है एनिवन के दू दू दाट यूट नीड तो यूट नीड तो डू तो सर्व मैंगी दू एनिवन कि वह क्या होगा कोई भी आगे अंदर पॉपकाउन बेच सकता है कि हमें यूज बेरियर तो एंट्री अच्ट्रोंग बेरियर तो एंट्री कोई और अंदर आगे नहीं बेच सकता ना कि आज की डेट में मैं कोई पॉर्टल उठा के स्टार्ट कर सकता हूं जी मेरे से टिकेट बुक करा लिजा नहीं हो सकता ना मैं पॉर्टल बना मिलूंगा तो भी मुझे जाके एड दी एंड ऑफ दे डे आयर सिटी सी मतलब मैं सिर्फ एग्रिएटर या एक प्लैट्फॉ मुनापली थी गोवर्मेंट की वह वट्यू कॉल स्टैंप पेपर बनाने के लिए एक बंदा खड़ा होगा साइट में तुम का एक स्टैंपर रोना होगा हम खुद बनागे चापके देदेगे दो और बैगा बेचेंगे प्रॉफिटी प्रॉफिटी करना किया है से पेप अर्यू विट्मी तिल दिस पॉइंट येस और नो ओके अच्छा एक बात बताओ मान लो यह जो बॉस मैगी बेच रहा था यहां पर एक्जैंपल के उस पर लिख लेते हैं ना इक्जैंपल में लिख लेते हैं यहां पर मैगी और हिल स्टेशन कैसे पढ़ा रहे हो आप अरे समझ आएगा दोस्तों ऐसे बढ़ा रहा है और यह मनापली होगी पॉपकॉर्ण इन इन पीवियर या फिर आयर सीटी सी ठीक है अच्छा मुझे इक बात बताओ व मान लो मैं यह दोनों के से इसके बीच में आ जाता हूं आए डोंट तॉब्स तूब्स आइट तो इस तूब इस आइट तो अट्वाट रेस्टरॉब किसी ने किंग्स कुल्फी ट्राइक है भाई नी चांस यह जामुन वट यू कुल जामुन कुल्फी विच ब्लड़ी गुट इस पर वो काला हुट्टा मसाला डालते हैं टेस्याम एक्स्ट्रीम पेरिटी ते मैंने मगी अं दूसरे साइट पर आया मार्केट बात बदाओै क्या नॉर्मल लाइफ में एसा ही होगा कि या तो सबके उपर रोट ब्लॉक्स है कोई भी कुछ एंटर निंगर पार नहीं ऐसा नहीं होता होगा में से किस जगा पर एक्जिसिक्स करनेhen कर एक और इस में को अधाों ढूरत क्या अरら क्या जो मैं टीए इन दोनों में से किस में आपाब रहे हैं میरे क्याहल से दोनों ही नहीं क्य chem Jagak कोर्ष वेच अर्य है वह एक यहूंप अ Fred सब्सक्राइब कर रहे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं तो प्रोड़क्ट दिफ्रेंशेशन की बात कर लेते हैं लेट्स टॉक अबाउट्ट डिफ्रेंशेशन monopode perfect competition के case में there is no product differentiation there is no product differentiation और monopoly के case में product differentiation की बात ही नहीं आती क्योंकि और कोई बेचने वाला ही नहीं है और कोई बेचने वाला ही नहीं है इनके बीच में अगर cases की बात करूं तो दो cases और आ रहे हैं there's something called a monopolistic competition and then there is something called an oligopoly अब मैं ऐसे सीधा पिन पॉइंट नहीं कर सकता कि मेडीज वाला केस कौन सा है monopolistic competition है और अलिगोपली है but if you ask me I'll say it's more of a monopolistic competition it's more monopolistic competition बात कर लेंगे क्यों अभी इक लिए मैं सिर्फ ये राना चाहरा था कि product differentiation कैसा रहेगा यह वाले केसमें कोई प्रोड़क्ट differentiation नहीं है सब लोग सेम चीज बेच और इसकी बात ही नहीं आती है कि आपको कैसा रहेगा विकार्स दूसरा प्रोड़क्ट डस नाट रिएली एग्जिस्ट ठीक है यह सबका effect क्या होगा यह सबका effect क्या होगा competition का nature कैसा होने वाल है what is going to be the nature of the competition now how will you compete nature of competition meaning how to compete कि बताई यह कि मोनापली के केस में तो competition की बात ही नहीं आ रही है अगें कोई है नहीं कमपीट करने कहां टेंशन लोग इतनी जादी प्रक्टिकली अगर आप बोलोगे तो perfect competition में compete करी नहीं सकते हो नाम नाम perfect competition है लेकिन perfect competition में कोई competition करी नहीं सकते हो आप बट इफ पॉल कांस टू शोग तो प्रविबली दी एस सच नो कंपेटिशन अगर कंपीट करना भी पड़ गया तो भी सिर्फ प्राइस के ही बेसेस पर करोगे प्राइस ही कम कर सकते हो आप दूसरे को पीछे के लिए चोड़ सकते हो यूगन प्रविबली जस्ट डिप्राइस को प्रोड़क्ट तो सेम ही है तुम्हारा अब एच्पी वर्सेज रिलाइंस के पंप में आप यह पर्फेक्ट कंपेटिशन है तो आप क्या बोलके बेच सकते हो आप बोलोगे ठीक है दस पैसा कम देते हैं आम नाट सेंग दिस वूट बीड़न और बुक से कि प्राइस कंपेटिशन होगा नाम पर्फेक्ट कंपे कि आपको दो लोगों को लड़ने की जवरती नहीं है दोनों का दोनों एक अच्छा दंदा चलाएंगे अपने घरम बैटके शांती से अगर जबरदस्ती लड़ाई करनी विया तो प्राइस के सवा कोई लड़ाई करने का पॉइंट नहीं है यह तोड़ी को लोगे मेरे त प्राइसिंग पावर पर्फेक्ट कॉंपिटिशन के हाथ में है या नहीं नहीं है और मुनापली के हाथ में कम्प्लीट प्राइजिंग पावर है आज से एक देड़ साल पहले रेल्वे मिनिस्टर साब जो है हमारे वह आए और उन्हें का जी अब एसी सेकेंड के प्राइजिस हम अच्छे खास से इंक्रीज करने वादी है अब इक अच्छानक से लेट से कोई एरलाइन अपने प्राइज इंक्रीज कर देगा अच्छे पैसे कमाएंगे बट रेल्वेस के केस में इस नो कॉम्पटीशन से सिंपल स्टेप्मेंट फ्रों रेल्वे मिनिस्टर कंस आउट सेइंग विए रख देते हैं और रिवन्यू का लॉस होता है गवर्मेंट को हम इनके प्राइज इंक्रीज करने हैं क्या होगा उसका ठीक है दिल्ली मेट्रों में कल प्राइज तेन परसेंट हाइक कर दीज क्या होगा कुछ नहीं होगा कुछ पॉलिटिकल पार्टीज आके एक दुदिन क्लें बखवास करेंगी नतिक एल्स पर आपन को क्यों मुनापली है कि हुआ भी था इन फाक्ट डेली मेट्रों की टेसमें इसमें जब प्राइज इसमें जब प्राइज हाई कि लिए नो वन इसके प्राइज बढ़ गए तो ऐसा थोड़ी कि लोग मेट्रों से चोड़के सारे के सारे चुप चाप से बसे में कोई डाउट नहीं है प्लस मार्केट और फॉर्म इस अब नेक्स सेग्मेंट में उसकी बाग कर लेंगे हैं बट लॉंग स्टोरी शॉर्ट वाइं प्रा जाइजिंग पावर फट कंपटीशन विल आव लो प्राइस पावर फेक कंपटीशन को मैं कहता हूं प्राइस टे कर और मॉनापली को मैं कहता हूं प्राइस मेकर चीक है आर्यू विट मी तिल दिस पॉंट यह सरी यह चले गा आईये अब मोनोपलिस्टिक कॉंपिटीशन और ओलिगापली की बात करते है मोनोपलिस्टिक कॉंपिटीशन इन यूर माइंड यू कन थिंक आफ FMCG कंपनीज थिंक आफ X Fog सब्सक्राइब थिंक आफ कोलिए और पेप्सुरेट पलिगापली थिंक आफ यह थिंक आफ यह थिंक आफ तेलको थिंक आफ जियो वर्सेज एर्टेट थिंक आफ स्वीगी जुमेटो थिंक आफ ओला वर्सेज उबर यह सब सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब देखना क्या बाद करना चाहरो मुनापलिस्टिक कॉंपुटीशन में एस सच प्रोड़क्ट डिफ्रेंसेशन खार्स नहीं है प्रोड़क्ट डिफ्रेंसेशन एक्चुली लो है वर्ट किया गया जार है ब्रैंडिंग का बहुत जादा इफेक्ट है प्रोड़क्ट डिफ्रेंसेशन इस लो बट ब्रैंडिंग इफेक्ट बहुत जादा स्ट्रॉग अब इफ यू थिंक ऑफ एक्स एक्स किस तरीके से अपने प्रोड़क्ट को मार्केट करता है एक्स विल शो वेरी वोट यू अल्फा मेल इमेज ओफ इस यूजर वेरास फॉग विल मार्केट इटसेल्फ एस फ्रूगल प्लेयर इंद मार्केट वो बोलेगा कि आप इसके 100 प्रेस कर सकते हैं दोनों का ब्रैंडिंग करने का तरीका बहुत अलगी तो कोग और पेप्सी के एड गेंपेंज देखोगी तो कोग के एड गेंपेंपेंज मेंना हैपिनेस वर फैमिली आती है और अगर आप पेप्सी के एड गेंपेंज देखोगे तो उसमें आपको यह क्रिकेट प्लेयर्स और मुवी स्टार्स दिखेंगे थम्सप के एड गेंपेंज देखोगे तो वाल्फा में इमेज दिखाएंगी यहां पर कितने सेलर्स होंगे अगें ओर हैड देरा मैनी सेलर्स इन फैक्ट अगर आप सोच पा रहे हो ना तो दिस इस लाइक बैंड और स्पेक्ट्रम यह पूरा का पूरे एक स्पेक्ट्रम चलू रहे हैं यहां मैनी है यहां वन है इसके बीच में क्या होगा यह रिड्यूस होता जाएगा तो सबसे ज़्यादा नंबर आफ सेलर्स हैं परफेक्ट कॉम्पेटिशन में इस से थोड़े कम हो जाएंगे लोर देन परफेक्ट कॉम्पेटिशन यहां निल था यहां लो है यहां हाई है यहां यहां यूज ठीक है जी ओलिगॉपली का एक एक एक्जाम्पल बोल रहा हूं ओलिगॉपली का एक फॉर्म होता है डूपली जब मार्केट में सिर्फ दो बड़े प्लियर रह जाते हैं तो अगर आप उनलाइन फूड और्डरिंग की मार्केट देखेंगे तो सिर्फ ओला सुईगी और रहे अब गवर्मेंट का एक इनिशेटिव आ रहा है ओंडी सी अगर आपने नाम सुना होगा तो सिमिलर्ली ओला और उबर रह गहें वोट यू कार रेंटल स्पेस में अब यू और रहे गहें टेलको स्पेस में यह एंपी अनल एक्जिस्ट बड़ उसका एक्जिस्ट करना और नहीं करना और मुस्ट नहीं बरावर की बाद है लिए जो बैरियर्स टू एंट्री कैसे हैं अलिगापली में पर याइन अबढ़ बैरियर्स 2 इंट्री बिकास व्हुट दू काणिदीटी और एक्टाल गोस्केल एक्टानमीज ओव स्केल का एडवांटेज प्रोड़क्ट डिफ्रेंशेशन मोनोपलिस्टिक कॉंप्टिशन में खास नहीं है ब्रैंडिंग का इफेक्ट है जो भी है सिमिलर चीज शायद ओलिगाउपली के केस में भी कही जा सकती है अजया कि अप्की बूक्स कहती हैं वेरी गूट सबस्टिटोट और डिफ्रेंशेटेटेट इन गोट्स वेलिवर्टं डिप्रोड़्ट डिफ्रेंशेशन का तो यहां पे आपकी बुक्स ने लिखा हुआ है गुल्ट सब्सेट्टूट्स अब यहां पर सिर्क प्राइस बेस्ट कॉंपटिशन था यहां पर यहां पर यहां तो ब्रैंडिंग और यहां और प्रोडक्ट और प्राइस दोनों तो रहेंगे रहेंगे क्या होगा अब जैसे जैसे तो बहुत सारे ब्रैंड जैसे हैं जिन्होंने आज के दिन पर अपने कुछ प्रोड़क्स पर सेल लगा यह दियसे इंग वर्ल्ड कप और सब्सक्राइब अधिया वह क्या कर रहें हो एक दिन के लिए अपने प्राइसिंग में एफेक्ट लेके आ रहें हो चेंजन आज की डेट पर बहुत सारे अगर आप लाउंच विजिट करते हैं तो आपको इवनिंग में बहुत सारे लाउंच में मिल जाएगा कि हाँ फूर्ड एंड वाट यू कॉल मैच टुगेधर इंजॉए करिए फैमिली दिस देट वाटेवर की किस में क्या डिफरेंस आएगा बताईए प्राइजिंग पावर वाट इस दो डिस्केशन इन प्राइजिंग पावर है क्या वाट यू कॉल एक्स और फॉक के हाथ में या इससे भी बेटर होता अगर मैं को प्राइजिंग पावर है कि इसमें लोग प्राइजिंग पावर थे मुझे बता हुआ लिगापनी के केस में क्या होता है प्राइजिंग पावर है या नहीं सुनना यहां पर थोड़ा सा इंटेलिजेंट डिसकेशन होने वाद है ध्यान दीजेगा एम शूर इटी क्लिक टु यू क्या बोल रहों मैं अच्छे समझ आएगा आपको मेरी शूर भूड़ एट इन दे केस ओफ ओलिगोपली वाट विल हैपन इस दा प्राइजिंग पावर सिग्निफिकेंट होती है क्यों सिग्निफिकेंट होती है उसका दिस्कुशन कर रहा हूं सुनिये गा कर आएब बाख रिटेपन बाख हो लूं सुनियाओ कि एडार तो ग्रहं पावर दों हैं हूं सह्लिगोड ओम्यां पूल्याओ वूट्टिंजि यश्य। प्लेश्यद बात्वियर विल्य। यच्य। वे लुट ड्युट्टिंग्टिंट ग्टिभर न्य। लुट्टिए अब आप एक बार जी ओ और एयर टेल को सोचके देए प्राइसिंग पावर है क्या इन में से कोई भी एक अपने प्राइस को बढ़ा सकता है क्या जब चाहें नहीं बट यह दोनों के दोनों क्या सोचेंगे कि यह अगर मैं प्राइसिंग बढ़ा हूं और साथ में एयर टेल इंक्रीज करते प्राइस तो बहुत बढ़िया होगा इसी लिए आप देखो कि जब जीओ को मार्केट एंटर करना था तो इसने इमीजेटली प्राइस बहुत इसने बोला ठीक है फ्री ऑफर करता हूं एक साल के लिए सार चे महीने के लिए वाटेवर एंड इन इसने पॉलो दो सूट बिकाज यहां पे दोई प्लेयर से तो इतना है कि और दो प्लेयर से दोनों के पास सिग्निफिकेंट शेयर है मार्किट का तो यहां पर लैट से जीओं ने कुछ किया और एयर तेल ना उसको फॉलो कर दिया तो मार्केटिव ऐसे इत्यार उप्रफेक्क कि यह थी स बुट्टे वाले इक ने परइस बढ़ा दिया उसका देखा तेगी तीन-चार ने और बढ़ा दिया कि हायर देकिसका इसने महेंगा कर दिये सबी बढ़ा दिते और विग जाएगा या प्रॉफिट जाता हो बड़िती तीस के तीस बढ़ाएंगे तभी काम चल क्या हो रहा है खासका रोलिगॉपली का जो फॉर्म डूपली कि दो ही प्लेयर तो बस एक बार यह दोनों आपस में अगर किसी तरीके से एक दूसरे बदर वन फॉलोस दूट अफ दी अधर वन देन देन अबल टू अप्लाइ सिग्निफिकेंट वाट यू कॉल अब देखना इंडिया में फ्यूल सप्लाइस थे ही केतने अल्मोस्ट मिड्ली इस सारा का सारा फ्यूल आ रहा था इराक कोई साउधी अरेपिया वेनिज्वला इन लोगों को रियलाइज हुआ है अगर हम लड़ाई करते हैं मतलब लट से इंडिया ने फ्यूल करीजना है और कर लड़ाई हो रही है कि यूएई दे रहा एक्स रेट पे यूएई सो डॉलर का दे रहा है इंडो किया होगा और देन दे रियलाइज बॉस्ट इस दो पॉइंट फाइटिंग वाट इस आल अफ उस इंक्रीज द प्राइज़ वाले आपस में कभी इतने सारे इवेंट्स पर मिलते हैं तो क्या बात नहीं करते हूं यार कही के लिए एक दूसरे की बैंड बजानी है तुम सौर पे बचासवर पर हैं इनका पर मंथ कर देथे और यह नहीं कर सकते होंगे या क्या नहीं किया होगा इन्होंने शाहिए अंदर गाते कोई पॉसिबल और वाट इम ट्राइंट वाट कर लेगे अगले साल से ना डिसकाउंट नहीं लगाएंगे चाहिए बिदे लिवेरी फीज चार्ज करेंगे करेंगे कंपल्सरी डिलिवरी फीज विल भी चार्ज और टेक आर अनुल प्लान भी सेम रख दें तुम भी अजार करक्तों भी अजार करक्ते आपको नहीं लिए अबल टू वाट यूग अग्जर्ट सिग्निफिकेंट की बात करने वाला हूं वह मैं अगले वीडियो में डिसक्स करता हूं यहां तक कि अगर आपके कोई डाउट्स नों तो हैं हैपी तो आंसर डाइट विफॉर आइट टॉक अबाउट परफेक्ट कॉंपेटिशन एक बार मतलब यह अभी तक मैंने डिमांड साइट से सारे डिसक्षिन किये अब एक बार मुझे थोड़ा सा सप्लाइट से डिसक्षिन करना पड़ेगा पहले सप्लाइट साइट डिसक्स करते हैं देन पफेक्ट कॉंपेटिशन को डीप में डिल डाउं करें सप्लाइट के डिसक्षिन करते हैं कि सप्लाइट साइट कि अच्छा मुझे पता हूं कि लॉफ सप्लाइब क्या होगा जैसे लॉफ डिमांड था वैसे लॉफ सप्लाइब क्या होगा जन्रली स्पीकिंग एस प्राइज इंक्रीज कॉंटिटी सप्लाइड शुट राइज कि ऐसा पुछ होना चीए कि क्या रहूं गरत क्या रहूं कि आसर क्या है तो ठीक रहे हैं तो ठीक रहे हैं तो ठीक रहे हैं चीए एक बार इसका इन डेप्ट डिस्केशन करते हैं अच्छा मुझे बात बताओ सप्लाइड साइड के डिस्केशन के लिए कि वी आर टेकिंग दर्स पॉइंट आफ व्यू ओफ कि सप्लाइर या मैनुफैक्ट्ट्र या सेलर कि ना सप्लाइर मैनुफैक्ट्ट्र या सेलर वाट वोड वी दो सोर्सेज ओफ कॉस्ट इन वर्ड वाट वोड वी दो कि इनके लिए फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन क्या होगे मुझे पहले यह बता होगा लैंड लेबर कैपिटल अंतर्पिनर्ट सुना होगई प्रोड प्रोडक्शन प्रोडक्शन इस रिसोर्सेज रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस कि दी आउट्पूट कौन कौन से सोर्सेज रिक्वायर्ड है लैंड लेबर कैपिटल मैंने चौथा पूरी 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 लाइफ पढ़ा है अंतर्पिनर्पिनर्पिन आपकी बुक इसके बदले लिखती है मटेरियल और इव्यूर्ड स्कूल लेवल डिसकेशन या कॉलेज यूजी लेवल डिसकेशन पीजी लेवल डिसकेशन तो गुछ ऐसा बोला जालता था कि फार दिस और सालरी पे करोगे कैपिटल को क्या पेगर होगे बताओ इसे इंट्रस्ट पे करोगे और और को बैलेंसिंग फिगर देट इस प्रॉफिट पे होगा हाँ या ना हम बात कर रहे हैं सप्लाय साइड की अगर आपने सप्लाय अपने आउट्पूट की सप्लाय को चेंज करना है तो किस तरीके से किया जाता है इन चारों फैक्टर से ही होगा लेट से यूँ वांट तो रैंप आप यूर अपरेशन आपने रेस्टरॉप होला बहुत जबर्द अभी के लिए आपके पास दस इंप्लॉई है और एक स्टोर है एक स्टोर है मान लीजए यह वन यह हजार गज की जगह में स्टोर बना हुए वन थाउजन स्क्वार यार्ड लेवर कितनी मान लीजए दस लोग इन वर्ड है कैपिटल मान लीजए एक करोट रुपे की कैप की जगह बीस लोग दो करोड की इन्वेस्मेंट इसको डबल कर दोगे ना इसको दस गुना करना है तो जिएस मदब इस वांट तो है टेन वाट यू कॉल टेन स्टोर्स यू जस्ट इंक्रीज दस हजार स्क्वार यार्ड सो लोग दस करोड रुपया साही बोल रहा हूं य हाँ या ना अच्छा अब अच्छा अब आपकी कॉस्ट सेम रह जाए बत सेलिंग प्राइस इंक्रीज होती जाए तो यू वर्ण सप्लाइं ओर अफिट ना वाइं व्यू दिए मैं गर्श दॉपया से प्लाइग गारा रहा है जिए लाचिए प्लाइग प्लाइगा रहा है यू आपलोजीस पर तर अवाव माव अपना वीडियो बंद कर ले रहा हूं उससे यह होगा कि वॉइस लैक खतम हो जाएगा बेकॉस बैंडिट शायद थोड़ा सा अप्टिमाइज हो जाए तो में को अपना वीडियो आफ कर लेने दीजे अगर वीडियो आफ करने के बाद एक गोसीमलेस्ली वेल अच्छा ठीक अब लोग कह रहेंगी इस एवी जोगे ना ठीक है अगर कुछ प्रॉब्लम आएगी तो आप मुझे बता दीजिएगा और जस्ट स्विच्ट टू अप्लीट ओडियो मोड़ अच्छिट कि क्या बाग कर रहे थे हैं या वी वर टॉकिंग अबाउट इंक्रीज इंप्राइज इंपेटर्स और दा मोटिवेशन ऑफ प्रोड्यूसर बही ऐसा है अगर कॉस्ट सेम और सेलिंग प्राइज इंक्रीज होता जाए तो तो क्या होगा एक सेलर यहीं चाहेगा ना कि अगर अगर मैं उसकी प्राइस चालेश और पर देता हूं और फिर भी बढ़ रही है तो मैं और इंक्रीज करता जाओंगा प्राइज कहीं दिखकर ठक्रीज थेस्डेट डूमाइट प्रेपाईट डीज लिए संटी फो इन इ inveंड इन बून प्राइट कर वह टूंट जहीं प्राइड लेा या वह वह विविए इसमेट प्रवएटर एंट इसक्षिन हो रहा था इप करन देवस अ ताइम एप टो चाहज लाइग 4k पर आज और अगेट में अच्छी का सिदी मैंने प्राइज इंक्रीज करें 6k पर आज कर दिये अब क्या प्राइज इसे अरां 25 पर आज अल्मोस्ट ऑल मैं कैंडिटेट्स मैं जिनके साथ काम करता हूं अल्मोस्ट अल्व देम आप्रम युएस अंड इन में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो दो तीन बार जी मैट दे चुके सेवन फॉर्टी सेवन थर्टी सेवन ट्वेंटी एट कर चुके अब यह नॉट इमिल तो रीच लेट सेवन एट्टी सेवन इट करेंगे तो अब अगर उसका त्रूपुट उसको अगर जो पर आर चार्ज था वो तीन हजार से राइस करके पच्छे जार पर पहुंच चुके तो क्या इस बंदे को नहीं लाएगा कि मैं दिल में चार गंटा का एक लिए पढ़ा रहा हूं बंद्रा गंटे पढ़ाना चीज़ यह कुछ साल पढ़ा लो पिर तो रिटारी ओजो क्या फर इक बंद्र क्यों बिगाश्व दिए अट यह प्रीज इंड आफ दे अव दे इंड प्राइस इस इंक्रीजिए इस द्राइब टूसपलाई मोर इस वार्ट में पुलता गया था आपकी बुक्स बात करते हैं materiall material includes everything outside of all these three so they talk about inputs into productive process such as raw material iron ore manufactured inputs wire micro processes तो से मटेरियु आगे मुव करते हैं और फोकस इस वन दीस तू अधिश्ट इस टू लेबर एंड कैपितल अगर आप पुरानी वीडियो देखेंगे नरेटिव थोड़ा सा चेंज है बटाइट डू एड्रेस दो अल्ट इशुस वेरी विल बट मैं अब नेरेटिव भी रख रहा हूं जो आपकी बुक में इवन इफ आई डू नॉट एग्री तो एट हुड़िट फोकस करते हैं एक तो नहीं समझाया रहा है शॉट तम में इंक्रीज किया जा सकता है मीनिक अच्छा बाइद वेग कैपिटल विल बी लाइग कैपिटल का क्या मतलब है कैपिटल विल बी लाइक लेट से दो डॉलर इनवार्ट या फिर बन्दब दो फिनेंशल कैपितल एंड दो फिसिकल कै कैपिटल में आगया प्लान प्रॉपर्टी एंड एक्विप्मेंट मुझे बताओ मान लीजिए और से आए ओपन या फिर स्टार्टेड पीजा शॉप पीजा स्टोर इन गुरुदाओं ठीक है एंड दो शेल्स इनिशियल सेल्स अर्वेरी गुड अगर ऐसा हो रहे बहुत अच्छा काम चल रहा है धंदा चोकर चल रहा है कुप वैसा आ रहे मेरा फोकस है सिर्फ और सिर्फ यह डो फैक्टर्स ऑफ प्रोड़क्शन पर रहें अ प्रोड़क्शन लेबर एंड कैपिट्व आप इन दोनों में से अच्छा मुझे बताओ इनीशियल सेल्स बहुत अच्छी तो आपका इमीजियेट्ट वट्ड यू कॉल मूँव क्या होगा इनीशियल सेल्स अगर बहुत अच्छी है तो आप इमीजियेट्ली क्या करना चाहोगे इंक्रीज था साइज ऑफ अपरिशन्स यह करोगे कैसे हाउ वुड्यू दॉडट यूट वांट तो इंक्रीज दा नंबर अफ स्टोर्स तो मैंने पीजा की शॉप खोली बहुत अच्छी चलने लग गई एक दो महीने तक रं किया मुझे मैंने एक दिन बैट के अपना प्रॉफिट कैकुलेट किया बहुत अच्छा प्रॉफिट आ रहा था तो मैं क्या करूंगा अगले दिन नया स्टोर खोल गूंगा गया इस पॉसिबल तुड़ अगले दिन नया स्टोर खोल जाएगा क्या इस चैन नॉट बीड़न इन शॉट टर्म इन शॉट रॉन दूसरा क्या करूंगा अपने साइज आपरेशन कैसे इंक्रीज करूंगा इंक्रीज दर नंबर ओफ इंप्लॉईज मान लीजिए अभी के लिए मैं सिर्फ और सिर्फ इन स्टोर सेल्स करता हूं मतलब आओ और यह थोड़ा सा वड़ी कॉल डाइनमिक्स चेंज कर देते हैं और टेक अवे का सिस्टम स्टार्ट कर लेते हैं साथ में मैं कुछ अपनी ऑनलाइन ब्रैंडिंग वगरा स्टार्ट करूंगा और रॉनर्स हायर कर लूँगा और मैं यह करूँगा कि चलो यार घर पे जाके भी फूट डिलिवर कर देंगे तो मैं टेक अवे क्लिए अपने इंप्लॉईज इंक्रीज कर दूँगा और मैं और यूग फूट डिलिवरी भी स्टार्ट कर दोगा यह सब करने के मुझे क्या करना पड़ेगा आइस इंक्रीज देंप्लॉईज ची की ना अधिस कैन बी डून इंशूर्ट टर ना या नअ इस फॉसिबल तो बीड़न इंशूर्ट रूर्ण this can be done in short meaning what in short run capital capital is fixed in short run capital is fixed labor is variable are we good till this point in point of view factors of production factors of production में आये चार factors of production the focus is on the focus is on L and K factors of production क्या बोल रहे हैं ये statement यूज करूँगा मैं ये बोलना चाहरा हूं कॉंटिटी इस फंक्शन ओफ लेबर एंड कैपिटल इसके बाद मैंने ये एक्जैंपल लिया और मुझे अब अगर अपने साइज इंक्रीज करना है ऑपरेशन का तो मैंने ये कंक्लूजन लिया कि भाई शॉटरन में कैपिटल इस फिक्स्ट लेबर इस वेरियबल तो अब मैं क्या कर रहा हूं शॉटरन में कॉंटिटी डिमांडेड सॉरी कॉंटिटी सप्लाइड ये टोटल प्रोड़क्ट टोटल प्रोड़क्ट विल बी फंक्शन ओफ लेबर एंड कैपिटल जिसमें जो कैपिटल है वो फिक्स्ट है इस लिए अगर मेरे से भी बोले तो मैं शॉटरन में क्या बोलूंगा कि भाईया कॉंटिटी इस फंक्शन ओफ लेबर अर्यू विट में तिल इस पॉंट अगर कॉंटिटी इंक्रीज करनी होगी तो अपन लेबर को इंक्रीज करेंगे अभी तक्के सिर्व इतना पड़ा है इस विए क्लियर तिल दिस पॉंट जस्ट राइट ओके इंद चैन बॉक्स और वी विल गुव अहेड अच्छा लॉंग रं में क्या होगा लॉंग रं में क्या होगा ओल फैक्टर्स अर्वरिएबल इन लॉंग रं अल फैक्टर्स are variable, quantity will be a function of labor capital boat. Whenever I talk about long run I am not trying to say things from the political standpoint or anything but Manmohan Singh सापका ने बहुत अच्छा स्वीतमेंट था. यहीं से दाट इन लॉंग रॉन वी अवरिटिंग अब एक बार फॉर थ्री हो गया तो ने फॉर पॉइंट नमबर फाइफ का डिसक्शिन कर ले लेस्टोक बाओ को टोटल प्रोडड भ मार्जिनल प्रोड या सौवर्रिज प्रोड फ्रोड को अंद मार्जिनल प्रोड दॉड च डीस थी वंवह टोटल प्रोंद किया हता बता होगी मुझे वाधंकि याव टीज दुम्ट आफ टोटल प्रोड़क्ट इस क्यूँ जो अभी तक के पड़ते हैं वह तर अब इस प्रोड़क्ट कि हम तो शॉट रर्ण का डिस्केशन कर रहे हैं न शॉट रर्ण एनालिसिस of production चिक शॉट रं का अनलेस्स कर रहे है एवरेज प्रोड़क्ट क्या होगा वाट विल बी दिए आवरेज प्रोड़क्ट लिए किपूटर पूदॉटर कर धी या मिनींगत ह tipo कितनी मनुफ़क्टरीग हुई अब मनूं स्वरी मैनुफॅक्टरिंग फॉर्शुनित पर उनेत ऑफ इन पुट इन पुट क्या जा रहें सिर्फ लेबर इन शॉट रन रॉन इन पुट क्या जा रहे लेबर तो तो वाट इस दी अवरेज प्रोड़क्ट इस क्यू बाई एल येस नो चलो एक सेकंड रुखो इसमें गर फ्रिक्शन आ रहा है तो रुखो दो मिनट रुखो दो मिनट रुखो दो मिनट रुखो इट विल बी सॉटेट बहुत अच्छे समझ आए गया है कुछ मुश्किल न इसको टोटल नंबर ओफ पीजा मैनुफक्ट्र यह कैसे रिप्रेजेंट हो रहा है क्यों से पीजा मान लो मान लो दस हजार पीजा बने हैं पहले महिने में या एक बार उनको थोड़ा सा नौट रिशनलाइस करने दो नंबर स्कूट अब मान लीजे मेरे पास टोटल मिला के दस इंप्लॉईज है मेरे पास टोटल मिला के दस इंप्लॉईज है तो एवरेज प्रोड़क्ट क्या बोल रहा हूं मैं पीजा पर इंप्लॉई तो फिफ्टी फोर हंड्रेड बाइट टेन फाइफ फॉट्टी आगया है तो इसका जनरल फॉर्म क्या बनेगा क्यू बाइल येस नो अब मान लो ये करेंट स्टेटस था ये करेंट स्टेटस था अब मुझे लगा नहीं आर्मे को तो नो बिजनेस इंक्रीज करना है एक और इंप्लॉई आर किया एक और इंप्लॉई हायर किया मैंने तो मेरा जो टोटल मैनुफक्टरिंग वी अगले महीने की वह होगी छे अजार पीजा शे अजार पीजा तो मुझे मार्जनल प्रोडटक का मीनिंग बताओ क्या होगा वट इस दीना प्रोड़क्शन प्र what would be the marginal production in this case marginal product ka kya meanin hota hai? change in pizza manufactured due to increase in employee base तो if i increase one employee तो इसका effect क्या है? फिफ्टी फोर हंड्रेड से सिक्स थाउजड पे चली गई से increase in pizza प्रॉम फिफ्टी फोर हंड्रेड तो सिक्स के तो increase कितना है? increase is 600 तो increases 600 तो इसका जन्रल फॉर्म क्या आएगा? इस देल्टा क्यू ओर डल्टा अल्टा थिस देल्टा क्यू बाइड डल्टा अल्टा थिए this 5400, average is 540 and marginal product is 600. Are you with me till this point? आगे मूव करते हैं यह तो सिर्फ था डेफिनेशन अंडरस्टेंडिक टोटल प्रोड़क के अब देखिएगा पॉइंट नमबर शिक्स यह पढ़ा होगा आपने अंडेट्शियर लॉओ आफ अफ अज़िए चैने अफ डिमिनेशिंग मार्जिनल पॉड़क्ट पॉड़ हुए है सब ने यह मार्जिनल प्रोडक्तिविटी ऑफ लेबर ऐसा कुछ लोग देमिनिशिंग मार्जिनल रेटर्न इतर्स यह नोब डिमिनिशिंग मार्जिनल रिटर्विटिविटी आप लेबर हम इसकी बात कर रहे हैं यह पूरा का पूरा पूरा लॉव एस सच क्या बोलता है क्वांटम के साथ देखते हैं शायद चीज अच्छे समझाएं लेट से माइक करेंट इसका नंबर से गर बुक से नहीं मिल जाएं तो बेटर होगा कि लेट्स रिजूम लेट्स रिजूम तो वी वर टॉकिंग अब डिमिनिशिंग मार्जिनल प्रॉटिविटिविटी अब देखी कैस में बोलना क्या चाह रहे हैं मान लीजे मैंने अपना पीजा स्टोर खोला जब मैं शुरू में इंप्लॉईज आड करता हूं फॉस्ट सब्सक्राइब की बात कर रहा हूं तो शॉट रण में आइकें चेंज दा प्रोड़क्शन ओनली यूजिंग लेबर एक अगर अपने ऑपरेशन को इंक्रीस करने मानलो मैंने खुझ से घर से प्रोड़क्शन स्टार्ट करते हूं मैंने बुला ठीक है आर उनलाइन बेचते हैं रिमोट किचें बनाते हैं औनलाइन बेचते हैं मोवाइल किचन में यह स्टोर श्टोर निए अभी क्ले मैं क्या करूं है मैंने घर से पीजा स्टोर खुद बनाना मैंने पीजा मैनुफाक्चर करना खुद से स्टार्ट किया जैसे काम दंदा इंक्रीज हुआ मैंने एक एंप्लॉई रख लिया पहले एंप्लॉई में प्रोडक्शन आ रही थी तीस उनिट्स की तीस पीजा हर दिन में निकाल रहा था मैं देन वाट इंट रखता हूं तो क्या एफेक्ट आने वाला है प्रोडक्शन पे प्रोड एंट राइं को वेर है गरा आप इनिशियल फेज देखोगे इफ युद्ट लेक्व अफिट लेक्शन ने फॉर्थर श्क्वल्ट रूट रूकिए इसे बेंड लेक्शन टेकिट टूर्ट केंट तो 150. जस्तों तो चीजन इस गूट श्कूर्ट इस गूट सुसि यह थोड़ा सा ज्यादा प्रॉमिनेंटली देख रहा है इसलिए मैंने ऐसा किये अगर आप शुरू का रैंप अप देखें लेट्स लेट्स लोक अट रैंप अप फ्रॉम जीरो तो फॉर इफ लोक अट दिस पीश अगर आप इस रैंप अप को देखें तो यू विल सी दाइट जो हर इंप्लॉई को मैं हायर करता हूं हर अधिशनल कुक दैट इस बिंग है उसकी वजह से जो प्रोड़क्शन है वो काफी फास्ट इंक्रीज हो रही है तो इनीशियल फेजस में फ्रॉम जीरो तो फोर इंक् कर एंचिसल ृत इस राईम्ट इस च्यूसाने इनीशिए गाथे उट्यूजश रेक्र इस इंक्रिशंग प्स्यूसर Sabu , इस उब्स किस्वेuet कि बynnदा कि क्यीरी कि आच्यूच कि तो इस प्रॉजशन है कि च्रॉजयल टो इस पास्ज़शन है ट karış bills यॺज प्रॉर इस थ मैं फ़द्दक्राइब उस टाइम पर क्या ओर मुझे बताइए गां जब मैं फ़ाइव से जिक्स मतब फोर से फाइफ में पर करता हूं पांच के बाद जब छट्वा पाइंप लोई रखता उसटा इंपे क्या हो रहा है मुझे बता ही नहीं हो रही है हाई यह नव दिस इस अटर डिक्रीजिंग पिस ओर है इट वस एट इंक्रीजिंग पिस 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 अपनिंग इस थर्ड दोमिन बताओ Problem is the production is the production is increasing or decreasing the production is increasing or decreasing the production is in fact degree the now it is decreasing production hmmm, are you with me till this point अगर आप इसी को स्लोग में फॉलो कर पार है अगर आप इसी को स्लोग में फॉलो गर पार है तो यह ब्लू वाली लाइन एक रिफलेक कर रही है तोटल प्रोडक्ट जब वो इंक्रीजिंग इंक्रीजिंग पेसे मतलब 024.024 यहां पे आप देखें बहुत स्टीपली राइज हो रहा है दर आइस वेरी स्टीप है ना 526 अगर आप यह पॉइंट नोटिस करें 526 इस पॉइंट इस पॉइंट इस पॉइंट के बाद तो देखो रिड़क्शन ही चालू होगे यह कॉंस्टेंट था यह दोसुदस दोसुदस आ रहा था देखना यह 210 210 आ रहा था उसके बाद तो देखना रिड़क्शन ही चालू हो गया हाँ या ना तो अगर मुझे इसे कुछ सेग्मेंट में बाटना हो तो वाट विल आइड़ू I'll say something on these lines let's say I'll say copy I'll just paste it over here देखना मैं कुछ ऐसा बोलना चाहा हूँ मैं total product अगर आपको बना बगर मैं आपको यहां पर graph के बोलना चाहा हूँ और इसे तीन सेग्मेंट में बाट तो जीरो से लेके 4 this was one segment यहां से लेके दोस्टो दस्टों सेग्मेंट यहां पर क्या हो रहा है यहां पर increasing at increasing pace है यहां increasing at decreasing pace यहां पर decreasing production अब मुझे एक चीज़ बताना वाइज सच अ फेनॉमेना है यह तो हमने नोटेस कर लिया मैंने आपको बोल दिया कि अब जब लेबर शुरू में इंक्रीज कर रहे हो उनका जो मार्जिनल प्रोडक्ट है वह बहुत जादा हाई आ रहा है क्यों कि इनीशियल बेस्ट कुछ था ही नहीं जब काम शुरू हुआ तो बहुत अच्छा चलने लग गया इनीशियल बेस्ट कुछ भी नहीं था जैसे ही लोगों ने आके रैंपक किया उपरेशन तो प्रोडक्शन बहुत अच्छी आने लग गई बट मान लीजे मेरे पास यह चोटा सा रूम है जहां पर सारी प्रोडक्शन हो रही है तो जब तक तीन चार इंप्लॉईज रखे हुए तब तक तो एफिशेंटली काम कर पारें बट एक पॉइंट के बाद यह होना शुरू हुआ कि यह रूम क्रैंपक हो गया मदब यहा यहां पर प्रोडक्शन इंक्रीज हो रहा है डिक्रीजिंग पेस एंड अल्टिमेटली हम उस स्टेज पर पहुंच गया कि दव वडियू गॉल दो मार्जिनल प्रोड़क्ट स्टार्ट विकमिंग नेगेटिव मतलब कि भाई इंप्लॉई एक्स्ट्रा रखने से आपकी प्रोड़क्शन गिरने लग गई पहले थी कि आप एक एडिशनल इंप्लॉई रखोगे आपका प्रोड़क्शन इंक्रीज करेगा बहुत फास्ट सेकेंड स्टेज प्रोड़ प्रोड़क्शन इस और फोकस इस पर ही है और फोकस इस पीस इंडिस प्रोड़क्शन पॉंक्शन है यह ग्रेवाला रिप्रेजेंट्स दा मार्जिनल प्रोड़क्ट जो की नेगेटिव हो गया एवरेज प्रोड़क्ट फॉलो ने लगता है बस दाट सिट ठीक है आपका जो फोकस है वो ब्लू वाले कर पे डाट इस टोटल प्रोड़क्ट ठीक है अब यह तो अब मुझे बात बताओ आप जो इंप्लॉईस को सालरी दे रहे हैं वो तो फिक्स्ट है हर बंदा 10,000 रुपे 15,000 रुपे वोटेवर सालरी ले रहा होगा तो क्या मैं यह कह सकता हूं कि जैसे जैसे कि आपका प्रोड़क्शन फंक्शन बेहेव करेगा कॉस्ट फंक्शन भी इससे रिलेटेड रहना चाहिए हां या ना आपका कॉस्ट फंक्शन भी इससे रिलेटेड रहना चाहिए yes or no वाट राइंग तो से सम्थिंग ओन दीज लाइन अगर मैं इन तीन फेज़ेस को आगे ड्राइग करूं अगर इसके साथ कॉस्ट फॉंक्शन भी बनाऊं तो देखेगा किस तरीके से पूरा का पूरा ग्राफ वरक आउट करें आगे मुग करते हैं कॉस्ट फॉंक्शन अगर टोटल प्रोडक्शन है अगर टोटल प्रोडक्शन इंक्रीज इंक्रीजिंग पेसे यहां पर इंक्रीजिंग पेसे यहां पर डिक्रीजिंग इस टाइम पर प्रोडक्शन इंक्रीज करेगी एट इंक्रीजिंग पेस इस टाइम पर कॉस्ट क्या होनी चीए कॉस्ट डिक्रीज एट इंक्रीजिंग पेस इस ताइम पर कॉस्ट ऐसी होनी यह आवरेज कॉस्ट शुट लूट लाइक दिस यह कौनसी कॉस्ट की बात कर रहा हूं एवरेज वेरीबल कॉस्ट की बात कर रहा हूं हाँ या ना है ना जब प्रोडक्शन इंक्रीज होले यह अंक्रीजिग रिट तब यह धढ़ा धड़ा गिरनी चीए जो मैंने आपको भी बोला एवरेज कोस्ट वो मैं आपको शोग कर रहा हूँ मान लो एक एंप्लॉई लेता है दस जार रुपए लेट से इस वार्ट वन एंप्लॉई टेक्स तो मुझे बताना टोटल लेबर की कोस्ट क्या जाएगी एक लेबर है तो दस जार दो लेबर है तो बीस जार तीन है तो तीस जार एंस ओन इन सो फूर्ट यह होगी लेबर की कोस्ट अब अगर मैं एजिस जार घौन gaन अगर मैं और सिसलेवर बोहस्ट थे इस टोटल लेबर सिसलेबी को्स्ट है अगर मैं अभर में एवरेच पी तो जार टो टोटल तो टोट एप्वाइड जार खियुवाइड भाय देन अवर क्करीश स्थू मुष्च्य ये घंश और नो, ठीक है ना, रिकोर्डिंग ओफ है, गैस टाइम पे भी, ओके, ओन तो है, ठीक है, अर्वी गुट तिल दिस पॉइंट, आपका एवरेज लेबर कॉस्ट का काओ, इस तरीके से दिखना चाहिए, ठीक है, यह हो गया, एवरेज लेबर कॉस्ट, मैं यहां तक क्या शो कर रहा था, मैंने यहां तक क्या प्रोडक्शन शो किया था, अब मैं आपको कॉस्ट शो कर रहा हूँ, इस वाज एवरेज लेबर कॉस्ट, ठीक है, नाओ, लेट्स लुक आट, एवरेज फिक्स कॉस्ट, मान लीजे, इसके साथ साथ मैं कोई रेंट पे कर रहा था, रेंट था, लेट से टोटल मिला के, पंद्रह हजार रुपेगा, 15,000 वास अटोटल रेंट, अगर मैं एवरेज रेंट की बात करूँ, एवरेज रेंट या फिक्स कॉस्ट, यह किस तरीके से आगा मुझे बताएंगे आब, वाट विल बी माँ एवरेज रेंट और एवरेज फिक्स कॉस्ट, इट विल बी पंद्रह हजार रुपे फिक्स्ट, डिवाइड़ बाए, प्रोडक्शन, यह तो फॉल होती जाएगी हाँ या ना, सही कह रहूं ना मैं, यह तो फॉल होती जाएगी, इन फैक्ट लेट में दू सम्थिंग, यह एक साथी प्लॉट कर दें, रुपो, लेट स्ट प्लॉट दिस, और लेबर तोगेदर, इस तरीके से आना चाहिए, इस तरीके से आना चाहिए, ठीक है, अभी भी जल्दी कर दें थोड़ी, अच्छा मुझे मताओ, अवरेज टोटल कॉस्ट क्या होगी, अब यह देखते हैं, अभी ऐट यह दिस पॉंट नो, यह दिस के तीनों के तीनों समझाते हैं, आपको, इवरेज फिक्स कोस्ट, विल चंटिनू टो फॉल, अवरेज फिक्स कोस्ट विल कंटिनू टो फॉल, average labor cost जब तक के increasing returns है जब तक के increasing returns है तब तक के fall करती रहेगी जैसे ही stable returns होंगे वो constant हो रही है जैसे ही diminishing returns हो रहे है वो rise कर जाएगी तो third phase में rise कर जाएगी average total cost क्या होगा वो इन दोनों का submission होगा are you with me till this point yes or no sir आपका सभी है उठागे आपने paste कर दी हमने हम क्या करेंगी तुम बनाओगी दोस्त और क्या हो सकता है तुम्हें चाहिए तो मैं तुम्हें ये वाला पूरी पूरी वाक्शीट तो share कर जो मैं हाथ से लिख रहा हूँ ये मैं तुम से share कर दोगा इसमें कोई तक्लीफ नहीं है ये मिल जाएगा आपको ठीक है जी आगे मूव करें मुझे बात बताओ अब अल्टिमिटली ऐव्रेज फिक्स कॉस्ट जो ए वह इड़ेस टेंग टौर्ड जीरू ये फॉल करती जायेगी जब प्रोडक्शन इनफिनिटी तक पहुंचने लगेगी ये एव्रेज फिक्स कॉस्ट आपकी ऑल्मोस्ट जीरू हो जाएगी तो क्या आपकी की एवरेज वेरियवल कॉस्ट और एवरेज टोटल कॉस्ट मर्ज होने लगे कि आपस में यह दोनों एक पॉइंट पर मर्ज हो जाएंगे हाँ यह ना यह दोनों आपस मठ जो जाएंगे हां सब्सक्राइब बिल्कुल ठीक बात है अब एक बार इसे दुबारा जस्ट फॉर कंप्लीटनेस सेग में ड्रॉव कर दे रहा हूंँ आपका प्रोडक्शन फंक्शन कुछ इस तरीके कर रहता है इस यॉर प्रोडक्शन फंक्शन इफ आपका कॉस्ट फंक्शन कुछ इस तरीके से रहता है यह आवरेज फिक्स कोस्ट यह आवरेज वेरीबल कोस्ट यह आवरेज टोटल कोस्ट हां या ना मैंने यह चीज़ एक बार और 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 पहले आपका जो एक्सेल वाली स्क्रीन थी मैं उसे यहां लेकर आ गया था जो एक्सेल पर बनाया था नाओ आव सिंप्ली द्रॉन दिस अगें बेर एंड देट और कुछ ने की एमने ठीक यह लिए भी दिस इस माइ-पॉइंट-6 तो अधि दिस इसमाइ-पॉइंट-6 आगे चलते हैं पॉइंट नमबर सेवन अग्ली वीडियो बहुत पॉइंट-7 इसका कॉस्ट पर एक अमने वीडियो में डिसक्स किया इस वाइन नमबर सेवन में एक एक अंकॉस्ट त्रॉक्चिर किये थीए मैंने अपे कॉस्ट फंक्शन अब रिट फिक्स कोस्ट एवरेज वेरीवल कोस्ट एवरेज टोटल कोस्ट यह मैंने सेपरेड वीडियो में डिसक्स किया आप से पॉइंट 7 कर चुक्य है हम 6 था law of diminishing marginal returns law of diminishing marginal returns से हमारे पास point no more seven derive वहा था point no 7 हमने discuss कर लिया point no 7 में मुझे चलो ठीक है point no 7 यहीं तक की रखते है point no 8 इसी का analysis करेंगे i am stopping this video over here thanks a lot check care बबाई कुई डाउट से ले लेता हूं पहले कि यहां करते हैं पॉइंट नॉम्बर एट एनालेसिस कि अविट इंडिन्टिफिकेशन आफ शट्डाउन एंड ब्रेक इवन पॉइंट कि शट्डाउन एंड ब्रेक इवन पॉइंट इन पर्फेक्ट कॉम्पॉटेशन सेनारियो अई दिखते हैं इस दो चीजों का आपस ओ यार नहीं पॉइंट नम्बर एट करते हैं पर्फेक्ट कॉम्पॉटेशन जो डिमांड साइज की चीजें पढ़ रहे थे उसको थोड़ा सा डिटेल में एक बार देखना पुड़ेगा पहले यहां पर पॉफेक्ट कॉम्पॉटेशन डिसक्स करेंगे इसके अगले में यह जो सप्लाइज साइट है और जो डिमांड साइट है इसका इंट्राक्शन अगांगे और यहां से थ्यान हो तो यह अगया अग toca seller station पे या भूटा seller roadside भूटा seller that guy would be a perfect competition वाला example इसका discussion कर रहें अब now अब नौट तू segments जै तेसे segment इन विच वी दिस्क्रसिंग market and then there's a segment इन वेच वी दिस्क्रसिंग फॉर्म अपने law of demand में बड़ा कि यह यह कौन सा कर वें यह मार्केट यह मार्केट कार्ड डिमांड कर तुर्फेक्ट कॉंपेटिशन में भी अप्लाए करेगा अधिया अंसर बेरी मच यह इव दो प्राइज ओफ मैगी राइज इस दो कॉंटरी दिमांड इट फॉल्स कि दिमांड इट फॉल्स यह मार्केट लेवल पर करेक्ट है मार्केट के लेवल पर क्या होगा सबसे पहला दिस इस दा डिमांड कर दिस इस दा सप्लाई कर दिमांड और मार्केट सप्लाई के इंट्रेक्शन से आपके पास मार्केट का प्राइज आ जाएगा इस इस बिमांड इस इस पॉइंट नमबर थ्री यो इस विएवित पॉइंट मार्केट दिमांड पॉइंट वियर प्राइज एज़ जो मार्केट का प्राइज आ गया इससे सारी कि सारी फार्म एक्सेप्ट कर लेंगी अब अगर आप फॉर्म लेवल पे आके नोटेस करोगे अगर आप फॉर्म लेवल पे आके नोटेस करोगे तो ये प्राइस गिवन है बाइद अब एक चीज बोल दू कि ये वाला जो मैं पॉर्शन आप पढ़ा रहा हूँ परिक्विजिय्ट में आता है यह टेस्टेबल पोडशन नहीं है अट मेरे साब से बहुत important मैं यहाँ पर कोई कैटेगराइजिशन नहीं करूंगा यह टेस्टेबल है यह Associate कैटेगराइजेशन पे अंक्विजै प्राइस पे हर फिर्म अपनी अपनी कॉंटिटी अफर करने लग जाएगी बोलना क्या चाह रहा हूं मैं बोलना है चाह रहा हूं डिमांड इस इक्वल तो मार्जिनल रिवेन्यू इस एक्वल तो एवरेज रिवेन्यू आज्यों विट मी तिल दिस पॉइंट यह है पॉइंट नंबर फूर दुबारा डिमांड मार्केट डिमांड कर वेज़ डाउनवर्ड स्लोपिंग मार्केट सप्लाई कर वेज़ अप्वर्ड स्लोपिंग पॉइंट नंबर वन मार्केट डिमांड यह है डाउनवर्ड स्लोपिंग मार्केट सप्लाइ अपोर्ट स्लूपिंग मार्केट प्राइस यह आ रहा है इंटरेक्शन बिट्वीन मार्केट डिमांड एंद सप्लाइ ठीक है पॉइन नमबर फूर मार्केट प्राइस कि डिसाइडेड अल्रेडी फॉर्म विल बिया प्राइस टेकर तो यह सेम प्राइस पे इसी प्राइस लेवल पर जितनी मर्जी कॉंटिटी जितनी मर्जी चाहे उतना सप्लाई कर सकते हैं इसी इस सेम प्राइस पे आप जितना मर्जी उतना सप्लाई कर सकते हैं अगर प्राइस है दस रुपएगा इस प्राइस लेट सेंट टेन रुपीज टेन रुपीज पे कॉंटिटी कितनी हो सकती है सप्लाई वन टू थ्री फोर जितना चाहे उतनी मर्जी कॉंटिटी सप्लाई हो सकती है कॉंटिटी हो गई है थीक है जी मुए अपको एक सेवी स्क्रीन विजन वहला है करेक्ट टॉटल रिवेस्ट new कितना सब्रेट हो जाएगा इस मच प्रेज्टी थी एवरेज रिवेन्यो इत मुबट टॉटल रिवेन्यू डिवाइडड रिएक टॉट्श्चिक डीट marginal revenue will be total revenue minus total revenue till previous quantity तो यह सारा का सारा जो है वो हो जाएगा 10 हाँ या ना total revenue average revenue marginal revenue तीनो का तीनो बराबर होगा कब? at firm level at firm level यह तीनो का तीनो बराबर होगा are you with me till this point or not? अगर यहां तक के सब कुछ समझ आ गया तो लिखिए okay in the chat box just one set just one set कि कि यह दिस इस गुट परफेक्ट कॉंपटिशन है वैसे इतनी चीज कराना चाहता था कि आपको यह पता चलिए कि एक फांग लेवल पे यहां तक कि अब पॉइंट नमबर 9 करेंगे जिसमें हम यह डिमांड साइड मतलब रिवेन्यू रिवेन्यू का और कॉस्ट का इंट्रक्शन कराएंगे यह दैट विपॉइंट नमबर 9 है लेक्स मूग तो इन दोनोगा इंट्रक्श चन उंट्रक्शन कराएंगे कोंटेट-इन-फ सफॉस्ट कराएंगे दोनों को एक साथ स्टड़ी करेंगे हमये इसका जो effect होगा वो यह होगा कि हमें आपकी books में इस topic को लिखा जाता है identification of shutdown and break even point in perfect competition scenario यह हमारा end result निकलेगा हमारा जो process है वो मैंने यह लिख दिया हम करेंगे यह उपर वाला काम हम revenue और cost को interact करेंगे उससे हमें shutdown और break even point identify हो जाएंगे ठीक है आईए देखते हैं किस तरीके से working च points पड़के आयों यह सारे के सारे points को encapsulate कर लेंगे इस एक single discussion में आपने एक पड़ा था cost the cost वाज एक आपकी average fixed cost थी वो इस तरीके से फॉल कर जाती थी the second cost was average variable cost it moved somewhat like this then you have average total cost which moved somewhat like this this is average variable cost this is average fixed cost ठीक है मैं average total cost बना ही नहीं रहा हूं average total cost ऐसे side में आगी उसका interpretation में कुछ effect है नहीं तो मैं वो नहीं बनाने बादा हूं इसे के अपका जो प्राइस है वो गिवन है ठीक है न तो रिवेन्यू function के लिए हमें पता है कि प्राइस इस इक्वल टू ए आर इस इक्वल टू एम आर मार्जिनल रिवेन्यू एवरेज रिवेन्यू हमने कर लिए डिसक्स हमने आशिवेरेज्ग कॉस्ट एवरेज्ग टोतल वस Givens अच्छाए अवरेज्ग ऑर कॉस्ट नहीं किया एज यार मार्जनल कॉस्ट यह आगे मूव करते हैं I have talked about average variable cost I have talked about average total cost but I have not yet talked about marginal cost आई यह marginal cost discuss करते हैं इसा है कि marginal cost by definition would mean change in cost देखना अभी total cost क्या लग रही है अगर मेरा 15,000 का रेंट था और 10,000 रुपए लेबर की cost per unit थी तो जब एक लेबर है तो cost क्या लगी कि 10,000 प्लस 15,000 which is 25,000 अगर दो लेबर है तो दो लेबर का 10,000 इंट थो 20,000 प्लस 15,000 रुपए तो हर बार 15,000 प्लस वेरीबल को जोटती जाएगी मेरी change in cost कितनी आ लिए my change in cost per additional labor is 10,000 रुपीस this should be fine the next piece is what is the changes in number of units एक additional labor आने से change in number of units क्या है वो है marginal product वो है marginal product तो मैंने change in units plot कर लिया यहां पर now if I want to plot the change in cost per unit of change in मतब पर unit if I want to plot the change in cost per unit that is what my marginal cost is तो marginal cost क्या होगी पहले decrease करेगी बाद में rise कर जाएगी जब वो zero मतब जब मेरी marginal units negative आ रहे है मैं एक बार उस case को delete कर देता हूँ let me delete that case but let me draw this piece now मैं इन सारों का एक single graph द्रॉ करके आपको देखा तो insert recommended chart this and okay this is what my marginal cost would look like is my marginal cost वाला कर वी यलो वाला कर वी येलो वाला कर वी just one sec इस येलो काउव इस मैं मार्जिनल कॉस्ट अर्वी गुट तिल इस पॉइंट मार्जिनल कॉस्ट के इस में क्या होगा एक बार समझे वह पहले फॉल करेगी और उसके बाद इस्टार्ट राइजिंग are you with me till this point marginal cost का नेचीर क्या होगा marginal cost will cut average variable cost and average total cost at its lowest point तो जो average variable cost का lowest point है ये और average total cost का lowest point है ये marginal cost इन दोनों को cut करेगी इस इस वाइ marginal cost ठीक है अब इन फाक्ट यहां पर क्यों cut कर रही है मैं इसका आपको एक और logic भी देता हूं यह छोड़ दो कॉस्ट वॉस्ट का discussion छोड़ दोआ इस लाइक दिस मान लीजिए हम ना cricket match की बात करते हैं उसकी analogy से सबको जादा अच्छे से समझ आती है चीज़े सुनना मान लीजिए कि मैं batsman number की बात करता हूं batsman number one and let's say this is the number of batsman score की बात करते है score मनदब run scored by each run scored और यह हो गया total score यह average score कि मान लीजिए पहले batsman score की 60 एवरेज कित्ते चल रही है 60 आईगी मान लीजिए दूसरे batsman ने score किया 70 what is the total score मैं आपको concept सिखा रहा था marginal और average का सुनी मेरी बात मान लीजिए दो batsman है कि इनका अभी तक का score है कि इनका दो batsman के लेवल पे score है 60 and 70 total score is 130 average score is 65 130 मेर क्यों 65 मुझे बताओ अगर अगला batsman 58 runs score करता है 58 runs score करता है this average will this average will be यहाँ पे इस बॉक्स में जो नंबर आएगा वो क्या होगा अगर मैं यहां पर 58 लिख देता हूं यहां पर 58 का score आता है तो दिस अवरेज़ score will be less than 65 more than 65 यह सी equal to 65 less than 65 क्यों मानलो 58 करता है तो क्या होगा देस नंबर विल बिलेस देन 65 यह नंबर अगर 65 आता है तो इस नंबर तो इस नंबर यह नंबर अगर मोर दन 65 आता है तो इस नंबर बिल बिल मोर दन 65 वार थैंड में उस से इस एड़क तुव दिल्ग इस व्यूंड है इस एकल जंड थैंड है इस रिख सेंड देन दिया यह पर आईए ज़ोस आपर ऑस गोसто है यह average है if marginal is less than average if marginal is less than average to average continues to go below when average and marginal are same they interact when the marginal is above the average then the average rises हाँ या ना इस वजह से marginal will always in will always what do you call cut the variable cost and total cost का average lines at its minimum point कि दुबारा बोल रहा हूं देखिए गा दुबारा बोल रहा हूं देखिए एक बार उस्क्रीन शायद स्टक रहे थी तो एवरेज 65 रह जाएगी अगर थर्ड बैट्समें 65 नहीं स्कोर करता 65 से जादा स्कोर करता है मानलो सेंचुरी मार जेता है तो मेरे लिए focal point है अब मैं को चेक करना margin क्या है marginal score क्या है अगर marginal इससे कम है तो average drop होगी अगर marginal इससे जादा है तो average rise होगी अगर marginal इसके बराबर है तो average same रह जाएगी same चीज revenue में अप्लाए करती है same चीज cost में अप्लाए करती है same चीज score में अप्लाए करती है same चीज सारे दुनिया पे अप्लाए करती है when there is a relationship between marginal and average ध्यान से दिखीगा जब marginal is less than average to average will drop जब marginal is more than average to average will rise और जब margin is equal to average वहाँ पे interaction हो जाएगा तो जब तक के marginal नीचे है average के तो average fall करता रहेगा और जैसे कि marginal average को cut करेगा तो average rise करने लग जाएगा तो इसका क्या मतलब है कि marginal will cut average total cost and average fixed cost both sorry average variable cost and average total cost both at their lowest point तो यह lowest average variable cost है यह lowest average total cost है यह बात आपको समझ आती है अच्छे से हाँ या ना या आपके इस लेबस में वैसे वाट्यू कॉल अंडर्ग्रेजुएशन में भी रहा होगा बटाइड डाउट की इतना लॉजिकली बात किया होगा वहां पे एंड नो अफेंस टू यॉर अंडर्ग्रेजुएशन स्टुड़ीशन में मुझे लगता है कि शायर यह चीज वहां पे भी आपने पड़ी हुई है पहले से आगे चले अगर इतना समझ आ गया हो तो बोलिए ओके इन दे चैट बोक्स पर दोबारा बोल रहा हो सुनना मैंने अभी तक जो बात बोली है वो ये है कि जब तक मार्जनल लोर देन आवरेज है मार्जनल लोर देन Ever आवरेज एवरेज वेरीबल कॉस्ट के केरिग इस प्रिबर और से कंगे किस पॉंट तक कि इस पॉंट तक कि मार्जिनल कम तो मतलब अगर मैं यहां की बात करोगी इस पॉइंट की बात करो तो वो यह जनल क SHA लयकर's कि डिसे ड्रफजप स्वेंट अब सकने इसके पहले सारे के सारे point when Marginal is less than average average drops when Marginal is over average average rises ठीक है जी तो एक बात पक्की है Marginal will cut average at its lowest point which average average total cost average variable cost दोनों का दोनों में correct है यह बात दोनों में correct है बात ठीक है जी हुआ सब्सक्राइब इसका नेक्स पॉइंट है वह इंट्रेक्शन वालत है वह सेपरेटली एक वीडियो में डिसक्स कर लेते हैं लेट्स नॉट लेट्स नॉट डिसक्स हो रहे एक एंडिट ने पूछा है कि सर्क्या यह औरेजेश कास्ट के लिए ट्रू होगा क्या नहीं गातों से अवरेज्ट फिक्स कोस्ट तो फॉली करता जाएगा मार्जिनल कोस्ट में अवरेज़ कोस्ट के केस में मदब फिक्स कोस्ट का कोई रेलेशनशेप आई नही रहे और फिक्स कोस्ट गोई सिपार आप मर्जिनल कॉस्ट कूप्विट के से कि रिकने कॉस्ट में लिखे में जलग हूगा नव है हाँ हो no कम्ञों मार्जनल कॉस्ट क्या होता है चेनज इन टोल कोस्ट या फिर विच सेइगाल थे मेक्स वेकुस्ट दो विस्ट इसे में न Hiritha को स्ट मेरीबल कोस्ट प्लस विक्त्स को तक उन्ट करérence घंख गहात तुछाये आप वेरीबल के तो आने वाणी है यह खॉस्ट में तो कोई चेंज एनिहीं विच वेस नहीं आ रहा है यह जा रहा है खाला यह जा रहा है तो अगर आप अवरेज वरियेबल कोस्ट की बात करोगे तो तो या सॉरी अगर आप मार्जिनल कॉस्ट की बात करोगे तो चाहे आप चेंज इंड टोटल कॉस्ट देखो चाहे आप चेंज इंड वेरियबल कॉस्ट देखो इट्स गूइंट वी वन एंद सेम थे चीक है जी आई होब यहां तक के 100 पर्षेंट क्लारिटी रही होगी मीज़र रिष्ट कि मैं यह वाला वीडियो बना रहा था और उसके बीच में वाइस वाला इसवाला इस्वा गया तो अदर्वाइस आवां दो अल्स तो बीडियो बाट चीक है नो वीडियो डिसकें करते हैं जो नेस्ट दिसक्शन कर रहा हूं अब जब इन दोनों को इन कराऊंगा और यह identification करेंगे shutdown और ब्रेक इवन पॉइंट अब मूब कर रहे हैं सबसे critical area आपको अभी तक के फैक्ट्वली यह पता चल गया marginal revenue क्या है marginal cost क्या है यह सारी की सारी चीज़े अपने को आगए इंचे दे समझ में अब हमने यह देखना है कि इसका impact क्या आने बाल है मान लीज़े आपको market से जो price given मिल रहे है वो मिल रहे है यह इस इस दा प्राइस गिवन इस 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 दा गिवन प्राइस तो आप यहां पर operate करें हाँ यह ना क्लिर रहे बात अब यहां पर एक्जिस्ट करेंगे इंट्रक्शन विल बी ओवर रहे है चीज़िए वाट इस इंट्रक्शन इंट्रक्शन बेट्वीन MR एंड MC MR और MC इस पॉइंट पर कट करेंगे एक दूसरे को हां या ना अच्छा मुझे अगर इस पॉइंट पर प्रॉफिट क्यल्कुलेट करना हुआ अपना इफ आ वांट टू कैल्कुलेट दा प्रॉफिट इस पॉइंट वो कितना आने वाले मुझे भी बताएगा पे एंडु टेल मी वाट विल वी दे प्रॉफिट अ क् 높 मुझे इस पॉइंट पर बताौ इस मेरा एवरेज टोटल कॉस्ट कितना रहे है और मेरा एवरेज रिवेन्यू कितना आ genre है वो तो यही था- तो मेरा टोटल प्रॉफिट कितना हुआ एवरेज रिवेन्यू माइनस एवरेज टोटल कॉस्ट इंटू कॉनिटिटी येस और लू एक एक करके चलते हैं यहां से मैंने प्राइस पकड़ा प्राइस को यहां पे लेके आया प्राइस और मार्जनल रिवेन्यू सेम तो दिस मैं मार्जनल रिवेन्यू इस समय मर्जनल कॉस्टॡ। अधिख मार्जनल रिवेन्यू कॉस्ट जितमी कोंटिटी प्रूद्यूस करूंगा। P derived from revenue side, marginal revenue, marginal cost, इसका अग्ला पॉइंट क्या होगा, यहां से इस पॉइंट से determine, में कुछ इस हो आ रहा है, यहां से आप determine करेंगे quantity, तो आप कितनी quantity बनाएंगे, यह विल बी अपरेटिंग एट लेवल क्यू, ठीक है, एट लेवल क्यू, आपका एवरेज टोटल कॉस्ट कितना पढ़ रहा है, पॉइंट नमबर 3, पॉइंट 3, ATC determined, पॉइंट नमबर 4, देखना, अगर आपको profit compute करना हो, तो क्या होगा, एवरेज रिवेन्यू, माइनस एवरेज टोटल कॉस्ट इन्टो टोटल कॉंटिटी, यह क्या हो जाएगा, if this goes inside, this becomes total revenue minus total cost, which is profit, हाँ या ना, profit is equal to total revenue minus total cost, या फिर profit is equal to average revenue into quantity minus average total cost into quantity, या फिर quantity into average revenue minus average total cost, तो यह दोनों ही तो, इन दोनों के बीच में difference क्या हो, यह पॉइंट नमबर 4 हुआ हूँ, एवरेज रिवेन्यू, माइनस एवरेज टोटल कॉस्ट इस रफ्लेक्ट इस रफ्लेक्टिट इस यह प्रॉफिट, हाँ या ना, बताईए, आर यू विथ मे तिल इस पॉइंट, इस प्लीज राइट ओके इन दे चैट बॉक्स, यह था केस नमबर 1, यह था केस 1, अब देखना केस नमबर 2 ले रहा हुआ, बान लीजिए, यह जो इंट्रेक्शन होगे रवाली बात हो लिए, सब कुछ करेक्ट है, थोड़ा सा फर्रक हो जाता है, मान लीजिए इसमें, मान लीजिए जो मार्केट से जो प्राइस डेटर्मिंट है न, वो इस लेवल पे नहीं है, वो इस लेवल पे, तो प्राइस कहां आ जाएगा, प्राइस विल बी दिस, प्राइस विल बी दिस, हाँ या न, मार्जनल रिवेन्य और मार्जनल कॉस्ट का इंटरेक्शन इस पॉइंट पे हो जाएगा, ये प्राइस था, ये पहला पॉइंट है, जैसे पॉइंट नमबर वन था, similarly यह प्राइज यहां पर आ गया यह point number two हो गया MR cuts MC point number three हो गया ATC determined point number four आपने profit निकाला था same चीज़े करते है point number one profit point number two MR cuts MC MR cuts MC इस point से quantity determine करोगे कितनी आ लिए quantity is q- same चीज़े यहां भी लेनी है एक सिगन रुको price determined from revenue side MR cuts MC point number two पे क्यों determine हो गया यह कितना है यह हो गया q- ATC determined ATC कितना रहा है इस point पे मुझे यह बताईए what is ATC ATC is this ATC point number three हाँ यह ना yes or no अगर यह जो ग्रीन से ATC मार्क किया यह समझ आता है तो लिखे ओके इन दो चैट बोक्स कॉंट्री डिटर्मिन कर दीना average total cost green से जो ATC मार्क किया वह आ गया average total cost is this level यह समझ आता है तो यह लिखे चैट बोक्स में हाँ एक एंडिड नराज हो गया उन्होंने ओके बाद सौब बार के लगा दिए यह समझ आगे कित्ती बार बता हैं तुम सुरी नराज करने का इंटेंशन नहीं आप लोगों कोई चिंता नहीं है कोई रिलाक्स रिलाक्स मैं आम जस्ट कीपिंग एड लाइट मैं नराज और आज थोड़ी नहीं है कि मुझे बात बताओ अगर मैं यहां पर ब्रॉफिट कितना रहें प्रॉफिट सेम है यह डिए ब्रॉटल नीव यह टोटल कॉस्ट है यह जो अब या लॉस को यह बीच जो एरिया था यह तो प्रॉफिट डिटर्मिन गर रहा था दिस पीस पॉस प्रॉफिट मैँ अब वाला यह प्रॉफिट है या लॉस से बताइड कर दों कि यह लॉस कि दिस इस लॉस कि अनुजी अब मुझे चीज बताओ यह एवरेज लॉस हो गया यहां पर क्या था फॉरे इस इकल टू एवरेज प्रॉफिट यह क्या हो गया दिस इस एवरेज लॉस एवरेज लॉस एवरेज लॉस मुल्टिप्लाइट बाय कॉंटिटी क्यू इन्टू एवरेज लॉस यह क्या हो गया है टूटल लॉस हो गया है टूटल लॉस अब मुझे इक बात बताओं मुझे यह धन्दा चलाना चाहिए नहीं चलाना चाहिए मुझे इस बिजनेस को रण करना चाहिए यह नहीं करना चाहिए यह केस नंबर टू अब देखना इसकी इंटर्प्रेटेशन समझों जो रिवेन्यू है जो एवरेज रिवेन्यू है वह क्या कर रहा है वह आपकी एवरेज वेरियेबल कॉस्ट पूरी कवर कर दे रहा है रिवेन्यू कवर्स एवी सी बट डजनॉट कवर कम्प्लीट एवरेज फिक्स कॉस्ट रिवेन्यू जो है वो एवरेज वेरियेबल कॉस्ट तो कवर कर ले रहा है लेकिन एवरेज फिक्स कॉस्ट कवर नहीं कर रहा है अब एक सेकेंड प्ले रोको मैं आपको सेम चीज का प्राक्टिकल इग्जैंपल दे रहा हूं शायद आपको बहुत अच्छे समझ आएगा मान लो एक लाख रुपए का मान लो पंदरह हजार रुपए का जो शॉप का रेंट था मेरी शॉप का रेंट 15000 था न वो 15000 जा रहे हैं मान लीजै किसी महीने में मैंने 100 units sell किए 100 units sell किए एक पीजा बेचा 70 रुपए का selling price थी 70 रुपए और cost price थी 30 रुपए कास्ट प्राइस थी 30 रुपए कॉस्ट प्रैस 30 रुपए सेलिंग प्राइस 70 रुपए और कितना हुआ सथिर माइनस चालेस इंटु सॉ मैंने कमाए 4000 रुपए इस कवाए 4000 रुपए 15000 रुपे रेंट भरा मेरा लॉस कितना रहे है मुझे धंदा बंद करना चाहिए या नहीं करना चाहिए मुझे धंदा बंद करना चाहिए या नहीं करना चाहिए सर धंदा बंद कर देना चाहिए लॉस हो रहा है अच्छा मुझे एक बात बताओ अगर मैं धंदा बंद कर दूँगा तो क्या मैं sell करूँगा the answer is no क्या मैंने कोई cost लगेगी the answer is no क्या ये 4000 आएंगे the answer is no क्या मैं rent फिर भी भरूँगा the answer is very much yes क्योंकि short run में you cannot change the capital piece मैंने जब ये दुकान ली होगी तो मैंने तो long term contract किया हुए तो ये बोलना क्या चाहरा हूँ अगर मेरा revenue अगर जो मेरा revenue है ये ये वेरियबल कॉस्ट कवर कर रहा है बट बट टोटल कॉस्ट कूरी कवर नहीं कर रहा है तो भी मुझे दंदा चलाना चाहिए इसमें कोई प्रॉफिट नहीं है कोई लॉस नहीं है मोस्ट आइडियल कंडिशन क्या है समझना मेरे ख्याल से अब पॉइंट तो सबको क्लियर होगी है सबके आंसर ठीक आ रहे हैं तो मैं इसको थोड़ा सा फास्ट पेस्ट पर गरवाता हूं अगर मार्केट से जो मुझे प्राइज मिल रहा है वो कुछ इस तरीके से मिल रहा है दिस इस केस नंबर वन इस जो गचे का। में क्या होगा है भावत्त होगा प्राफिट होगा बिजनिस को ठाल करना चाहिए केसे क्ज़न का सबस्तों कॉछ रहा है वेरियेबल कॉस्ट कावर हो रही है फिक्स्ट कास्ट कावर नहीं रही नहीं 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 जस्ट वन सेट दोनों की दोनों कोस्ट फिक्स कोस्ट एंड वेरियेबल कोस्ट पूरी के पूरी कवर हो जारी है क्या मेरी एवरेज वेरियेबल कोस्ट कवर हो रही है क्या मेरा प्रॉफिट आ रहा है यह क्या करो रन ड़ोट बिजनेस के स्टू में क्या हो रहते हैं अबेरिज वेरियेबल कân अवरिज टॉटल कोस्ट आ रहा है कवर हो रहे प्रॉफिट नहीं होरा क्या करो रंद बिजनेस एक केस थ्री भी बना देता हूं एक केस थ्री भी बना देता हूं रुको एवरेज वरियेबल कॉस्ट कवर हो रही है एवरेज टोटल कॉस्ट पूरी कवर नहीं हो रही है इसको टोटल कॉस्ट कर देना फिक्स कॉस्ट लिख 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 लो नहीं हो रही है reference पूरी और नहीं हो रही है profit नहीं हो रहा करते रहना है अगर मैं दुकान बंद कर दूंगा तो मुझे लॉस्स जादा होEr मेरे ज्यादा हो जाएगा केश नंबर 4 में क्या होगा मुझे बताओ केश मुझे कोईन सब्सक्राइस ओस मुझे इस तरीके से शो करना चाहिए मुझे इस तरीके से शो करना लिख दे रहा हूं मैं यह बोलना चाहरा हूं ब्यॉंड this पॉइंट ब्यॉंड दिस पॉइंट I'll close the business कुष स्था नीचे जा रहा हूं तो आपका मतलब यह आपका शेट डाउन पॉइंट एक इससे नीचे नहीच कर पाओगे जैसे केस फाइफ की बात करूं तो यहां ना वेरियबल कॉस्ट कवर और यह फिक्स कॉस्ट कवर और यह प्रॉफिट का तो सवाल ही नहीं उपता तो यहां पे धंदा रणी नहीं करते हूं कि कुलना चारा हूँ केस टू जिस लाइन को मैंने बनायत है यह है मेरा ब्रेक एएवन पॉवेंट इस टू यह है मेरा ब्रेक एवन पॉइंट और केस फोर है मेरा शटदाउन पॉइंट अब case 2 और case 3 के बीच की अगर हम बात करूँ अगर इन दोनों के बीच की बात करूँ यहां से यहां तक कि अगर आप operate कर रहे हो तो यहां पर short run में run करो long run में close कर देंगे इसके नीचे हो तो क्या करेंगे short run में भी close long run में भी close और इसके उपर हो तो क्या करेंगे शॉर्ट रन में भी चलने दो लॉंग रन में भी चलने दो यह है कि इस ट्लियर येस और नो केस थ्री केस फॉर यह सब मतलब अलग-अलग से पुरे डिटेल में कराने की तो जहुरत नहीं है समझ आगया ना अपने ये अंडेस्टाइंड इस पीस राइट अब देखना मैं इसको एक रहा हूं बी कह रहा हूं और सी कह रहा हूं टेरिट्री A, B, or C Average Revenue is more than average total cost. Case B में Average Revenue is more than average variable cost but average revenue is less than average total cost. Case 3 में Average Revenue is less than average variable cost. Average revenue is more than equal to average total cost. Average revenue is more than equal to average variable cost. ये दो लिए ठीक है। तुटू यू रन दो ऑपरेशन्स है। इस तो टीू रन अए और डिपलेशन्सू यहां पे आ रहा है। शॉर्ट रन और लॉन्ग रॉन दोनों में अंसर दोनों में यहां शॉट रॉन में रॉन करो कि इसमें दोनों ही भी तो यह घ्यूज गया यह शट्डाउन पॉंट हो गया अर्मे क्लिर तिल इस पुई इस फिनिशेस्स मैं इसकेशन ओन इस अष्टॉइ इस अफिकेशन अगें वेगा ऑस शुट्डाँ इंड्रेक इवन पॉय इन पर्फेक्टीशन सिनारी हुए ये पर्फेक्ट सेक्वेक्न कंपोटिशन में की है सिर्फूर्फ के एtering तों कितने क्या सिर्फ पर फैक्ट थाक्या में इस सर्फ पर फैक्ट कंसे हिएक्जिस्ट कर रहे थे मॉनापलिस्ट्ठेग ऑलिगोपेटली मॉनापली ये सब फ्याफस्ट कर रहे हाँ या ना अब एक बार उनका डिस्केशन करने वाले यहां तक कि अगर आपको कोई डाउट्स है तो I'm happy to answer नहीं तो मैं आगे बूब कर रहा हूँ इसी वीडियो में कर लेते हैं sorry for the interruption मैंने अभी तक कि जो पढ़ा है ना सबकुछ एकदम पर्फेक्ट है करेक्ट है कोई गलती नहीं है हमने यह देखा यह वाला मारा ग्राव बना यह मारा फाइनल रिजल्ट था इस वास पॉइंट नमबर नाइन ठीक है पॉइंट नाइन में हम क्या पढ़ रहे थे आइडेंटिफिकेशन ऑफ शट्डाउन एंड ब्रेक इवन पॉइंट इन पर्फेक्ट कॉंपेटिशन सेनरी यह दुबारा देखते हैं भी जो एप्रोच थी न वो टोटल कॉस्ट परोच थी एवरेज कॉस्ट और वेश के बैसिस में स्टड़ी कर रहे थे हैं अब यह सारह का सारा कुछ नव टोटल यह बैसिस पर स्टड़ी करके दूप ऑप वोक में क्या किया हुए स्टैंड पॉइंट पर वो बता और हाँ बिल्कुल सुनों कि अभी तब का जितना इंट्रेक्शन कि आपकी इतना दिया हुए इसका अगला जो अब का पर्ट करा रहा हुए आपकी बूक के नहीं दिया हुआ ऐसा भी एनालेसिस किया जा सकता है सेम आएंसर आएगा लेकिन मैं तो भी तक क्या कर रहे थे अभी तक के सिर्फ एवरेज एप्रोच से चीज़े सॉल की जा रही दिए कि अगर आप टोटल एप्रोच से करोगे तो भी कोई फरक नहीं आएगा को टोटल एप्रोच डिसकस कर रहा हूं सबसे पहले देखिए गए को लेट से दिस इज माइं कि यह कॉस्ट्रॉक्चर देड़ू यह कॉस्ट्रॉक्ट्ट्चर का नहां था है चाप्टर का नाम रहा हूं सबसेंद आप पॉंस एन मार्केट स्टुक्टियों इस केस में एवरेज रिवेन्यू कॉंस्टेंट मार्जिनल रिवेन्यू कॉंस्टेंट मुझे बताना अगर मैं आप टोटल रिवेन्यू प्लॉट करता हूं यह ग्राफ कैसा बने का एक बार देखें इंसर्ट ग्राफ ग्राफ विल बी दिस अगर मैं ग्राफ की बात करूं को ग्राफ कुछ ऐसा बन रहा है एवरेज रिवेन्यू यह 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 रहा उपर जो वाट यू कॉल जो इंक्रीजिंग लाइन है डाट इस दी टोटल रिवेन्यू नाइट जो टोटल रिवेन्यू है वह कुछ इस तरीके का दिखता है प्रीन फ्रीज पे लोग है फिर वही काट करती है यह देखो यह कोई टेंशन ने तुम्हारा बता रहा है कोई टेंशन मैंने कुछ नहीं किया यह जो मैंने पहले कंप्यूटेशन किया था यहां पर मैंने सिर्फ इस कंप्यूटेशन का ग्राफ ड्रॉ करने बोल दिया अब कंप्यूटर जी को कंप्प्यूटर जी ने ग्राफ ड्रों किया उन्होंने बुला यही एर यही एमर यह जो स्ट्रेट लाइन है यह एर और एमर है लेकिन टॉटल रिवेंड्यू कैसा है टॉटल रिवेंड्यू ऐसा अपवाट स्लोपिंग अब मैं कि सेम चीज़ ड्रॉब करने वाला हूं अब टॉटल कॉस्ट देखूं यहां पर कैसे दिए वाट वुड मैं टॉटल कॉस्ट लोग लाइक वह देखें आई रेक्टें कि मैंटल क्वीज कॉस्ट आउत्यू कॉस्ट लॉट जाइक टॉट्टेंग ऑ्र पॉटिज्टिंटा कमैंट्स टॉटिंगेंट्स यह देंट्त लॉट्टेंट्स झेप पकियो यहां एक्षाज ऐस्क अ एक अपी सेफस्फप कंप वैब अब ऑडस्पश्वरओज कंपा सेफस्बड बधड़िक लगॉख़ साथ सब्सक फॉष्वमें DOण्ट अतुक अबड़ допर लेक बड़े क瞬के मत्जस्वरशब़ खी सें फॉड़ लो। झाल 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 प्रिश्चा ना या कि अचिछ नियुक्त आप मैं आप्सेटिसपाइड वह डो नब ऐसा माद यह सब कि कैसे वसीदा दसदाजार का डेल्टा है नो वो टोटल सभी से रिफलेक्ट नहीं हो रही है और टोटल प्रोड़क्ट से ऐसे प्लोटिंग में नहीं आ रही है इस शो यू हाव दर टोटल कोस्ट कर वोड लोग लाइक इस अभी तक कि जो पढ़ाया था ना जो पिछले जहां पर पॉइंट नंबर नाइन डिसकस किया इंटरेक्शन बिट्वीन दे टू यह यहां पर जो डिसिजन मेंकिंग किये वह एवरेज के बेसिस पर किये अब आईए सेम डिसिजन में करते हैं टोटल के बेसिस पर आपके बुक्स में यह वाला पीस नहीं दिया हुआ है बट अगर इससे सॉल्ड करें तो भी आंसर सेम ही रहने वाद है अगर मैं यहां पर आप से बात करूं अगर मैं सेम अनालेसिस टोटल के बेसिस पर करना चाहूं तो क्या होगा यह टोटल टोटल रिवेन्यू लुक्स समवाट लाइक दिस सि जैसी कोचें की यह टोटल वाला केस बी पर्फेक्ट क्लिये हैं यह इंपर्फेक्ट क्लिये आ आपकी बुक्स करने लिए तोटल का बेसिस . माश सुल्म बसे हाब अगर बात कॉंपेटिशन है तो एनालेसिस करना पर आपकी और अगर इंपर्फेक्ट कॉमपेटिशन मीनिंग पर्फेक्ट कॉमपेटिशन के सिवा कोई भी केस है तो अनलिस करो टोटल के वेस्पर मैं कहीं रहे हैं यही समझाना चाहरा हूं यही दिखाना चाहरा हूं कोगा है है डेस वेनेवर के होगा तो अगर Kोटर्टीटी 1 2 3 4 5 6 राइस तो सेम रहे एफिफरेज्ड रेवेन्यू वेनेवर अवरेज्ड रेवेन्यू तेक्स इस वह मॉन्वा average revenue is equal to marginal revenue is equal to price they takes this form the total revenue takes this form this is what the total revenue will look like अब आई ये बात करते हैं अब आई ये बात करते हैं अपने total revenue वाले basis पे study लोग इट्स लाइक दिस यूर टोटल कॉस्ट कर्व टोटल कॉस्ट कर्व कैसे दिखेगा इक पहले वो देखते हैं यह आपका average variable cost कर्व है यह आपका total cost कर्व यह average total कॉस्ट कर्व तो यह और total cost कर्व विल आल्सो लोक समवट लाइक दिस देखना practically क्या हो रहा है आपकी बुक्स टोटल कॉस्ट कर्व को कुछ इस तरीके से बनाते हैं एक बार टोटल कॉस्ट कर्व देखते हैं यह और बुक्स ड्रॉट टोटल कॉस्ट कर्व लाइक दिस तुर्ट यह थिस प्राइस दिस इस कॉंटिटी थिक यह थिस वह यह पूंट कॉस्ट कर विल लुक लाइक प्रैक्टिकली क्या हो रहा है जब आपका अधिनल कॉस्ट राइस करने लग रहा है आट पॉइंट पॉइंट अफ तो टोटल कॉस्ट कर विस रैजिंग जब वह वह फॉल कर रहा था या जब यह वाला पोजीशन है मार्जिनल कॉस्ट फॉल्स मार्जिनल कॉस्ट व भृड यू कॉल टेकस लम बतलब गोस फ्लाट और देन रैज इस तरीके से था यहां पर क्या कर रहा है तोर्ट मार्जनल कोस्ट काव से अगर आप इसको लिंक करके सोचेंगे फ्रैबली विल्बी अबड़िय। मार्जनल कोस्ट राइस कर रहा है तो यह तोटल कोस्ट कव राइस स्टीपली जब यह फ्लैट है यह भी फ्लैट जब marginal cost fall कर रहा है उस point पर क्या होगा यह fall नहीं बुलना चाहिए exactly this piece उस point पर क्या हो रहा है the rise is very flat ठीक है यह आपका total cost curve ठीक है यह total cost curve काई अगर मैं आपको what you call breakup बोलू तो वो क्या आ रहा है इसी तरीके से आ जाएगा आपका variable cost यह total cost यह total variable cost है ना if I say that your total revenue if this is your total revenue if this is your total revenue तो क्या हो रहा है total revenue is less than total variable cost यहाँ पर क्या है यहाँ पर shutdown कर दो कब short run में भी और long run में भी ठीक है अगर यह total revenue है total variable cost से जादा तब क्या होगा तब short run में continue करो long run में shutdown करो और अगर यह rise है मतलब अगर ऊपर चल रहा है total cost से उस case में क्या होगा short run में भी रन करो और long run में भी रन करो ठीक है if total revenue is more than total cost run in both scenarios if total revenue is more than total variable cost then run in short run close in short close in long run अगर total revenue is less than the total variable cost then what to do then short run और long run दोनों में close कर दो मैंने shutdown में दोनों में हां बोला था shutdown कब करेंगे दोनों scenario में shutdown करेंगे run कब करेंगे दोनों ही scenario में रन नहीं करेंगे when to run the operations वो discuss कर रहा हूं मत तो short run long run दोनों में run करो short run में run करो long run में नहीं यहां पर दोनों cases में run मत करो यह कैसे depend किस पर depend करेगा it will depend on where your revenue line is lying if this is your revenue run in both scenarios run in short run close in long run close in both scenarios ठीक है जी this is how it would look like this is the analysis for perfect competition itself कोई फरक नहीं आने वाला है कोई फरक नहीं आने वाला है अब बात करेंगे imperfect competition की in the next video यह वाला video as such आप ignore कर सकते थे यहां पर पड़ा है यह सच आपके लिए material नहीं यह यह आप से exam में नहीं पूछेगा because आपकी books जो है वो थोड़ा जादा simplistic हो जा रही है वो कह रही है काम करो तुम पर्फेक्ट competition में सिर्फ और सिर्फ average basis पर समझ लो total basis पर मत समझो चलता है मैं आपको सिर्फ करके दिखा रहा हूं कि अब मैं पॉइंट नंबर 11 में इंपर्फेक्ट कॉंपेटिशन मतलब लेट से मोनोपलिस्टिक का का मार्केट और फर्म लेवल का डिमांड और सप्लाइट और डिसकस करूंगा अपने डिसकुशन को आगे बढ़ाते हैं हम डिसकस कर रहे थे एकनॉमिक्स में मार्केट स्ट्रक्चर एंड फर्म है नो इसमें हमने जो डिसकुशन से मतलब वी वी हैड वाट यू कॉल डिसकुस्ट शट्डाउन पॉइंट ब्रेक इवन पॉइंट जो भी लास्ट ट्रॉपिक था उसके आगे का डिस्कुशन कर रहा हुए गाए गए बट बट बार अगले वीक तक पहुंचते पहुंचते छीजे मिस अउट होगी होती है फ्लश आउट होगी होती है तो डेट जस्ट डिसकुस्ट फ़र फाइव मिनूट्स इन समथिंग और यह तो क्यों बराबर दिनों के ती लिए तो कैंडिट से एक दम ठीक रप्लाय दिया कैंडिट कि पर्फेक्ट कॉम्पिटिशन में फॉ करम प्राइस तेकर है तो प्राइस गिराने का कोई सेंस हैं नहीं किसी या प्लेयर के लिए अगर कोई भी प्राइस ग्राय गई प्रैक्तिकली वॉट वाल इस है डेट अट्राइस अर्य से ना चाहें पेचलो सब्सक्राइब करते हो तो तो अब तो और प्राइब करते हो तो यह आप से खरीदेगा और अगर अब प्राइस नहीं कमा रहे हो और आप से बहुत लोग पैसा खरीद माल खरीद रहे हैं और बहुत ज्यादा कॉन्टिटी में आपको सप्लाइब करना प्रैक्टिकली फिनिश्ट तो लॉंग टर्म में प्राइस तो अब डिसकेशन करने वाला है अगर लॉंग टर्म में प्राइस सेम ही रहने वाला है तो अब थोड़ी सी कहानी को आगे बढ़ाते हैं डिसकस यह तो तो पी इस एकल टू एर इस एकल टू एम आर्विए तिल इस पॉरेंट अब थोड़ी सी कहानी को आगे बढ़ाते हैं डिसकस यह तो करना ही नहीं था यह तो मान रहते हैं यह तो आता ही अब आगे बढ़ाते तो मुझे बताना वोना पुलिस्टिक कॉंपुटिशन के केस मे में क्या होता होगा मोना पुलिस्टिक कॉंपुटिशन कौन सा वाला एक्जैंपल था जिसमें क्लोस सब्स्टिट्यूट्स अवेलिबल है पर्फेक्ट कॉंपुटिशन में होमोजीनियस प्रोड़क्ट सी थे ठीक है ना और स्ट्रीट वेंडर सेलिंग भुट्टा चली स्ट्रीट वेंडर सेलिंग अबॉइल्ड मेगी बॉइल्ट डिफेक्षएशन दस लोग कड़ें अबेंड है यहां पर प्रोड़क्ट डिफेक्षएशन है रिखेप सुद्ट थे ना एक्स और फॉग यह वाले डिफेशन है यहां पर क्या माइचarah करता होगा करता हो इस चकश मे areプाइस प्राइस करता हो सब्डाइज नहीं तो अए तौना रचना चाहते तो रच लो क्वैरीज वी एकशए वेंटर हम परफेक कॉमपुटिशन की बात कर रहे हैं मुनोपली की बात कर रहे हैं एक विल बी इक्वल टू एवरेज रिवेंट्यू पीरियों क्यों अच्छा मुझे बात बताओ टोटल रिवेंट्यू कैसे आ रहे टोटल रिवेंट्यू डिवाइड़ वाइड़ वाइड तो क्या बचा प्राइस तो अजीब हो कि बाद कोई अजीव नहीं यह देखते हैं अने प्रैस्ट किया परफर्एक कॉंपिटीशन के अंदर प्राइस एवरेज रिवेंड्यू और मार्जिनल रिवेंट्यू इस प्राइस और आफेस तेकर थे because you are the price taker this the you have no right to change the prices so what is happening is that each quantity is going out at the same rate total revenue this is 20 40 60 80 100 average revenue average revenues total revenue by 20 by 140 by 2 sarek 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 20 again correct marginal revenue to marginal revenue this minus this this minus this and so on and so forth so marginal revenue is again 20 तो यहां पर प्राइस is equal to average revenue is equal to marginal revenue ठीक है आप यह बात मान भीचे प्राइस is equal to average revenue in all cases this won't change and this does not change क्यों देखना एक बार old notes है यह आपका नॉर्मल और वोडिकाल स्ट्रेट लाइन का जनरल फॉर्म है वाइस इकुल टो एम एम एस प्लस सी कॉंटिटी इस एकुल टो सी माइनस एम पी यह जनर जनरल फॉर्म है this is how the relationship looks like no ? yes no price और quantity को ड suited relationship looks like a और और लुकस लाइक वी वी ओ ब्राइस और डेमाइड्स की रिलेशन शिप खियर और बी एए वाली लाइंग का स्लोप क्या है नेगेटिव लोपिंग है वो तो डेफिनेटली अगर मैं यह एम की बात करूँ लोप की बात करूँ तो यह तो नेगेटिव आने वाला है ना तो दैट्स वाइड इस इस माइनस एम ठीक लिखा है यह सी इस इंटरसेट माइनस एम पी यह स्नो प्राइस गोज़ अप कॉंटिटी गोज़ डाउन एंड वो और वो रहों इसमें फ्रिक्शन निया किसी को करेक्ट अगर मैं इस लॉंग इस फॉर्म को चेंज कर दूं पी क्या बनता है बताना इसस if I ask you to find P, what is P? MP is equal to C minus Q. P is equal to C minus Q divided by M. Aisa? P is equal to C by M minus Q by M. मैं यह बोल रहा हूं simply कि C और M, अगर दोनों के दोनों कोई constant number है, C 40 है, M 2 है, तो यह पूरा का पूरा भी तो एक constant number ही आ रहा है न, what I am trying to say is somewhat on these lines, कि अगर मैं Q के बदले price का general form बनाता, तो it would have been P is equal to C minus M1 Q, यह MQ whatever. Long story short, मैं सिर्फ यह बोलना चाह रहा हूं कि price और quantity का inverse relationship होता है. ठीक है, अगर यह पूरा का पूरा portion आपको difficult लगता है, इसको ignore कर दो, छोड़ो, रहन दो, मत ध्यान दो, आपकी books के इसाफ से, आपकी books के इसाफ से, दिस नॉट इन्सलेबर्स, I use this because it becomes more logical, price is equal to average revenue, क्यों हमेशा होगा, वो दिखाने बाद हो, total revenue क्या है, P into Q, total revenue is P into Q, average revenue will be what, P into Q divided by Q, which is nothing but P itself, तो average revenue is equal to P, yes, no, आप अभी वाले जो notes हैं अपने, उसमें सिर्फ और सिर्फ इतना portion mention कर लिजे, 0.11, price is equal to average revenue, for perfect competition, monopolistic competition, monopoly, यह matter नहीं कर वाँ, price will always be equal to, अगर इस statement में कोई changes आएगा तो बहुत आगे थोड़ा दूप चलके देखेंगे उसको, विल बी एक्वल टू, average revenue, total revenue is equal to P into Q, average revenue is equal to total revenue by quantity, which is equal to P into Q over Q which is equal to P so average revenue is equal to price, ठीक है अब मुझे एक बात बताना, पर्फेक्क कॉंपटीशन तो पड़ चुके, पर्फेक्क कॉंपटीशन में भी यही था और, monopolistic competition में भी यही है, monopolistic competition में, in order to increase your market, अगर पर्फेक्क कॉंपटीशन की बात करूँ, तो धी कर वेंट लाइक दिस, आप वाले केस में तो ऐसा नहीं होगा, अब वाले केस में तो ऐसा नहीं होगा, यह पर्फेक्क कॉंपटीशन के लिए तो ठीक था, कि अज दिस प्राइस लेवल यह क्यू वन है, यह क्यू टू है, यहां तक तो ठीक था, मुझे बताँ, मुनोपलिस्टिक कॉंपटीशन में क्या होने वाले हैं, in the case of monopolistic competition the curve remains like this this is which curve this is demand curve and demand curve is what P is equal to air हाँ या ना P is equal to air यही डिमांड कर यह डाउन्वर्ट स्लोपिंग है यह डाउन्वर्ट स्लोपिंग क्यों है तो कि अगर पैप सुदेंट अपना रेट गिरा है और बहुत aggressive हो जाए तो उसकी quantity demanded बड़ेगी पीपल विल शिफ्ट फ्रॉं कोल्गेट टू एप्सुदेंट सो इन केस आप मोनोपलिस्टिक मुल्टिशन प्राइस को डिख्रीज करने का पावर है एक प्लेयर के आत में धिया देर इंप्ठर इस प्रिस ब्रेव्रेमिन ये स्थे इसन्व अरि भिच्वेंट इस पॉरिश्टिक कोमुटिशन दू किर रहा है तो मार्जिन रिवेच्ट वर्ड गिश्यू एक्वल थे जा होगा क्या होगा Will it be equal to average revenue, will it be more than अवरेज रवेन्यू विल इट बी लेस देन अवरेज रवेन्यू या देर इस नो रिलेशन्शिप बेट्वीन दीज कुछ भी नहीं के बीच में नो रिलेशन 1234 आपको क्या लगता है मुझे आंसर दीजिए यह तो पढ़ा भी जो क्या हूं रिलेशन्शिप बीट्वीन अवरेज और मार्जिन अपड़े थे न विश्ली क्लास में मैंने का था फरक नहीं पड़ता मार्जिनल कॉस्ट हो मार्जिनल रिवेंड्यू हो मार्जिनल रंस हो फरक ही नहीं पड़ेगा मार्जिनल स्कोर हो फरक ही नहीं पड़ेगा एवरेज और मार्जिनल के बीच में रिलेशन्शिप सेम है जब मार्जिनल ड्रॉप हो रहा है तो एयार गिर रहा है इसका मतलब यही है कि marginal is less पिश्ली क्लास में कुछ ऐसा पढ़ा था यह अपने यह था एवरेज वेरियेबल कॉस्ट यह था marginal कॉस्ट यह इसका lowest point था यहां क्या हो रहा था जब तक के marginal is less यह यह पूरे के पूरे जोन में यहां पे margin is less than average average kept dropping और जैसे ही marginal became more than average यहां से marginal ज्यादा हो गया ने average से यहां become था जैसे ही marginal becomes more than average what will happen average starts to rise इसी लिए यह जो point था वो A V C का minimum point था तो सेम चीज़ यहां भी अप्लाए होगी अगर marginal is less than sorry अगर average drop हो रहा है अगर average drop हो रहा है तो क्या हो रहा होगा marginal जरूर average से कम ही होगा तो the marginal curve has to be below yes no कि सब्सक्राइब दोनों स्टार्ट सेम पॉइंट से क्यों हो रहे होगी पहले यूनिट के लिए तो सब सेम है पी ए आर मार सब सेम है ना यह रिलेशन्शिप आएगा यह मैं सिर्फ और सिर्फ आपको monopolistic competition का demand साइट से चीज़े समझा रहा हूं आर्वी क्लियर तिल दिस पॉइंट इस नू पक्काश यह और कि यह पॉइंट 11 लिखा था आपने पॉइंट नंबर 12 लिख लिजे मार्जिनल रिवेन्यू विल बी लेस देन एवरेज रिवेन्यू और पॉइंट नंबर 13 आ गया प्राइस ए आर एमार यह सिंगल उसमें मॉनापलिस्टिक कॉम्पेटिशन की केज में एक सिंगल ग्राफ में यहां बना है मैंने आपके लिए कि करेक्ट आंसर इस लॉजिक आप लिख सकते हैं यह लॉजिक यह वाला है इप यह वाला है क्यों होगा ऐसा यह आर इस फॉलिंग दिस इस ओनली पॉसिबल वेन वेन एमार इस बिलो और विट में तिल दिस पॉइंट आईए अब डिमांड और सप्लाय जोनों को एक साथ करते हैं मोनोपलिस्टिक कॉंपेटिशन की गेश्मेंट इस इस प्राइस इस इक्वल टू एया इस इस अब मुझे दूसरा साइट बोलना इस इस ऐती इस इस एक थे सी रोको इंप्रक्ट फेल ये बना रेता हूं दिस यह नो यह नो यह मार्जिनल कॉस्ट मिनमुम पॉिंट पर दोनों को कट कर रहा है ठीक है प्राइज इप्वल दो एवेरेजर रिवेन्यू प्राइज इप्वल इस डिस इस पॉइंट छुभ अब क्या होगा मुझे गक्व क्वान्टीटी कैसे डिसाइड होगी कि क्वा चाहिए की इस डिसाइड होगी मैं इक बार नमबर देता हूँ दिस इस पाइंट डिन माने आप आपने बनाय मैंने जब आपको या नोट इस बने इस बहुत है विकर भी त्ट्युन अभुटक अन्最में इस साफ कर एक एक हमर मैकसम्म क्यों कि देखना एक बार के रहे हैं कॉंटिटी इस वेर एमर इस एक्वल टू एमसी ऐसा होता है कि ऐसा है इस इस इताना कि क्वांटिटी कैसे डिसाइड हो यह कब तो पड़े हुआ वी कॉम में सब ने है मुझे बात बता हुआ हमें यह समझ आता है कि कॉस्ट जो है वो राइस कर आइस कर रही है कॉस्स और यह कोश्ट राइज से डिये लिइंग डियुकक पूर्ट राइस करने का क्या रीजन है करने का रीजन है लॉब डिमिनिशिंग मार्जिनल प्रोड़क्टिविटी आप शौट रन में अपने फिक्स्ट इंपॉट्स को प्ले में नहीं लेकर आ सकते इन शॉरू में उनका प्रोड़क्टिविटी पॉजिटिव था फिर फॉल कर रहा था प्ले जब इनका प्रोड़क्टिविटी पॉजिटेव था तो आपकी कास्ट फॉल कर रही थी जब इनकी प्रोड़क्टिविटी पॉंट थी तो आपकी कॉस्ट कर जारी थी था इस इनकी नए ego TH है उसी हो तो डिकीरीज हो रहे हैं अभी अभी बात करके आए और श्चाथ लिए गार्वां तो मार्जिनल रेवंडी संधेरी डिकीरी दो है तो मार्जिनल कॉस्त राइजिंड है और इब बॉल रहू यह नहीं हो डॉप हर्म लोड को पतरब matter एक बार जस्ट इमएजन करेए आप से पात साल पहले यह पात साल पहले मुबाइल फोन्स की कौस्ट वर्सेश इस मोबाइल फोन्स की कोफ टोड़े यूड फाइंड मच बेटर फीचरस अवेलेबले न फिफ्तीन थाजन रूपी मोबाइल फोन देन देवर फाइब यह ती की जो वाट यू कॉल मैनुफाक्ट्रिंग है वह बहुत ज्यादा एफिशेंट और एफेक्टिव हो चुकि एच की डेट में यू डोंट सी दोस मोटा मोटा वाला जैसे टीवी से रहते थे पुराने टाइम ते दादू के आदू में देखें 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 तो आपको पर दीरे धीरे करके क्या होई एकॉनमी स्केल होने लगते अब आपको बत्ते से इन चाले से इन के यह ऐसे वाले टीवी जब से ले लाती है तो आप देखोगे से फंद्रह जार पर के बतानी क्या के टीवी दे रहे होते है नो यह नो और अन दिस टूवर अवर अवर इस टुड़े इस प्रबिए 20 परसेंट तो एग नो एकॉनमी दो स्केल तो ही दो रही है अब मार्जिनल कोस्ट नो पॉस्ट राइजिंग अ इन मार्जिनल कॉस्ट राइजिंग मोशन बात बता ओस इpriven सोरी मारजिनल कोस्ट पहले थी 110 फ्रागई एक ठीक है marginal revenue यह falling है मानलो यहां पर बिकरा था देड़सो का यहां पर बिकरा है 140 का यहां बिकरा 130 का क्या इस point पे आप और production करूं इसका आपने और manufacture क्या आपकी कॉस्ट इंक्रीज होगा इस और आपका revenue इस वह फॉल हो गया यहां पर शॉट रण प्रॉफिट नहीं लिखना चाहता हूं कंट्रिबूशन लिखना चाहता हूं बड़ प्रॉफिट लिख दे रहा हूं कि यह आ रहा है पचास यह आ रहा है तीस क्या इस पॉइंट पे आप और manufacture करना चाहोगे यह कि यह टिपिकल मुबाइल फोन की रीटेल शॉप के हाल थे हैं पंद्रा साल पहले दस साल पहले वह ब्लडी गुट प्रॉफिटेबल बिजन्स डिस्ट्रिब्यूटर्शिप ले लो मुवाइल फोन की या दुकान कोल के बैठ जाओ ठीक था दिस्ट्रिब्यूटर को अप्फरंट पेमेंट कर दो आपको बहुत अच्छे रिट पर पैसे वह बहुत अच्छे रिट पे आपको वर्डियू कॉल रूदक्स अवेलेबल सब्सक्राइब तो बहुत इजी दंदा है एक वारना प्रैक्टिकल बात करते हैं शायद कुछ चीज़ें क्लिक होंगी एक रिटेलर के स्टैंड पॉइंट से मोबाइल फोन बेचना इस ब्लड़ी गुट बिजनेस और अगर मार्जन सच्छे होते हैं इस ब्लड़ी होंगे बहुत सारी वेराइटीज होंगी हां की ना उसके बाद आपको बहुत सारे सेल्समें रखने पड़ेंगे बिकॉस्वेश्वर कंस इपिक्सर टीशेट दें यू नीड़ अलॉट अप एरिया इस वेल यू नीड चेंज रूम सेंस्टफ आप जाओगे वाहां टीश इसमें ग्रे के मतले ब्लैक होगा वो जोन से कलर दिखा लेगा उसके सिवा कोई दूसरा कलर मांगने आपको इसको वापस अरेंज करके फिर शेल्फ में लगाना है एंड एंट इन तीन महीने में नहीं वराइटी आजाएगी पूराना वालाइक में बहुत दर है कि उसको बेचो सेल लगागी है कि मोबाइल्फोन के रंदे में क्या होगा एक कंपनी कितने ही मॉडल से हो लिए सारे के सारे मिन लगागे रखने एक एक दो दो पीज लागे रखने बाकी आपके पास ऊपर नीचे कहीं चोटा सब्सक्राइब होगा वहां रखने अब दुकान पहुंचते हो उस अगले को उसमें मार्जिन नहीं होता तो वह कुछ दूसरा टेकान की कोश्चिश करते हैं नहीं सैमसंग मत वीवलों बहुत अच्छा है क्यों उसको मार्जिन जादा बच्छता है अगर आप ओवरॉल डायनेमिक्स बोलो तो बिजनेस अच अच्छा प्रॉफिट है यही बंदा क्या सोचे का एक और शॉप खोल लेता हूं यह अकेला तो दिमाग वाला है दूसरे भी क्या सुचे है रैसी शॉप खोल लेते हैं यह बेचता है यह शहर की सच्छे बड़ी दुकान है यह 100 का भीचती है इसको अंडर कर देंगे यह म किलता है इसको 110 का बढ़ता है अगला खुश है कह रहा है यार 110 का लिया 140 का बेचा तीस रुपए कमाई यह खुश है दूसरे को परिशान करती तो कि इसको पता है इसने यह कम प्रॉफिट पर काम कर रहा है दूसरे का प्रॉफिट भी स्वीज करके नीचे लेया हाँ यह अब वह भी तोड़ी देडियसों का बेच पाएगा वह देडियसों का बेचेर का पढ़ की 140 का लोग emot si खुश होते जाएंगे वह वह किराके 140 करेगा वो क्या सोच रहा है आर मैं तो लेता हूं सॉह का कै यह 140 का बेचता हूं अभी भी मार्जिन मेरे अच्छी और यह मैं को दुखी कर रहा है मैं इसको आउट करूंगा मार्केट से वह 135 का बेचे कर लॉंग टर्म में यह क्या होगा यह रोग मार्जिन एक दूसरे को नहीं खाने देने के चक्कर में क्या करेंगे करते जाएंगे अपना प्रॉफिट छोड़ते जाएंगे चल छोड़ कम में कर काम करते हैं यह किस लेवल तक यह आगया 130 मानलों यह आगया 125 यह भी आगया 125 अब क्या होगा इस लेवल तक गिरेंगे कि एक एक दो दो रुपय का काम रह जाएगा फिर बोलें कि हम तो सिर्फ कॉंटिटी पे खेलते हैं साथ सुनी होंगी नहीं लाइने दंदे में क्यों खेलना वट रहा है क्योंकि और कुछ ही नहीं मतब आपके पास और कोई तरीका यह नहीं अपने प्रोड़क्स को फर्दर एडवांस करने को इन दिस इसनों आपन्स इन अलमोस्ट भूषर फिसनेस ऑलमोस्ट बौस्ट आइक अउसरी ब२िड़ प्र्ट टस प्द ऑल एंगे पेंड वर मेंगेंग एकश् फॉर्ट र vii वस्ट जै फोर जनरेशन इंट फूट्वेर एंड विन तोल्ड की देवास अ टाइम वन दर नेट मार्जिन अड़ लेवल एंड रिटेल लेवल देट वी उस तुमेक वाग्मोर देन अंडेड पर्सें सौर्पे की जोड़ी आई सौर्पे की चपल आई इसमें 300 में अपने आपकी पड़्ची होती थी एमार्पी तो लगते आती थी सौर्पे की चीज़ाई 300 का मर्पी लगा दें टेन पर्सेंट का डिस्टाउंट दिंग दो सब्सक्राइब भाई साफ सिर्फ आपके लिए रेंट का दूसरे खर्चे का तेरी बहुत है फिर भी सौर मतब हुंद्ध पर्सेंट शूट ही रहे हैं लेकिन यह कब तक सस्टेनिबल रहे नहीं रहेगा ना अधर्स मिल नोट अगर आप किसी बिजनेस का शुद्ध प्रॉफिट निकाल रहे हूँ तो उसमें तीन चीज़े माइनस करो पहला जो रेंट पे हुआ अगर आपके बिजनेस का लेट से आप खुद की जगह बिजनेस कर रहे हैं और जो में लोग इंवाल्ड है इस दंदे में वह घर के लोग है ऐसी होते हैं ट्रेडिशनल फैमिली बिजनेस सेट अप बाप बेटा मिलके एक दंदा चलाते हैं दुकान तीस साल चालिस साल पुरानी है और पैसा तब से लगा ही हुँ है अगर आप ऐसे बिजनेस सेट अप में है तो आप टोटल प्रॉफिट में से वह जो दुकान का फेर रेंट होता है वह माइनस कर दो जितना पैसा धंदे में लगा हुए उसका रेंट माइनस कर दो जॉरी जतना पैसे दंदे में लगा उसका इंट्रिस्ट माइनस कर दो जगा का रेंट माइनस कर दो उसके बार जो लोग काम कर रहे हैं मैं से मैं देख रहे हैं तो ये दो सक talents tree-manus कर दो जो बचेगा वो नॉर्मल बिजनेस का प्रॉफिट कुछ बच जाएगा अगर बचा तो इंडिया में बॉस्ट बचता ही नहीं इस सिनारियो में आप मार्जिनल कॉस्ट इंक्रीट करेंगे एंड में जाके इस सिनारियो में आप मार्जिनल कॉस्ट इंक्रीज हो रहा है मार्जिनल रिवेन्यू फॉल हो रहा है कब तक के अगले यूनिट पे शिफ्ट करते जाओगे कब तक के आप और सप्लाई देते जाओगे कब तक के डिमांड आती जाएगी अगर यहां पे दस रुपै का और रूम बचा हुए कि ठीक है ना अभी और उपन कर सकते हैं प्राइस रिड्यूज होके एक सोटाइस पर आगे कॉस्ट इंक्रीज होके एक सुचोबिस प्यार एक सुटेइस पे आगई पांच और और रूम है और जा सकते हैं पांच और बचा है नो कोई तो खाय लाई बैटके इसको यह अल् सब्सक्राइशा कॉंटिटी किस पॉइंट पर डिफाइन होगी गार्जनल कॉस्ट और मार्जनल रिवेल्यू इस पॉइंट से कॉंटिटी डिशाइड होगी आर्वी गुट तिल इस पॉइंट यह समझ आता है इस पॉइंट नंबर सिक्स यहां तक कि अगर आपको कोई कुछिशन से तो फ्लीज पूछे आर्वी गुट तिल इस पॉइंट पॉइंट इन फैक्ट मैंना एवरेज वेरियेबल कॉस्ट फटा सकता हूं मैं को इसका कोई काम नहीं है यह मैं लिख देता हूं एवरेज व स्लाइटली क्लीटर यह होगे हमारी कॉंटिटी अ एट इस पॉइंट इस कॉंटिटी के लिए आवरेज रवेन्यू कितना अवरेज रिवेन्यू कितना इस इस पॉइंट के लिए आवरेज टोटल कॉस्ट कितनी है यह यह नो तो दिस वस कॉंटिटी दिस वाज आवरेज रिवेंट लिए इस आवरेज टोटल कॉस्ट और मुझे बताओ क vista के क्यूं में एल्जू च्वा अगर कॉंटिटी क्यूं है एवरेज रिवेन्यू आर है आवरेज टोटल कोश्ट मैं मद्ब एवरेज रिवेंद्यू 7 है एवरेज टोटल कोज्ट एक है मुझे बदाओ ज्रूफिट कितना हो եा प्राइज टोटल कॉस्ट पॉइंट एड रॉट इए अर माइनस एटी सी क्या यह प्रॉफिट होगा है यह नहीं होगा इस प्रॉफिट पर यूनित वरी गुड़ दिस प्रॉफिट पर यूनित टोटल प्रॉफिट इस इन्टू कॉंटिटी यह पूरा का पूरा बॉक्स बन जाएगा ये बीच का बॉक्स यही तो रिफ्लेक्ट कर रहा ना यार माइनस एटी सी यह क्या रिफ्लेक्ट किया इस तरहum ांस-खै कि यह मेनस एटी सी और विट्ट कि ती आरिये बुक्री अर लबाई बन गया ना तो दिस पीस इस एकनॉमिक प्रॉफिट इसको लिखे पॉइंट नाइन एकनॉमिक प्रॉफिट यह क्या रहा है प्रॉफिट विल बी इक्वल तू प्रॉफिट पर उनिट मुल्टिप्लाइड बार कॉंटिटी नंबर उनिट्स प्रॉफिट पर उनिट के अवरेज रिवेन्यू माइनस अवरेज टोटल कॉस्ट इंटुक्यू अवरेज रिवेन्यू माइनस अवरेज टोटल कॉस्ट के पॉइंट सेवन माइनस पॉइंट एट येस नो और यह कॉंटिटी है तो इन्टु पॉइंट सिक्स यह पॉइंट के टांटर सेर्फ और सेर्फ आपको दिखाने के लिए ऐसा लिख दिया है आप से एक्जैम में कंप्यूटेशन वगेरा पूछेंगे बट यूशूड अंडर्स्टांड इट इस इस एकनामिक प्रॉफिट यह एकनामिक अच्छा अकाउंटिंग प्रॉफिट और इकनामिक प्रॉफिट की बीच में डिफरेंस बताओ कि अब इस नाम नहीं लिए थे एक दंदे ने कमाया दसलाव रूप कि समझ चलो और बात करते हैं मान लो दंदे का रिवेन्यों बीस लाग रुप है कि खर्चे हुए बारा लाख रुप रहे आट लाख रुप है दंदे को बचा है कि मुझे बात बताओ जिस बिजनेस की बात कर रहा हो इस बिजनेस में ओनर का जो मतब जो ऑफिस प्रमाइस हैं कि स्रीखनेस का बिजनेस में रेंट नाम से खर्चा आया होगा नहीं होगा नहीं होगा मान रहे हो है इस किनल सभनlight यह मेरी खुद की दुगान यहां बेठके वीश लाग ऑ시면 लाग की खरीद थी मेरी समानद खरीदा बीस लाग का बेचा आठ लाग बचा मान लोग इंप्लॉइ एंस यह वह सारा पर जोड़ दीए मैंने बारा लाए यह ढ़ती है कि उसका समान था दो लाग के उपर गट्चे ते बिजली पानी इंप्लॉइस सब जोड़ती है बारा का समान खड़िता है बीस का समान यसे जगा मेरे खुद की क्या रेंट काटा होगा क्या नहीं एक गर बbelt बनाई होंगी क्या रेंट काटा होगा क्या यह दूद मुझे घरिंट होगा है होगी पेमेंट हुई होगी मुझे बताओ क्या इंट्री होगी एक्सपेंसेज बढ़ गए और कैश कम हो गया जो क्योंकि कैश दिया होगा किसको यह जैब से निकाल के इसमें बहुत बढ़िया देंसा है आप मुटा बाई कहरें बहुत पैसा कमाया है कैसे आज दो करूर करे इस जैब से निकाल के इस यह नहीं हो रहा ना अकाउंटिंग के टम्स पे तो नहीं किया होगा ना खुद की सालरीया जोड़ी होगा नहीं अप प्राइवेट मतब अकर आप रिलाइंस ऐसी एंटरप्राइस आज लेंगे तो वहां पे सालरी स्काउंट होंगी क्यों वह ब रपता है एक प्राइवेटली मैनेग्ड बिजनेस में सालरी क्यों नहीं डाली जाती है क्या ही फरक पड़ रहा है अब मैं और मेरे पिता जी बैठके दंदा चला रहे हमने आठ लाग रुपे महीने के कमाएं वह बोल रहे हैं दो लाग मेरी सालरी एक लाग तेरी सालरी हम सारे नोट सो घरी आ रहे हैं कुछ भी बोलो किसी को कि अब इसी बिजनेस में मान लो हमने बोला फंड रेस करेंगे हमने 50% कंपनी बेच दी और 50% हमारे पास है अब हमने सैलरी नहीं निकाली तो क्या हुआ चार लाग दूसरे के पास चार लाग मेरे पास अब मुझे लग यह दो लाग रेंट दो लाग रुपे मेरा मेरी सालरी एक लाग रुपे बेटे की तीन लाग कटा ट्रू प्रॉट इस पांच लाग अब पांच लाग फिप्टी परसेंट तेरह 50% मेरा तो इन जनरल एक बिजनेस में अकाउंटिंग प्रॉफिट अगर मैं देखूंगा तो उसमें सिर्फ और सिर्फ जो ट्रू आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंसेज हुएं वही गिने जाते हैं चाहे एक्रुवल वेसिस पे चाहे एक्रुवल कैसे क्या फ़रक पड़ रहा है मानलो है जगा रेंट पर कि मैंने इस महीने का रेंट नहीं पर और अलगया अगर पगड़़ ऑगया तो देने तो हैं इस महीने नहीं लिए तो अगले महीने вместе अंदें वहनें नहीं गिना होगा तो छोनिना अकाउंटिंग प्रॉफिट दिख रहा वो दिखेर वा कि हां जी यह टोटल होगा कि यह टोटल इल्स आपने सांथ है लुए और भी बिजनसमैन ने अपने दंदे में दो करोड रुपे डाले क hourly उससे दंदा तो क्या उसने दो करोड का पेज माइनस किया हो क्理 ret और भी उसने अकांटिंग के टम्स में नहीं किया होगा लिकिन जब हो सोचे गा तो वो जढूšा जरूर तो दो लाक है साफ साल का चुबिस लाक तो ब्याद आना चीए था है और यहां यह बिजनेस भी तीस लाक ही दे रहा है तो छे लाक ही कमाएं एक तरीके से वह बिजनसमें सोचे जबूर लेकिन उसको देना थोड़ी है किसी को उसके जैब में तो तीस लाक आ हो रहे है एकनामिक प्रॉफिट कहने की बात अगर एक बिजनेस में महीने का 8 लाग और चनेरेट किया और उसने खुद की जगा का रेंट निकांट किये खुद के जो घर के लोग काम कर रहे हैं उनकी सैलरी नहीं कांट किये और जो खुद का पैसा लगा हुए धंदे में उस अच्छा उसके बाद सौरी एक और चीज बोल देता हूं चार फैक्टर्स अफ प्रोडक्शन थे लैंड को क्या मिल जाना चाहिए रेंट लेबर को क्या मिल जाना चाहिए सैलरी कैपिटल को क्या मिल लाना चाहिए इंट्रस्ट चौथा वैक्टर आपकी बुक्त बोलती है तो क्या होगा लॉंग टॉम्ट मिलेंगे लॉंग तो लॉग्टम में दूसरे लोग दुकान खोलते जाएंगे और प्रॉफिट को स्कुईज करते जाएंगे हाँ या ना प्रॉफिट कब तक स्कुईज होंगे जब तक जीरो ना हो जाए अब नॉर्वन प्रॉफिट्स ठीक है मुझे बताओं ये इस धंदे में ये जो आपके सामने जो बिजनेस दिख रहा है पॉइंट नॉम्बर 14 पे इस धंदे में दूसरे एंटर करेंगे या नहीं करेंगे क्यों क्यों कि नॉमें क्रॉफिट इसी एकोल हो जाए और यह कभी को लोगा जब यह वाला जो कर वह यह एजट जाए दिस तो मेरी ड्रॉइंग बड़ी गंदी है ना अर्वा जो लेफ्ट वाला ग्राफ है यह शो किया था भी आपको मैंने ऊपर है की थीकिन हो रहा है मार और मश्वा थो रहा है इस पॉईंट से क्यों मन हो जा रहा है इसी पॉईंट से वा इसकी cervin में हो जा रहा है यूँकि इस कॉंटिटिटी के लिए एवरेज टोटल कोस्ट कितनी है वो पता चल जा रही है और इसी कॉंटिटी के लिए एवरेज रिवेन्यू कितना है वो पता चल जा रहा है तो पी माइनस एटी सी इंटो क्यू येस नू इस पीस इस दी इकनॉमिक प्रॉफिट इन लॉंग तर्म वाट विल एपन इस विल स्क्विजड अप तो पी और एटी सी बराबर हो जाना चीए तो प्रैक्टिकली इस इस हाओ एटी सी शूद लॉक लाइक दिस इस आओ यही पी यही एटी सी देखना लॉंग तर्म में यही हो जाएगा एक्टी ठीक है पी डिमांड इस इक्वल तु प्राइस इक्वल सुरी यार और एटी सी बराबर है और यही आपका लॉंग तर्म का एक्विलिवरियम पॉइंट है आर भी गुट के लिस पॉइंट यह है शॉट रन यह है लॉंग रन जो शॉट रन वाली चीज़ है वो मैंने उपर भी ड्रॉ किया था आपके लिए इस रिदन इन और तो आपके लिए और भी यह दो शॉट रॉट रॉट रॉंग रॉट रॉट इस पॉट फिफीटीन इस पिए इस एक्वाल इन ल और पी इस इक्वाल तो ए और अगे इसका एफेक्ट क्या होगा एकनॉमिक प्रॉफिट इस निल इस ग्राफ मीचे बन गए होते हैं इस बात बता हो अ यह तो हो गया ऐना इज प्रॉफि टीकक कॉम्पोटिशन लांग समय रहा ऐए यह लुग अफिर्ट कॉम्पोटिशन आ Android 9 प्रॉफि कोंपोट। परफेक्ट कॉमपीशन हैं अब पॉफेक्ट कंपुटिशन के केस में क्या था इस प्राइस येस नो यही एर है यही एम रहे है यही एटी सी है एमसी कट तो कर रहा है पट पी इस एक्वल तो ए यहींग तो एम इस एक्वल तो एमर इस इक्वल तो एक्वल तो एक्वल तो एंसेड पॉंट अपरेटिशन हो रहे है उसमें भी होता डेमांड और सप्लाइगा इंट्रैक्शन ठीक है एक बार दुबारा बात कर रहा हूं यह discuss किया था last class में दुबारा बात कर रहा हूं सुनना आपने कुछ ऐसा पढ़ा था दिस इस ए वी सी दिस इस ए टी सी दिस इस एम सी यह दोनों पॉइंट्स क्या थे वन और टू वन को क्या बोलू हम है इन में से शेटडाउन पॉइंट काम था था हम तुसे पड़के आए नियुवसर में रिवाइस नहीं कि हमने नहीं नहीं प्रिदुल बताया रिकॉर्डिंग में पॉस्ट कर दे रहो क्या फाइनल किया फिर पॉइंट वन के है पॉइंट फॉइंट फॉइंट लूब आ ये चाट डावन इंशॉट रहें और लॉंग रन में लॉंग रन में अगर ब्रेक इवन पॉइंट की नीचे आ रहे तो भी ख्लोज कर दो तो इसके लिए मैं ये लिख सकता हूं कि वोट यू कॉल रन इंशॉट रन नहीं लिखना चाहा हूं और अप्शन में द्यान नहीं आ रहा हूं जो आइए प्रट्डावन इन लॉंग रन ये था ये बढ़ा हूँ है कलम ने एम सी एम आर सॉरी एम सी एटीजिए और ये रिलेशन्शिप हमने कल पड़ा हुआ था लास्ट क्लास में अगर मैं पर्फेक्ट कॉंपटीशन सिनारियो को यहां पर लिख्या हूं इस नथिंग बट यही तो यहां में ट्रॉट किया था ना मैंने तो सेम तिंग वस ड्रॉन और है इसमें अगर मैं यहां यहां इसका इस तरीके से आता ऑप्रेट किस लेवल पर करते हैं जहां पे यह ? इंट्राक्ट हो रहे हो इस पॉइंड पे एवरेज रिवेन्यू क्या यह इस पॉइंट पहे एवरेज कॉस्ट कितनी है यह यह यहज़ कॉस्ट कि यह फ्रोटल कॉस्ट यह सूट अम य तो यह दोनों के दोनों वैसे इंट्राक्ट करने लगेंगे जैसे यहां बना है इज़्जद से साफ सुतुरा कि के न है तो यह तो पढ़ा है यह तो पढ़ा है इस पुंज ही अि यह तो पढ़ाना ही नहीं थे तो मैं मान रहा है तो समझ आ गया गया में कूल मिलाके शॉटßeर में नमें स्रेंगे ौण से लॉंगहरं कि aowel यह सुनों लॉंगहरं में सब बराबर क्याए ना अब आब और वहां भी और कुसेर से डेटर्मिन होगा प्लेन रूल्स हमने क्या पड़े कॉंटिटी किस पॉइंट पर डिटर्मेन होगी जब यहां तक रिवेन्य और कॉस बराबर नहीं होता तब तक कि बंदा और प्रोडियूस करा जाएगा इसका लॉजिक समझ चुके हम क्लास में डिस्कस हो गया कि जब तक और स्कोप देख घया लोग बोले हैं और बना लिए कुछ तो आई रहा किब तक बनाते रहें जिए अब कुछ नहीं है बचे हो आज किसी मोबाईल फॉन वाले को बोलो एक और दुकान को कैरे कुछ नहीं बचे रहा है यह आप टीर्या और मतलब अब और धुकान खोलने की कुछ बंद हो बात बताओ कि यह भी कैसे डिटर्मेंन होता होगा कि हाँ अब इसके आगे कुछ नहीं बचा अब बुल रहा हूं मार्केट में बहुत सारे प्लेयर्स है इस लिए अग्जिट बेरियर्स पढ़के नहीं लोग इस लिए आसे बड़ा था ना इस फिर दूसरा खोल नहीं सकता इस शेयर में से मुबाइल फून की मेरी दुकान हो सकती है अगर दूसरे भी वह सेम धंदे में एंटर कर सकते हैं इस जो लोग उसको परदाश नहीं कर पारें दो हो देखके लग रहा है सदार जी बहुत पैसे कमारे हम ने भी काम से दूसरे दंदे में आ जाएंगे ऐसे वह गुच्टे जाएंगे मेरे प्रॉफिट स्क्वीज आउट होते जाएंगे देर विल बीए पॉइंट जिसके आगे मेरे पास कुछ थास बचा नहीं यह दिए प्रिया आँजस्ट में नॉर्मल प्रॉफिट साउट विट नॉट एवर्ट वॉट नौन तो वाट विल पीपल कीव दूइंग दूइंट रिए अपन यह जो एपन नॉर्मल प्रॉफिट सो रहे थे अब वो किसमें चैंज जो जाएंगे अब नॉर्मल लॉसेज में है उतनली जल्दी उसकी दुकान खुलती है और उतनी जल्दी बंदो की हम से कितने लोग मन में कभी अक बार तो आया क्या खुद का कीट्री के का उट्रेट को ही को ढूट का पीजा स्टोर रुबाएं खुट का एक लाउंज होना चीए नहीं और अ कभी नहीं आ है अगर एक सिंगल कीड़ा नहीं आपके बदन में एक रॉस थ्री एर्स इन माई कॉलेश गॉर्ट ग्रेस तोरिंग ऑसम मार्स वह सब्सक्राइब राइंक वन एवरी सेमें एवरी इंटर्नल एग्जैम्स एवरी फाइनल एग्जैम्स और पीपल अरांड में फिलिंग फॉर सी सब्सक्राइब और सब्सक्राइब अपने अपने कॉलेश के जस्ट बाहर जिस चोले बट्रे वाले को देखता था जिस बंटे वाले को यह चाप रहा है इसलिए तो इसका दंदा बढ़िया है और दोसों फॉस्टिल गोट्रेश के नौर्थ केम्टस युद वहर्ड फॉट्व फॉट्व प्लेस अमेरेंडा के बाहर रहा है और आस पास में और चार को लिजए क्या होगा है सारे में जाके बैट रहेंगे ना लाग फॉर्स्ट त्री मन्स इंट फिकर आउट सारे के सारे मोलते ते टॉम पे जारे मुझे इसको इतना भी नहीं पता का देखो एंडेंगे वें और आइड माय ग्रोप थोड़ी बहुत दोस्ती आ रहे ही सबनेंगा टॉम पे चाहिए है क्या टॉम यह तो बता मैं कि मिलती है मैं बस नहीं पहुंचा मुझे रहा कुछ बहुत हाइड दो कि मैगी ली तो वही आधी बॉइल करके देता ऐसे बस यह से तो मेरी माना थे मुझे भी बड़ी अबतानी का गया सब्जी अडालती अवचारी मैनत करते कि इतनी वाई यह चीज उन्हें तो था इतना चल रहा है कि दो पॉइंट इस दाट डिरा नो एंट्री एंग्जिट बेरिंश निवर में प्रक रोड़ निवर ऐसे बहुत सारी रिट्री उपन होती जाएंगी और जिस रेट से उपन हो लिए उसके डबल रेट से एकजिट होती जाएंगी तो एक बार को मान लो यह जो पूरा का पूरा मैंने ग्राफ बनाया था इसको आपोजिट कर देता हूं यहां पर यहां पर एकनॉमिक इस एवरेज रिवेज्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् लॉंग रन में क्या होगा फर दंदा छोड़ देंगे वाला लॉंग रेंग रॉन इस अर्ल एक जट और लॉंग रॉन में क्या होगा लॉंग रॉन फिर यही पोजिशन आ जाएगी तो चाहे यहां पर प्रॉफिट्स थे और यहां पर लॉसे थे एट दिए अप लॉट सब्सक्राइब नीचे में लाइन जैसे आप नीचे उसके चेक करोगे आपको कॉंटिटी नजर अधे उस कॉंटिटी पे के इस अधे रिएगर हैं और अभरे ज़से हैं तो वह एकनॉमिक प्रॉफित एकनॉमिक लॉसे हो जाएंगे लॉंग रन में सारे के सारे बराबर वने वाई कोई एकनोमेक प्रॉफिल्ट नहीं को एकनोमेक लॉस्ट हाँ या ना अब फरक क्या आएगा उसकी बात कर रहा हूं यह पढ़ाना चाहरा था स्टेप वन पे लिए फरक क्या आएगा वो देखो मुझे बात बताओ पॉफेक्ट कॉंपुटिशन वर्सिस मुनापलिस्टिक कॉंपुटिशन किस केस में प्राइज़ ज्यादा होंगी क्योंकि कुछ प्रोड़क्ट डिफरेंसेशन तो है यह मेरे टूथपेस में नमक है ज्यादा होगा ना नमक का पैसा जोड़े गाना लाग फॉग ज्यादा चलता है तो जोड़ेगा वह उसका पैसा लॉंग स्टोरी शॉट कि एवरी प्लेयर इस डूइंग देर ओन बिट ऑफ मार्केटिंग जिसका मार्केटिंग कैंपेंग हिट होगा वह कुछ उसके लिए प्रीमियम चार्ज करना चाहेगा थी कहें ना या फिर थोड़ा थोड़ा प्रोड़क्ट डिफरेंसेशन भी रहेगा वो एक्स्ट्रा जो थोड़ा सा प्रोड़क्ट डिफरेंसेशन है उसकी वज़े से दे विल भी सम्ट्राइस चेंजेश एस वे डव वर्सेज लाइव बॉय है चेंज है न कुछ दोनों है सेम कैटेगरी में दोनों हैं भी सब्स्टिटूट्स बट समवन वो यूजस डव विल नॉटीुस अलाइव युलाइव इस चेह बोलत पागल बना रहें आप चाहिए लाइब गदर करें तो चाहिए रव गड़ल युटूत पंपनी पैसे बनता है उनको पता है यह पीजी में रह रहे हैं लोग इनके लाइब बना यह मोटी पार्टी है इनके लिए दवर बना जिनका प्रोडक्ट में भी स्लाइड डिफरेंसेज है उस केस में प्राइजेज विल बी वाट जैक्ट डप स्लाइटली मोर कॉंटिटी विल बीवाट लिट्ल लेस क्योंकि परफेक्ट कॉंपटिशन में जतना ही बेच लो तो प्राइसे थोड़े से ज्यादा और थोड़ी सी कम यहां तके क्लारिटी है अपने दो वह मैं यहां पर शो नहीं कर सकता मतलब आई केंशो बड़ाय केंट प्राइस जाद प्राइस और कॉंटिटी पी और क्यों है जबकि मोनोपलिस्टिक कॉंपटिशन में प्राइस बढ़ जाएगा और क्यों कम हो जाएगा class. The rule remains the is just that at the end of the day, in case of monop IT seems to competition. The prices will be slightly importer quantity will be slightly less quantity not being at the level at which it can B is this YE इन efficient scenario, yeah, an inefficient scenario. It's slight inefficiency built in war in a system algorithm और जितना जितना ट्वर्ड्स मोनापिली बढ़ते चाहोगी वहाँ पर क्या होता जाएगा उतना जादा प्राइस बढ़ती जाएगी उतना जादा कॉंट्रीटी घटती जाएगी प्राइस सबसे कम कहा होगी परफेक्ट कॉंप्पूटिशन प्राइस सबसे ज़्याद कहा होगी मुनापिली में कॉंटिटी सबसे ज़्यादा कहा है तो गवर्मेंट क्या चाहिए इनेफिशेंसी हो या नहीं नहीं हो क्यों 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 क्या गिंद्री जीडीपी और जीडीपी क्या है बताओ यह तो पड़किया है सारे के सारे से 11 से 12 से एक साल में सम टोटल आफ ओल कॉंटिटी प्रोडियूस्ट तो वो क्या चाह रहे हैं प्रोडक्शन हाइस्ट हो लेकिन मुनापली रहे प्रोडक्शन हाइस्ट होगा निए इसलिए गवर्मेंट को क्या पसंद आएगा इसलिए गवर्मेंट को क्या पसंद आएगा गवर्मेंट को पसंद आएगा किसी भी डोमेन में ज्यादा से ज्यादा कॉंपेटिशन होना चाहिए मुनापली नहीं होनी चाहिए गवर्मेंट विल अल्वेस प्रिफर मोर कॉंपेटिशन इन दे मार्केट वर्स लेसर कॉंपेटिशन वह मैंने अब दो मिनिट डाइग्रेस कर रहा हूं टॉपिक से बाट रिलेट कर पाव गया बात हम अब इस लोगर कोंपेटिशन कमिशन या देश दिस बॉड़ी कोंपेटिशन कमिशन और इंडिया सीसी अई अगे रहा है क्या बोलते हैं क्या मेक शूर क्या करते हैं जैसे अभी आट इस पॉइंट आफ टाइम मैं आपको लाइव वो बोल रहा हूं जब कोई मर्जर एंड एक्विजिशन होगा न तो सी सी आई से फर्मिशन लेनी पढ़ते हैं आप इस पॉइंट आफ टाइम मान लो कि एटल सेज आम डेडी टो एक्वाइर रिलाइंस जीओ तो वह गवर्मेंट अप्रूब करेगी तभी होगा यह ऐसे नहीं हो रहा कि रिलाइंस जो है जो एटल है वो रिलाइंस यह खरीद लेगी क्यों को कॉपटिशन विकास वाट विलाइपन इस यह वह गया वह गया पापा पिमार वह एनी गॉट्डैम से एट देंट प्राइज और इंग्री जो खांड नहीं काल्डू मैं आके लाओ चाहिए कि नहीं चीए नहीं निकल वाग देस इस वाट विलापन इन लॉंक्ट तर्म इन फाट हमारी कंट्री में CCI and I should not probably say it is less stringent but how many of us know of this browser called net escape internet explorer पाता है इन्टरनेट इस बच्पन की आदे विल रूंक अभी है आट-दस साथ हुए इस बिफोर इंटरनेट एक्स्पोरर विकेम दी ब्राउजर फोर दी वर्ल्ट दे वस एन एक्स्प्लोरर कॉल नेट एसके निटी सी अपी एक इंडियन इंवल्ट था उसनल आइक कांट रूंबर इस दिस ब्राउजर अच्छा अच्छा दंदा चराते तो अपने जैसे प पाउजर इंस्टॉल करिए माइक्रोसॉफ्ट पे इंस्टॉल हो जाता था दंदाचाली क्या था बिल गेट्स की नजर पढ़ गए पढ़नी क्यों नहीं थी उसी का सिस्टम था उसी की दुनिया है चल तो सारा कुछ विंडोस पर रहे ना स्वाद में बूला है काम करो ना यह जिस भी भाव का दे रहे वो क्यों लेना है मैं फ्री का दे रहा हूं यह तो भी यह तो तुम क्योंकि वह प्रोइबिटिव काम कर लो ना यूँ आ डिस्ट्रॉइंग कंपिनी गवर्मेंट क्या बोल रहे तुम भी मैनुफेक्ट्टर गरो दूसरे को भी करने दू इस इस गाइस डूंधिंग इस प्रोइबिटेव तेरा दंदा बंदो ना चाहिए क्यों मैं जीरो पर दील करूंगा आई विल नॉट चार्ज ए सिंगल पहनी आई विल यूज माई पोजिशनिंग इन दे मार्केट तो मेक शॉर्ट एंप प्रोइबिटेव अगेंस्ट यू इस पहले सुन्दर पिचाई से पूछ रहे थे यहां यहां यह जवाब दो जवाब दो क्यों फेस्बॉक सेमिलर तिंग्स क्यों प्रोइबिटेव है एक चीज को प्रमॉट करेंगे दूसरी चीज इसको दबाना चाहते हैं दबा सकते यहाव सच अ स्ट्रॉंग सेंस ऑफ दे अगर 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 हम शॉट रं में डील करेंगे एकनों का डेल्टा एकनोमिक प्रोफिट अब लीग एकनोमिक लॉस नहीं करेंगी ठ्यार एकनोमिक प्रोफिट अपलीक इगनाओं स्वगाया नहीं होगा नहीं अगर क्नक क्लेट तो कंपनी जएंटर कर हेंगी ओन प्लर्ण कम्पनी बेंटर इन्पूश। सम्पनीस में एकसित बिसन्स लोंग रन में लॉपने देट विनन एकनाविक प्रॉफिट नौह नॉम्रएक प्रॉफिट मीनिक वट एअर फिल दी इक्विल टु इतिस इन लॉग रं। कि अगर पफेक्ट कॉंपटिशन और मनोपलिस्टिक कॉंपटिशन की बात करें दोनों में डेसिजन मेटिंग रूल सेम थे मैं एग्जैक्ट सेम मैंने वन टू-3456 उपर लिखे थे मैं सब्सक्राइब नीचे धिक्ट यहां भी हो जाएगा नंबरिंग यहां पूरी उपर से नीचे कॉपी कर लीज़े सब कूछ सेम रहेगा यहां भी देखिए क्या हो रहें एमर और एमसी जहां पर कट कर रहे हैं एम आर एंड एम सी वेल दी एम आज यहां पर एम आर एम सी कट कर रहे हैं इस पॉइंट पर क्यूट डिटर्मिन और एसको पॉइंट सिक्स बोला नहीं यह पॉइंट इट इनके बीच का यह पॉइंट हो गया नाई एकनॉमिक प्रॉफिल लॉंग रन में क्या होगा यह भूल्स तो सेम थे बस फरक क्या आएगा मोनोपलिस्टिक कॉंपेटिशन और परफेक्ट कॉंपेटिशन में जो प्राइस है वो इसकी लेसर है जो कॉंटिटी है वो इसकी मोर है तो यह क्या हो गया यह हो गया लेस एफीशियेट आगे चलिक इसके कुछ नाम आम आने प्राइब नुटिक मोट वाइड नेक्स टॉपिक करते हैं एकॉनमी इसके लिए पिछले उसमें टॉपिक में आगे नरेटिव में बट ग्राफ वाइज आपकी बुक में एक स्पेसिफिक डिसक्शन किया वो डिसक्स कर लें आपका जो अवरेज टोटल कॉस्ट कर वेट इस पॉइंट नुमबर वन मान के चाहिए लेट उसमें आप कहां पर ऑपरेट करना चाहोगे इस पॉइंट इसमें आप किस पॉइंट पर पर ऑपरेट करना चाहोगे जहां पर यह मिनिममम आ रहा रहा है कि इसके लोएस पॉइंट पर ऑपरेट करना चाहोगे अगर मैं शॉट रंड की बात करूएं मान लो मैंने एक पीजा का स्टोर ओपन किया लास्ट क्लास में यह एक्जामपल यह थाना पीजा स्टोर ओपन किया मुझे अगर अपना कॉंटिटी इंक्रीज करना है तो मैं क्या कर सकता हूँ शॉट रन इंप्लॉईज हैर कर सकता हूं करें अब देखना यह कॉंटिटी है यह प्राइज है अगर मैं लॉंग रन में और स्टोर उपन कर सकता हूं तो क्यों कर रहा हम कॉंटिटी इंक्रीज करने के लिए तो एक बात पक्किए मुझे इस साइड मूव करना है हाँ या ना सब्सक्राइब हमाएं मैं कॉस्ट कव लुकलाराइक लैसे एक स्टोर का दारा टूसरे स्टोर का नाइबया थैक्ना हुतest की आ मिए अगर नों कॉंटिटी इंक्रेज करें है का अग्री इंक्रीज हो चुकी है का इस एकट करेंगं कि इन फैक्ट ये भी गलत नहीं होगा कि अगर मैं पूलों कॉस्ट का थोड़ा सा नीचे आ जाए तो अभी के लिए जब आप वहां के लिए सॉसेज बाइब करते हैं चीज के प्रोड़क्ट्स बाइब करते हैं तो आप होलसेलर से ले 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 तो या मंडी जाके ले लिया है जैसे पर जैसे आपके दो तीन स्टोर्स हो गए तो आपको पता है आपको कंजम्शन खपत अच्छी कासी तो कट डाउन यूर कोस्ट बाइब मूविंग तू मोर एफिशेंट सोर्सेज मीनिंग आप होलसेलर के पास जाएंगे डॉमिनोस होलसेलर से लेता हुआ नहीं क थोड़ी जाएंगे भाग के कोल्टिंग के लिए नहीं के यहीं बैठके भीएंगे तो बढ़ा देया प्राइस बढ़ा दे कैंस्की तो प्रैक्टिकली मैं बोलना चाहरा हूं कि अगर इनका शॉट रंग का कव देखूंगा तो वह यहां से थोड़ा नीचे आ जाएगा वाट इस है तो वह शॉट रंवाला का लेकिन उसमें थोड़ी सी इकनोविज ऑफ स्केल के किन कर वी एंब टू ऑप्टिमाइज दी कॉस्ट कि विकॉस अफ देंक्रीजिंग कॉंटिटी यह स्नो कि यह कुछ पॉइंट्स तक के जाएंगे जैसे 102 है्ट नीचे ही आते जाएंगे जैसे एक सा 2 इसे 23 234 यह नीचे ही आते जाएगे धे यह इंद सेप्र आप भी रहेगा कुल मिला के वाट आम ट्राइंग टू से सम्थिंग आपकी बुक में ऐसे ऐसे शॉट रन के कव बनाए होते हैं और इसका दिन के मिनम को जोड़के लॉंग रन के कव बनाए होते हैं पॉइड दो आपको बॉक्स से शोगर दो मैं एक अटन ओवर ओर लेवल वाट विल एपन इस दाट अगर आप लॉंग रण में भी देखो गी तो कंपनी कहां अपरेट करना चाहिए कि कंपनी में इस्टिल वांट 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 आपे इस सेंव लेवल दे मिनिमम लेवल ले हैं एक लॉड देखर बैक प्रशन अप्रदिशन इस पॉर आप इस काने मिस आप से अड़ आप इस पॉइंट वांट करना चाहिए थीग है जी अर्भी गुट तिल इस पॉइंट एक बार दू रीट दो टेक्स्ट इन दीज रिफ्रेस्टर मॉड्यूल सों पूछ नहीं करते हैं वा आपको रीजिन्स देते हैं वो थे इसकानुमीस भडेसल्ट थो इसकानुमी भाप शकीर अनुद्ट इस पॉनमी दोफ चल में रिजल्ट आप्या जेज तो इन इस इंपरेशंगे अप्रीजिए अधर लॉक्राशी हम लीज रिजस्ट प्रॉप्लम विट मोटिवेटिंग वर्क फॉर्स बारियर्सु अवरियर्स्ट विट्विशन देस्ट गर्ट रोट्ट है थी यह तॉर्ट ये शौट रण एवरेश टोट रोस्ट कर्वे और ये सब्यम पॉइंट को जोड़के ये लॉग रन एवराइश टोटीं ब्सक्रेश इतिक लुग मेर्ष टोटो न का बना डिए एज़ लॉंग रन ऐवरेश टोटील कोस्ट का बना कैसे हैं शौट रन के मिनिम्मम इसका मिनिमम सबके मिनिमम पॉइंट करना चाहोगी आप आपने जब पहला स्टोर खोला तो आप अपनी कॉंटिटी इंक्रीज करके यहां तक के लेके गए उसके आथ कॉस बढ़ने लगे वह वापस कट्डाउन करके इसी पॉइंट पर लेकिया है यह सेकेंड स्टोर खोला सेम तिंकिंग थर्ड स्टोर खोला सेम तिंगी तो लॉंग रन में क्या हो रहा है यह सारे के सारे मिनिमम पॉइंट्स को जोड जोड के आपने लॉंग रन आइवरेश टोटल कॉस्ट को बना दी सरी आपका जुड़ा हुआ नहीं होगा मेरे से ठीक है इस नहीं आता है मेर अच्छा अपने पास तो यह भी जाद हुए हम क्यों ऐसा बोल रहा है अब देख रहा है जुड़ा हूँ है कि देश्टेट माइंड आप अगर यहां पर नोट्स के लिए लिखना चाहते हैं तो लिख लीजए अगर आप Q1 पे अपर कर रहे हूं Q1 Q2 Q3, if you are operating at Q1 if operating at if a firm is operating at Q1 motivation is to shift motivation is to increase production benefit from economies of scale अगर इंक्रीज करकर के Q3 पे ले गए तो motivation is to cutback production क्यों सेव प्रॉंट इस एकॉनमी इस ओफ स्केल कि यूटू इस दी ऑप्टिमल लेवल इसके बाद क्या होगा यह क्यूफोर यह क्यूफाइव यह क्यूफाइव यह क्यूफिक्स इसी तरीके से क्यूफिक्स अप्टिमल लेवल हो जाएगा फिर क्यूफिक्स यह सब को जोड़ देंगे तो कि लॉंग रन एवरेश टोटल कॉस्ट कर बन जाएगा सरक एसे नोट लिखता हूं आपको भी ऐसे लिखने चीए पुरी कहानी लिख लिख के दिक्कत जागा आपको तो ऑडर समझाना चीए ना कि हां ऐसे ऐसे डिसकस हुआ था क्यूफिक्स यह सारे के सारे मिला के क्या बन जाएंगे लॉंग रन आवरेश टोटल कोस्ट कर तीक है यह पूर्शन एकॉनमी इस बीच का कॉंस्टेंट रिटर्न तु स्केल भी आ रहा था वह नहीं लिखा नहीं अलिक दो फॉन्स्टेंट एकॉनमी जाफ स्केल डिस एकॉनमी जाफ स्केल और यह राप इस वीड क्लासिक इग्जैंपल्स बहुत पहले तीन सार्ट छे वीडियो पहले लास्ट बात की थी क्लासिक इग्जैंपल्स आप टेलीकॉम सेक्टर बोला उबर जैसे सेक्टर पॉलिगोपली इस वाट केस मदब अगर आप पॉफेक्ट कॉंपटिशन से टूर्ड्स मुनॉपली जा रहे तो दा नंबर ऑफ मैनुफाक्ट्टर और नंबर ऑफ सर्वेस प्रोवाइडर्स आर इंक्रीजिंग और डिक्री मुनॉपली में जाके अल्मूस्ट दो बच जाएंगे एक बच जाएगा मतब अगर मैं पंडमेंटी ठीक बोलो तो सर्वेक बच जाएगा अलिगा पली में जेरी बी लेसर नंबर ऑफ सेलर्स इन कंपरिजिंटु मॉन पर्फेक्ट कंपटिशन करेक्ट पोलिगोपली का एक स्पेशल केसे विच इस कालड़ डूपली अगर मैं यहां पर आके बोलूं की रिलाइंस वर्सेस जीए वर्सेस इर्ट इस अग्जैंपल ऑफ इन लिगापली तरो तीसरा वोड़ाफोन आइडिया भी है नहीं है वो भी पता नहीं चल रहा है तीके अगर मान भी लो तो चलो तीन प्लेयर पूरे मार्केट में विच वाथा तो नहीं है अब है क्या अपनी क्लास भी एम टीनल इसका नहीं नहीं लिख लेंगे इस वांट तो अडर फूड तुड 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 आप्शि अवेलिबल एनीमूर ओंडी सी अब आने लग गया इफ यू वांट तो लेट से प्लाइबाक तो यह वोम वी और टेक्सी कैब यह सब तो क्या ओप्शन अवेलिबल है अब वह आने लग यह तीसरा ब्लू स्मार्ट तो यह दो है वह जो भी हो कुछ भी कर ले हो जो चालू हो रहे हैं कि बंदो ने पता भी नहीं चल रहे हैं ले जस्ट इस टू आप्शन अवेलिबल ऑल दीज़ कि इनकी प्राइजिंग पाँवर जनरली ज्यादा उगी जनरली ज्यादा होगी लेकिन दो प्रेयर्ट होने से देखना क्या है एफेक्ट आ रहे है फरक और प्रिट्रेंट आपस में बात कर ले जाएं कि ओके बॉस लेट उस नॉट रिडिवे प्राइज और लेट उस नॉट अफर स्कीम्स और डिसकाउंट तो क्या इन लोग का मार्केट शेर लॉंग टर्म में बढ़ेगा गा नहीं बढ़ेगा प्रिट्रेंट की बात करेंगे तो उसके सिवा भी और चालिस अवेलिबल होंगे विचार वेरी डिसेंट साइज प्लियों क्लोज अब दंद कांथी और फलान दिंकान पांचों सिमिलर्ली हम सिमिलर्ली अगर आप इसी टाइप के FMCG में किसी भी स्पेस की बात करें तो यू विल फाइंड दाट देर आर नोट जस्ट्व थ्री मदब अधिस पॉंट अफ टाइम अगर आप स्वीगी और जमार्टो को कवर कर लो और अगर आप अनलाइन फूट दिलिवरी अप्स की बात करो तो शायद यह दोनों मिलके 80% मार्केट कॉर्णर कर लेंगे में परिमोर मैं कम बोल रहो बट यहीं अगर आप दो कोई इस तेक एनी टू प्रोडट्स इन एफम्सीजी सेक्टर यह वोट प्रभी चंसीटूट टूट टूट परशेंट टूट टूट परशेंट टूट बच गया इन अफ्यू टॉक आप लेट से डिओडरेंट स्पेस तो इसमें मार्केट लीडर करके शेर पच्छेस परसेंट बीस परसेंट सेकंड प्लेयर का क्या शेर होगा दस फंदरा परसेंट तो दो मिलके 30% ही तो है अगर आप डियोडरेंट अगर आप किसी भी शॉप में पता नहीं कितने डियोडरेंट पड़ है यह लिटरली तो मैनी सेलर्स पर एनीवर्ड रूस्ट मार्केट और पर देम तो कॉल्यू डॉर्ट डिसकस कि भाई प्राइज नहीं रिदूस्ट करें यहां पे इस इस स्पेशल केश हुआ है बिकॉस यह पोटेंशली इस पोटे मैं खुद का टेलिकॉम कंपनी बना तर्ट करना चाहता हुआ तर्ट वापस टार्ट करें टार्ट टेली सर्विसें वापस लांच करेंगे तो करी सकते ने वाद इसमार्केट इस कोस्ट प्रोइबिटिव यह आपकी बुक्स में नहीं लिखा वर्ट मैं बोल रहा हूं अब नाचुरल बैरियर मदब आसस्थ देरागों बैरियर स्वेंट्री बट इकॉनमी लॉफ स्केल अफ लुए प्लेयर्स एग्सिस्टिंग इन अपकेश्ट वाला जो ले इसमें कितने लोग रहे गए टाटा एल्टेश जीओ और कौन है अब यह जैसे यह थीन प्लेयर्स को हटा हो गया उसके बाद सारे के सारे छोटे छोटे डीजनल प्लेयर साथ यूट फाइं देन इस बैट इन नॉर्थ इंडिया यूँट फाइंड इस प्लेयर्स इन वाट यूगल साउथ इंडिया और इस्टन पार्ट वार्गर्ट्री आपको पंजाब में कुछ स्पेसिफिक ऐसे प्लेयर्स दिखते हैं जो इस साइड नहीं वह आपको पंजाब में स्ट्रीम चीज़ें बहुत जादा शो करेंगी सिमिलरली उसमें बटे हुए बट अगर आप ओवरॉल मार्केट बोलोगे तो तीन-चार प्लेयर्स डॉमिनेंट हुए यह चीज़ आप मोनॉपलिस्टिक कॉंपटिशन वालों के लिए नहीं कह सकते हैं ओलिगोपली इ इसमें एसल देरा नो बैरियर्स टुएंट्री बट सबने मार्केट में इतना स्ट्रॉंग पर्सेंटेज कॉर्णर किया हुए कि नहीं प्लेयर के लिए घुसना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट रहे गए ठीक है यहां पर जो अभी तक कि आप स्टड़ी पड़के आए थे सब्सक्राइब आपको बोलने लाइक नहीं बनाया जा सकता हुए प्राइज आर्मर सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेगा वहां पर क्यों डिफाइन होगा यार इस तरीके से आएगा फॉलांडियम्कान एकनामिक प्रॉफिट जीरो इकनामिक प्रॉफिट यह पूरा का पूरा स्टैंडर्ड आप बोल सकते हो इसमें कहीं कुछ भी इस इंवर्ट नहीं है ओलिगोपली इस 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 मार्ट इस मॉडल पर इस फर्म स्ट्रॉक्चर इस मार्केट स्ट्रॉक्चर पर आते ही एक छोडी सी प्रॉब्लम यह आ जाती है दाट देर आ लॉट ओफ इंग्स गोईंग उन तो आपके पास एक रेडी आंसर नहीं है जब एक रेडी आंसर नहीं है कि हाँ इस दरूल फाइनल रिजर्ट ऐसा रहेगा वहां पर सी एफ़ें सीट्टूट मॉडल से इंट्रडूश तरने लग जाता है बुलता है बॉडल यह क पूछेगा तो कैसे पूछेगा नमबर ऑफ सेलर्स बताओ इन कंपरिजिन टू पर्फेक्ट कॉंपेटिशन मोर लेस सेम नॉन डिटर्मेंट ऐसा बोलेगा नहीं तो हड़ चीज के लिए बताएगा इस मॉडल के अपार्डिंग बताओ क्या है आज वी गूट इसमें जो इन भूट केंग डिमांड मोटल सुन्न तंके अचशन मोड़ ए उट सेज एधरी स्ट्राइट फोड लाइं इस सम्थिंस तेंग फिल अस तो इस कि मांड लिजे मार्केट में दोप्लीयर्स मार्केंट में सिर्फ प्लार्स है प्लेट प्लार्स इन नाट मैंने आप लोगों की लिए लिखा था कि यह प्राइस डिपेंडेंसी वाले मॉडल सुनना अगर मार्केट में किसी चीज में सिर्फ और सिर्फ चार प्लेयर है मान लीजे पुराना वाला टाइम लेते हैं आ रहे हैं घुसना चाह रहा है यह न्यू एंट्रेंट है जो इंकम्बेंट एंट्रेंस है कि एटल का अच्छा मार्केट है वोड़ा फोन का ठीक ठाक मार्केट है आइडिया की बैंट बजी पड़ी है बट चलो कोई यह तीन प्लेयर्स थे कि फॉर्थ प्लेयर वांट्स टो एंटर इंट्ट दो मार्केट एक ब्रीफ पीरेट ले तो चारों प्लेयर भी रहे होंगे इन लोगों का प्राइस सेटिंग मेकानिजम किस साथ से रहता है देखना हो मालो अभीकले सबका रेट है डाइस और पर महीना अगर जीयों ने उठाके अपना रेट कर दिया एक सो पचातर पर महीना तो यह तीन को क्या करना पड़ेगा राइस रिद्यूस करना पड़ेग तो अगर प्राइस ड्रॉप हो रहा है इफ पी रिड्यूसेज दें फॉलो दॉसूट केस नंबर टू एयर्टल ने प्राइस जाइसों से बढ़ाके तीन सो पच्छेस रुपर कर दिया यह तीनों क्या करेंगे नहीं बढ़ाएंगे नहीं बढ़ाएंगे किन खил सब्सक्राइइस का यह उस समय के मेकैंश मार्मूस 35 परसेंट के पास थी परॉट कि बढ़ान दो कि सब्सक्राइग 6 जब धीरे-धीरे मार्केट सेटल डाउन हुई तो दा न्यू रिजल्ट वस्ट्वेंटी फाइव यह लेट से ट्वेंटी ट्वेंटी एट इस टू कंबाइंड ऐसा कभी भी नहीं होता है इस पॉइंट अफ टाइम चलो चलो एक बार को मान लेते हैं कि थर्टी थर्टी फाइव सिक्स्टी फाइव हो गया इसके पास if i don't increase the price तो बहुत सारे कस्टम तो इसके लिए शर्ट वार देंगे तो अगयर प्राइस द्रॉप ओ रहा है तो थो और सुट गर प्राइस इंक्रीज हो रहा है तो दू नौट वॉल्ट तो हां या ना कि यह कि यह रहे बाट है है कि टेलास्टिक यह सही बात है फिर क्या होगा दो बार पूछने उद्द्दिक मैंस्टिक तब है यहां पर आप क्या बोल रहे है एक कितना भी रख लो कॉंटिटिटी सेम यह क्या है ये वाला लास्टिक डिमांड जो इसके बीच के मेकैनिजम लेते इफ आइए पिए इन दोनों में से कौन सा जादा इलास्टिक है वन एलास्टिक वाले में क्या कि मतलब मुझे इलास्टिक डिमांड करो का समझाओ क्या हुव अगर प्राइस डिक्रीज कर रहा हूँ तो कॉंटरी वो तो लॉट्eze करने से impact increases को यह बात तो आपको कॉंटरी मेनि बता देता यह तो दोनों में एलाइक इपक्रीस प्राइस ago की कॉंटरी मांदर इंक्रीज़ें मुझे कॉंटम ऑफ इंक्रीज बता है केस वट में चलो कि मैंने महनों लोग प्राइस डिक्रीस यहां से यहां वन यूडिट एक सेकेंड रुको, मुझे इक चीज बता हूँ, मुझे एकजैंपल्स देना, मुझे एकजैंपल्स दो जादा साथ यह सब्सक्राइब करने लास्टिक है दो कि जो नेसिशिटीज होंगी वो इन इन एक गोंगी जो नेसिशिटीज होंगी मतलब नैसिटीज इन दर सेंज मेडिसेंस इस इस इन इनलास्टिक इस आर इन इलास्टिक मुझे इन में से बताओ कौन सा जाद है इन इलास्टिक पॉइंट टू इस मोर इन इलास्टिक येस जो एंड कर वन इस एलास्टिक वन में पुरानी और डिट्राइट अब देख लेते हैं अल्रेडी ग्राफ देखना इस पीस इसमें ग्रीन कलर का डिमांड तर दिख रहा है और एक रेड़ कलर का डिमांड तर देख लेक्ट कि रेड़ डिमांड कविश्ट एलास्टिक और इनलास्टिक वाला इस लेसे लास्टिक अब देखना प्रैक्टिकली बोलना कि चाहरा हूं अगर प्राइस रिडिउस करो अगर प्राइज रेडीवज करूं मतलब अगर प्राइज नीचे लेके आउ में यह ड्राप दव प्राइस के और मैं अभी डिर टू वाले कर्व की बात कर रहा हूं ऑगर सबस्क्द करूं तो एंपक्त क्या होगा कॉंटिटी बहुत ज़ादा अगर मैं प्राइस कां करता हूं अभी जिस्टां से बुर रहा है अगर प्राइस इंक्रीस की बात करते हैं अगर प्राइस जो कि यह पॉइंट पी है अगर मैं जो चैनल मैं प्राइस करते हैं इस इस एप्लिकेबल इम अधिडिव कर देश्च की ए यह भाया मच लारजर परसेंटेज बात्लम मैं पांच मैं दस लगा प्राइस रिडियूस कर प्राइस इंक्रीज कर रहा हूं लेकिन जो डिमांड है वह 20% कम हो जा रही है यह होगा ना एर टेल उठाके 500 रुपय का प्लान अब 300 का देने लग जाए तो 20% प्राइस इंक्रीज कर दिया है इसने डाइसो पे 20% 50 और बढ़ा दिया जो कॉंट्री डिमांडेट है वह 20% से नहीं गिरेगी वह 20% से जादा से गिर जाएगी हां या ना क्यों जादा से गिर जाएगी विकॉस अधर प्लेयर्स विल नॉट फॉलो दे सूट आपने प्राइस इंक्रीज किया दूसरे बो इस परसेंट से प्राइस ड्रॉप कर दिये 200 से दोस्तों कर दिया इस विए इस नो कॉंट्री डिमांडेट विल इंक्रीज बाइट 20% 15% 25% गलत रिडियूस किया है क्या बोलना चाह रहा हूं समझो इतनी देर से बोला क्या था में रूली बूल गए अगर प्राइस इंक्रीज होगा तो दूसरे भी दूसरे इस प्राइज इंक्रीज को फॉलो नहीं करेंगे जब दूसरे प्राइज इंक्रीज को फॉलो नहीं करेंगे तो आपने जो प्राइज इंक्रीज किया उसकी वजह से लोग दूसरे दूसरे competitors की तरफ shift हो जाएंगे तो आपने price increase किया 20% quantity demanded will not fall by 20% it will fall by 40% 50% much more हाँ या ना case 2 जब आपने price decrease किया तो सारे के सारे decrease कर देंगे तो मैंने price decrease कितनी इंकरीज होनी चाहिए थी वी स्टका लेकिन होगी क्या नहीं इंकरीज होगी सिर्फ पांच तका तो जो second वाला case है वह क्या हो गया वह inelastic हो गया जो फस्ट वाला case है वह क्या हो गया वह और लास्टिक हो गया तो हो क्या रहा है जो point जिस पॉइंट पे मैं हूँ डी टू डी टू और डी वन जहां पर एक दूसरे को कट कर रहे हैं इस पॉइंट का नाम रखा के किंग किंग मतलब टूटा हुआ कि यह लोगा है कि के इस ब्रोक किंग मींज ब्रोकन कि अगर इस के इस अगर फ्रीश पॉइंट प्रीश पॉइंट आप ते इस प्रीश गोस अप देन गोंट्य दिमांड विग वाल्यों प्रीश नां प्रीश इंक्रीश करने से वहाल इन कॉंटिटी कॉंटम ओव फॉल इन कॉंटिटी इस हुमंगर सुझ है बट प्राइज डिक्रीज करने से इंक्रीज इन कॉंटिडिमांड इस वेरी स्मॉल तो हो क्या रहा है मतलब इस पॉइंट यह इंफलेक्शन पॉइंट इससे उपर और इससे नीचे का फ्लोप अलग अलग है इससे उपर का स्वेश्ट क्योंकि क्यों बहुत जादा चेंज और इसके नीचे की बात करूं तो इसका जो स्लोप है वह काफी मतलब बहुत इनलास्टिक है विगास कॉंटिटी कुछ खास चेंज ही नहीं हो रही है तो जो रियल डिमांड कर बनके निकल रह अयह पूपर में रैडवाला पॉर्ष है नीचे में ग्रीन वाला पॉर्ष है ये यह है मेरा डेमांड कर मानलो यह बंट यह पॉइंट एट एट अटसरी्ट तो इस इस Ettوسछ अधुं ग्रॉर्ट को टींच एट यह दिवालम टिस एस्माइब इमांड कर टींद टीन घ्य तेल इस पोइंट अ की अ कि अभी अभी एभरेज िडिवेन्यू कर समय पड़ां अभी सिर्फ एभरेज रिवन्यू कर पड़ायों तो दो इवरेज रिवेन्यू कर उते कि यह करें यह चो डिय regularly डिसेशते टिस इस जैए और महिंडो तो कि यह को समझ आगए आपको यह समझा गें ना यह कैसे बना यह इसे बनाएक वह इसके फीछे में थे दो थीन दोक्के एक यह वाला दिमांड का उथा त्यों 292 आ यह नहीं और यह सब दोड़ेमांड को थे आपने किया इतना पोर्श्ण काउंट किया का ट्रिक और नीचे वाला पोर्षण काउंट किया इन लस्सराइर और इस है आपका नूड कर सब्सक्राइब और यह न है जिसमें अपर्पोर्शन आफ Song invite एक एपर पर पॉर्चिन एलास्टिक का लोवर पॉर्चिन इनलास्टिक एप यहां पे कट रहे हैं जब पॉइंट का इंट्राज इंट्रॉइंट्वाइशन पॉइंट इस काल के किंक संभालना पड़ रहा है कि मुझे एक बात बताओ अगर यह आपका एयार करव है एक अगर एक इस एक इस यॉर एयार कर तो क्या एक्स यह आपका एमार कर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए आपका एर कर वह है एक इसका एमार कर यह तो पड़क आ है अभी तक दिए लेकिन मुझे बताओ अगर यह वाला लाइन इसका यह तो यह वाले डिमांड कव जो इन इलास्टिक था इसका अलग मरका होगा या नहीं होगा कि होगा तो जब यार कर दो ली अलग अलग को जोड़ के बनाएं तो यह रख बनाओगे अधिया ना है सही बोल रहा हूं ना कि यह तो कहां ही पढ़ाएंगे थास लिवस में यह भी पढ़ाया नहीं वह अलग बात देखना थाइंक गड़ पैन वर्क तभी है यह यह डिमांड कर वन है यह इलास्टिक इसको दिस्ट पीस ऑन ग्राफ यह नहीं होगा इसको एमार वन गोल दे रहा हूं यह सेकंड जो मैंने बना है यह डिमांड कर्व 2.3 यह एमार कर्व 3 एमार कर्व 2.4 आया ना अरु विच मेट इन इस पॉंट फाइनल दिमांड कर्व कैसा हुगा देखना इस पीस और यह बीच में किंग का गया और जो और इंज पॉर्शन मैंने बनाया यह पॉंट नमबर फाइव दिमांड कर्व फाइव हो गया के और शिक्स हो गया किंग्ड डिमांड कर्व और इंज हाइलाइटेड इसी तरीके से डालने चाहिए आपको इसी तरीके से नोट बनाना चाहिए आपकी बुक इस चीज को ऐसे दिखाती है वो कहते है यह टमांड कर जो कि यहां तक ठीक है यहां तक ठीक है इसमें फाइट नहीं है वो इसका अगला पार्ट समझाई नहीं पाते हैं वो बोलते हैं मर कर ऐसा होगा बनान था यह क्या हुगा कि ये नहीं होगा वो पता ही चल रहा वह इसी लिये नहीं हो रहा क्योंकि जब AR करो इतना यूज किया है कि इतना ए आर हो रहा है तो मर कितना बनाओ इतना और उसके बाद जब AR यह आ रहा है तो MR क्या होगा यह तो that's why the MR curve looks broken what is the final MR curve what is the final MR curve the final MR curve looks like this जिसको मैं कर दे रहा हूँ आपके लिए let's see blue highlight the final MR curve looks this MR curve यह है broken यह है blue highlighted final picture ऐसी दिखती है अगर आप final picture देखना चाहें तो वो ऐसी दिखती है यह AR curve है यह MR curve ठीक है जी इसके बाद की कहानी आती है वही average cost वही minimum cost वह सब आ जाएंगे वहां तो कि यह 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 नोट कर लिया न हमने वन टू सेवन और यह फाइनल ग्राफ आउट पूट अब यह यह फाइनली बनके रेडी होगे यह यह फाइनली आपका मार्जनल कॉस्ट कर रहें सेंसी टू इस एंसी टू इस दो मार्जनल कॉस्ट कर वांद मुझे बता रहो एवरेज रिवेन्यू का वन किसके वैसे राता है आए मार के वैसे अगर मार नीचे है अगर मार ड्रॉप हो रहे इफ एमार इस लेस यह तो यह फोस्किन और रिलेशन मैंने उससे में पढ़ाते समय बोला था यह 36 जगह आये और एल्टू एल्ट्री में भी आता रहे जो कि मार्जिनल इस लेस देन एवरेज अभी इंडियन टीम का एवरेज स्कोर पैसट रन का यह पचास रन का चल रहा है दो बैट मैंने दोनों कुफ्टी कर रहे लिए तीसरा बंदा अगर आया और वो जीरो पर आउट हो गया तो एवरेज रन ड्रॉप हो जाएगा अब सॉरंड बने तीन विलेट हो चुके तो अगर अगला सेंचुरी मार गया तो दो सो कर स्कोर हो गया दो सो बाइटीन तो लोग क्रिकेट संदाने लगे अगर अगर तीन बैट्समेंट ने विलके सौ बनाए तीसरे वाले ने आके सौ बना दिया तो एवरेज स्कोर बाइच बैट्समें राइज हो गया ना इट वेंट ड़ो लोग खेल रहे अरे पता है मुझे अब मैं वहां दोड़ी जाओं अब क्लास में कैंडिडेट्स का आवरेज स्कोर काउंट करना दो लोगों के हंडर आउट अफंडर दो लोगों के 60 अफंडरेट है तीसरे गैंडिट क्या स्कोर एट्टी हो गया तो क्लास की आवरेज हो गई ना तो मुझे यहां बताऊं ना एवरेज किस पर डिपेंडे के स्कोर पर जो डिवाइडेट वाइट टोटल कर आवरेज आ जाएगा तो अब तुम बताऊं ना जब एवरेज कर रही है यह वाला जब डीडी वन वाले का अवरेज लिए तो इसके लिए यह ऐसा कब बना होगा जब मार्जिनल इसी के करेस्पॉंडिंग आ रही होगी और जब यह इनलास्टिक वाला लिया तो ऐसा वाला डिमांड कर बन रहा होगा जब मार्जिनल वाला इसके अकॉर्डिंग बना होगा तो मैंने दो डिमांड को मिला के इक के इंहर कि और बनाया तो क्या मार्जिनल करव भी दो मार्जिन स्कों यह देखो देख़ुल बनेगा तो दोनों एवेरेज का रिस्पेक्टेव यह मेर गशनाट को मिला के हमने एक और निघहीं को बनाया थो बेखों ऑ जा रहा है तो विजुल एक्स्विनेशन है बट करेक्ट एक्स्विनेशन भी आपको अगर समझ आए तो प्राक्टिकली वाट इस पॉइंट से इस पॉइंट से जब प्राइज को चेंज कर रहे हैं उपर लेके जा रहे हैं तो नोवन इस फॉलोइंग दूप मतलब बीच मे एक ऐसा क愉न पार जहां पर मार्जिनल पीसे इस नोट गेटिंग अफेक्टि और та और को यैस नो वहां पर दीश जीरो नहीं बुम रहे हैं को या उस समझ पार्णक्ठ मौस्ट मार्जिनल कोश्ट और मारजिनल रिभेन्यू का इस यजगां पे बोकन यह जगह ब्रोकन है एमसी एमार शिफ्ट उसके बाद तो सेम रूल ही अपलाए हो रहे है कॉंटिटी दो एट दी अंड और यही वाली चलेगी येस नू दिस पॉइंट वेर यू विल ऑपरेट है या ना के इंड डिमांड कर में सब कुछ करेक्ट है सिर्फ एक चीज एक्स्प्लेंड नहीं होती जो मैं भी आपको नहीं बता पहूंँ यह बात तो एकदम करेक्ट है कि एक ऐसा पॉइंट है जिसके जिससे प्राइज अ किंड दिमांड कर विस्टा यू दोंट नो विच स्पेसिफिक पॉइंट एक इस अभी तुने मॉडल बता एक ना वड़ा तो बताना को के डिटर्मेंट कैसे करें तो किंड दिमांड कर बोशता है मेरे को नहीं बोशता है वो बोशता है theoretically तो यह ठीक है लेकिन देर नोट एक्स्पेसिक पॉइंग किंड देश्वाइश्व किंड से लिमस्तेस्जरे तो इस वाज़े से दूसरी पॉइंट यहीं मॉडल है अगे पड़ेंगे कॉरण आख मोडल स्टेकलबर्स मॉडल और नाश एक्विलिविए मोड़ू सर्य लग रहे है तुमारी किस बहुँ अच्छी है कि हाज का समय होगे हमने कर लिया था के इंग डिमांड पर मुझे पता है बहुत ज्याद अच्छा लगए आप लोगो इक नौ में इसी में चार और तीन और मॉडल से वो डिस्कॉस कर चेंग दिस वन मॉडल विज इस पॉल लगॉड मॉडल देन देर इस स्टाइकलबर्ग मॉडल इंड लास्ट वण इस नच EQUILIBRY ठीक है इस डिसकेशन में कॉर्णॉट और सॉक्षिष करेंगे नच इक्विडि़े में मॉडल पहले यह वालट इस पॉर्चन आगे बढ़ातें कॉर्णाट मॉडल यह एज्यूम कर रहा था कि डिसिजन मेंकिंग साइमल्टेनियस है लेकिन स्टैकलबॉग एज्यूम कर रहा है कि जो डिसिजन्स है वो सब्सीक्वेंटली बन रहे हैं दुबारा कर रहे हैं हमने सबसे पहला पढ़ा केंग डिमांड का मॉडल उसमें पता था कि प्राइज इंक्रीज पर कोई नहीं करते हैं इसके बात के दो मॉडल है उसमें प्राइज डिपेंडेंशी थी या नहीं थी खुआ करोगे तो फॉलो और तो नहीं करें यहां पर क्या रहे हैं कि यहां पर भी बोद रहें कि हाँ हमें पता है यहां का जो रिजल्ट निकलता है एंड में वो यह है ड़ेट बोथ फॉर्म्स और इक्वली डॉमिने दोनों के दोनों का स्टेग जो है वो अल्मोंस सेम है मार्केट में मैं दोनों एक साथ अभी पढ़ा रहा हूं बाद में पूरा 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 रीट कर लेंगे ग्राफ देख लेंगे दिस और में ग्राफ इस जस्ट वट यू कॉल नेमसेख सिर्फ और लिप सर्वेच की विए कोई ग्राफ बनागे तो कोई सेंच नहीं बनेगा कॉर्णॉट में बोल रहा है, मार्केट में दो फॉर्म्स हैं, दोनों की दोनों equally dominant जैसे at this point of time अगर मैं बोलू तो आप अगर स्वीगी और दुमैटो को देखें तो दोनों की दोनो equally dominant है, कोई एक दूसरे को push, मतलब ओके आर बोथ prohibitive for each other, मतलब जब भी कोई एक फॉर्म decision लेगी तो दूसरे वाले को ध्यान में रखते लेगी, बट ऐसा नहीं कर सकते, ऐसा नहीं बोल सकते कि एक फॉर्म दूसरे को दबा सकती है, या एक फॉर्म दूसरे को maraud कर सकती है, ठीक है ना, स्टाइकलबर्ग मॉडल क्या बोटरा पहले यह समझा, और ज्यादा से समझे, स्टाइ मानलो मार्केट में एक लाख सब्सक्राइबर है, लेट से टोटल इंडिया में एक लाख सी सब्सक्राइबर है, अब अगर जीयों ने अंदर आना है, मानलो यह दोनों के दोनों जॉइन हो भी जाते हैं आपकी, क्या नाम था इनका, वुड़ाफोन आईडिया, यह मानलो अगर जीयों बाहर बैटके धंदे को एनलाइस कर रहे हैं, तो हो सकता है, उसको दो जीज़ें नजर एंगी, पहला मार्केट दिख रहा है, बहुत ज़्यादा कंडियूसर या मार्केट दिख रहा है, बहुत ज़्यादा प्रोफिटेबल, बट वो कब, अगर उसे एक ठी मिले तो मार्केट में, एक ठीठ ठीठठ प्रपोर्चन वो ले पाए मार्केट का तब, यहाँ पर केस किया है, क्या थीठठ रेशיות ले पाएगा, बहुत एक ठीठग रेशियों ले पाएगा, और नहीं, उसके घ्राफ है आपके स्टेकलबग मॉडल का इस मारजिनल कोज दीर इस द्धॉमिनेत फॉर्म ठीक्ट कि मारजिनल कोस्ट यह डिमांड कर जो यह है डॉमिनेंट फॉर्म का यह जो एम आर का वह यह है। करके चलते हैं यह जो पहला वाला जो डिमांड का वे अधिस इस भी मार्केट दिमांड का वी सेकंड डिमांड का वी डॉमिनेंट वं डिमांड का देखो दोनों के बीच में गाप कितना कम है तो इसका क्या मत लग है अगर 100 यूनिट की टोटल डिमांड है उस में से 80 की तो डॉमिनेंट फ्रम की डिमांड है तो जो दूसरे प्लियर से उंके पात सिरे आहां वहम चारे अब मैं आपको बोद रहा हूं वह डौमिनेंट फरμ डिसाइड गरे जो प्राईड और बो डॉमिनेंट फर्म डिसाइड गरे बिसाइड 방रन मुझे बताओ प्र में जनरल सब को छोड़ो प्रफोक्ट कोमपीटिशन में प्राइस कैसे डिटर्मेन करते थे जहां एमसी और एमर इंटर्सेक्ट होता था तो फिट यहां पर जाओ लेफ जाओ ठीक है? M.C. और M.R. मीट हो रहा है इस पॉइंट पे यहां से इसकी quantity determine हो जाएगी yes, no और price भी यही determine करेगा यहां से price determine हो गई अब यही price तो रहे के पूरे market लिए available रहेगा यह है marginal cost किसका? competitive firm का उनसे मतब इस करव से आप जो competitive फिर्म से उनकी इस ने डिटर्मिन करता होगे और यू विट मेट इस पॉइंट प्राइज डिटर्मिन किस ने गिया dominant फिर्म जो प्राइज उसने डिटर्मिन किया competitive फिर्म ने उस प्राइज को accept कर लिया दैट बिकेम दी प्राइस टेकर अर्यू विट मी पुरानी वीडियो देखो कि इसका एक अगला स्टेप भी समझा है हुए अभी अबॉइड गरना चाहता हूं एक बार इसको पुरा का पुरा रीड करना स्टेकल गोग एजून से डिसिजन सार मेड सीक्वेंशियली सीक्वेंशियली मतलब एर्टल पहले से मार्केट में था जी यो बाद में आ रहे हैं तो जीओ क्या खोच रहे हैं कि लिए हो तो पहला डिसीजन किसका ए अगा सेकंड डिसीजन किसका है जी योगा डॉमिनेंट कौन है यहां पर एर टेल जीओने बाद में आने देखना ठीक है वो रियल सेनाइर्यों में कुछ और ही हो गया जीओ पॉकिट्स की उसने बुला जाब बाढ़ नहीं कमाने पैसा क्या लिए कोई तो निप्टे का वोड़ाफोन आइडिया का स्टेक कॉर्णर कर लेंगे थ दूसरे ट्ले प्रोइबिटेव है उसको पता है कि मैं मैक्सम बीस तीस ही कॉर्णर कर पाऊंगा जैसे और वो बीस तीस में शायद मेरी फिक्स की रिकवरी ना वैसे तो प्रॉफिटेबल है लेकिन मैं अगर उत्ती कॉन्टिटीव होना करता हूं तो सिर्फ बीस तीस की जीरा दिखना। इन देस प्रॉफिटेबग मोडली दीडर फांट चुझे स इस आप पर सेथे धेंट जीट अपर पॉसक्त की बीस अब्सक्राप्प टिखुटेगी हो श्रुचा है एंडिटेंगेट ऐसा प्लूभाइट से स्टाइब्सुटेज और संटीड एंटर नाम चोड़ दो भी ते लीडर उन्स निए इन सच अ मॉडल तप्राइज इसे डियान कहां देना है डॉमिनेंट फर्म के कॉस्ट और रिवेंड्यू के इंटर से उसका कॉंटिटी और उसका प्राइज डिटर्मिन हो जाएगा जो उसका प्राइज होगा वो प्राइज दुनिया प्राइज प्राइज अब बोल रहा हूं यह इस्टेबल नहीं है प्राइज से किसी के दिल में कोई लॉजिकली सोचेगा तो यहां सकता है मुझे बात बताओ यहां पर प्राइज सेकर कौन है वह लड़ाई प्राइज कम करके रहूंगी इस प्राइज पर तब क्या होगा अगर प्राइज कम करते हैं तो इस प्राइज पर इसके पास दिवांड इतनी है और वाट यू कॉल दे दिवांड इस्टिल लेसर फॉर इस वर दिवांड इस्टिल आपके पास कोई डिमांड इन जाएगी उसकी के पास बच जाएगी तो एट दी एंड अफ दे प्राइज यू गैट इस बात बताओ यह सब लिखा वह चाहिए आपको कर दो ने रिभूव अगर ये प्राइज के वाजले इस प्राइस पे और इस प्राइस पर टो क्या होगा तो मेंड बढद तो आ रहे हैं अब जितना प्राइज नीचे लेकिया रहे है डॉमिनेंट फॉर्म तो और ज्यादा लेती जा रही है समझारी बात क्या बोलना चाहरा हूं इस प्राइज पर यह थी कॉंटिटी प्राइज रिडियूस किया यह कॉंटिटी हो गई और रुट इस घटा पर जाओगे रूमिनेंट फॉर्म उतना जाधा बेच की जाएग और आप उतना कम बेच जोगे और एंड में योगा कि हाप भी है लिमने अगे तो दे आगर प्र इसमें ना आपने स्टाइकल लिख लिया आप एक बार मॉडल का पॉर्शन थोड़ा सा नोट बनाओ मैं वह लिखवाना चाहता हूँ कि इसमें ना देखना सबसे पहला अजम्शन है कि यह डिवापली है इस एजम्शन नंबर वन कॉर्ण सब्सक्राइब ने लिख आगे लिए उस्के आगे लिख लो अशंशन वन ट्स रौ पली एसम्शन टू सेम एंड चॉंस्टेट्ट मार्जिनल कोस्ट सेम अड चॉंस्टेट्ट मार्जिनल कोस्ट बस आप्शन थ्री पर लास्ट वाला तो हर दो भी ऐस्यूम्स अधि अधि अधर फों सप्लाई विल नॉट चेंज इन दे नेक्स पीडिए तो क्या बोल रहा है दुबारा सुनना बुल रहा है दो ही लोग है मार्केट में दो ही लोग है तो हर सप्लायर को दूसरे की पिछली पीरियट की कॉंटिटी पता है और वो चेंज भी होगी तो क्यूंएस ऑफ दू प्रिएस पीरेट पता है क्यूएक यह आछ सबीकिस पूर प्रेट सब्राइब हो एंध्क एजुए पंती दूब पर लिए हैं एजुएंचिट्टिन Te polls अने कोस्ट आफ रोप्रोडएशन एक प्रणों को एक दूसरी की पीछिली पीरियट की सप्लाइब पता है और चौथा कि अगले पीरियट की सप्लाइब भी वही होगी जो पिछले पीरियट की थी यह जो फरक आ रहा है जो आपकी बुक्स एकदम ऐसे चीक चीक के नहीं बोल रही है वो यह है कि स्टैकलबर्ग मॉडल यह एस्यूम कर रहा है कि पहले करें मतलब एक सब्सक्राइब हो रहे हैं और ऑर तुम्हारा juisto के रही है यह भी अपना त्रेज हैएं यह आपना आ जो एंड रिजल्ट है वो क्या है इक्विलिब्रियम और ओलिगोपली इस दाइट दोनों के दोनों सेम अमांट बेचेंगे सेम कॉंटिटी बेचेंगे मार्केट को एक्विली केटर करेंगे यहां पर अगर आप से एक्विश्जन पूचेगा तो बोलेगा यहां पर दोनों के दोनों के पासक्रांट चाहिने कर रखी है मार्केट की प्राइजिजन सेम पर ले रहे हैं दोनों के दूसरे की लास्ट टाइम की सप्लाइब पता है और दोनों के दोनों सेम अमाउंट चार्ट करेंगे मार्केट में और जो इक्विलिबियम प्राइज है वह तो ऑविसली सेम रहना ही रहना है कि याद करने के लिए बोल रहा हूं जो मैं अपने रिमांग में रख लेता हूं नौट सेंग इस एंग्जैंपल कितने लोग अम्रिट सर गये हैं वाँ ब्रदर्स या प्रावाधा डावा विजट किता है किया हुए किसी ने यह किसी ने वेरी गुल्ड ढावा वर देर वेरी ओल्ड आवा उसके यह दो भाई से आप बाद में दोनों भाई डिवाइड होगे एक में नाम रख दिये प्रावाधा डावा दुछे में दिये ब्रदर्स गावा दावा अच्छा मुझे नहीं बताले हम अम रिच सर के और मैं से बाद के लिए यह यह दो हुआ हैं नान का सेंफ भाई होगा दोनों दूसरे को देखके नहीं ले रहे हैं दोनों इसको पता भी नहीं चल रहे है कौन था और इसका इसका एक्जांपल नहीं है मेरी आदत है में को हर चीज के साथ एक स्टोडी एक्षी रखती है जो मैं या बाद में बायस क्रिएट कर सकूँ मेरी में मेमरी उसके वेश्ची होगे एक्जायम के पहने जब आपके पास दस सब्जेक्ट और पास्तों शत्यस मॉडल होंगे तोड़ी चीप्रॉब्लम होने लग जाएगी और मैं याद करने मे मेरे पास एक स्टोरी रहनी जाए तो स्टाइगल बग में में को हमेश्चे स्टोरी याद हैगी इस वर्ट रिफ पूरा बोल लूँगा और उसके आप खुदी हाथ से बना भी दोगे मुझे रिवाइस करना है मैं रिवाइस भी ऐसे ही करोगे आपको भी करना चाहिए इट वर्क्स लाइक चांब इट साउंड वेरी नर्डी बटाइं यूँ आव डन दिस कि मैं सुबह उठा मैं भी रेडी भी नहीं हुआ हूं मुझे एक गंटे बाद मतब आधा एक गंटा लएगा रेडी वेडी होने में और मुझे लग रहे हैं बहुत दिन होगे पड़े हुँ फिर माइन में आरे चलिए रिवाइज कर लिए हैं नौ आम डूइंग मैं डेली एक्टिविटी स्टोर ब्रश कर रहा हूं दिस डाइट रेडी हो रहा हूं और माइन में सोच रहा हूं कि यह आपके फाइनल रिजल्ट में आपको लिखव यह ग्राफ क्यों मनाया हूँ आपके बुक्स में देखना एक बार यह दिस डिस ग्राफ इस देर इन यह बुक्स इस पी सी पी कॉर्णो पी एंड इसका मतलब बता पाऊँगे यह बोल रहा है कि परफेक्ट कंप्रटीशन के केस में प्राइस सब्सक्राइब कम होगा और कॉंटिटी सब जो है वो जादा है मुनापली के केसे प्राइस बहुत जादा कॉंटिटी कम कॉर्णो जो है वह इन दोनों के बीच आपॉल का देख अगर आप प्राइस इंसर्ट करेंगे तो आपको के इस एक्वेशन में प्राइस निकालना या इट 2 कर देना दो लोगों को के लिएक बढ़ बड़ देगी तो वह पूछेगा एक्जान में कि वॉगूर हो भॉनिटी वह उखी हैुग तो अबस प्राइज प्राइज प्राइस दिया हुगा है। शंच फोगीक है इव एक प्राइजिब करणों है।े स्टाइफ की कोंपर्ट त्थरों आप सब्सक्राइब के लास्ट टेप में किंग डिमांड का हो गया स्टाइकल वगया करना हो गया आखरी पीज देखते हैं नैश इक्विलिब्रिम सुनना जोजन एकॉनमिस्ट अनुबल अवार्ड विनिंग एकॉनमिस्ट जोन नैश ने डिसिजन मेकिंग यह तो बहुत जादा सिंप्लिस्टेक और मतलब लूज से बात कर रहे हैं लोगों ने मिल के कोई थीफ अटेम्ट किया चोरी की इनकी चोरी करने वाद यह दोनों को कुलिस ने पगड़ लिया और यह दोनों को सेपरेट कर लिया ठीक है और उसके बाद उनसे पूछ रहे हैं कि बताओ डिल्यू अटेम्ट इस थेफ्ट और नॉट सबसे पहली कंडिशन यह है कि बोथ हार सेपरेट यह लोग डिसिजन मेंकिंग एक साथ नहीं कर रहें यह दोनों को अलग-अलग कर दिया गया अब इनसे पूछा गया कि सुनों अगर तुम यह बोल दो कि तुमने चोरी नहीं किया दूसरे में किया मदब चोरी हुई है य यह अगर आपको पकड़ा गया है तो देरा टू आंसर यह एक्सेप्ट आट यू आप कमेंटेट अग्राइं देखना इगा रहे है इस दो लोग है यह स्टेश साइलेंट ए बिट्रेश बी बी स्टेश साइलेंट वी बिट्रेश ए इस दो चीज़ें सकती है ना दो का देरे अपने दोस्तों को अब यह के पास क्या प्षयान है कि वो बिट्रेश करें या ना करें अगर बिट्रेश नहीं कर रहा तो उसको कितने टाइम की जेल होगी टिबिट्रेश कर रहा है कि अगर बिट्रे कर रहा है तो उसको कितने टाइम की जेलुग उसका दिल क्या करेगा की अभी कि यह अराम से दो लोग है A और B क्या केस हो सकता है मैं बिट्रे करूंगा नहीं किरूँगां से पार्टनर बिट्रे करेगा नहीं करेगा चार केसे बन लिए लिए अभी के लिए मैं यह मान लेता हूं इसके एस रियूम्स की बी बिट्रे नहीं करेगा He will also be loyal A मान रहा है कि उसका जो partner है B वो loyal रहेगा अगर B loyal रहेगा तो ये वाला ये दो boxes देखने चाहिए मुझे अगर B loyal रहेगा तो A के पास दो option है A loyal रहेगा या A betray करेगा अगर A loyal रहता है तो उसको एक साल की सज़वदी और A अगर betray कर देता है तो A free हो जाएगा B घुल जाएगा 3 साल जो A का दिल क्या करेगा A का betray करने की सोचर है जब उसको लग रहा है B loyal है अगर B ये A ये मान ले कि B loyal है तो उसका दिल क्या किया उसके दो option से betray करो loyal रहा हूँ या betray करो उसका final result क्या है उसका final result क्या है betray करूँ या ना करूँ करूँ case number two अब A ये सोच रहा है अगर B betray कर दे तब मुझे क्या करना चाहिए तो ये दो boxes होगे अगर A betray ना करे तो A को क्या मिलेगा 3 साल और अगर A betray कर दे तो A को क्या मिलेगा 2 साल अब वो क्या करेगा betray करेगा I am saying कि A चाहे जो भी scenario if A thinks that my partner is going to be loyal to me तो भी उसको क्या करना चाहिए betray और अगर A को ये लग रहा है कि वो पक्का धोखा देगा तो भी एको क्या करना चाहिए तो ये हमेशा क्या करेगा betray ये हमेशा दोखा देगा भी भी क्या करेगा हमेशा वो भी दोखा देगा तो अगर दोनों के दोनों धोका ही देने वाले हैं तो क्या होगा दोनों के दोनों दो-दो साल के अंदर जाएंगे अब मान लो जैसे इन दोनों को अलग-अलग बिठा के डिस्कुशन किया जा रहा था अब यह दोनों को एक रूम में बिठा दिये लिए यह दोनों एक रूम में बैठें अभी तक के कोई इनकी इंट्रोगेशन के लिए नहीं है अब ये लोग मगर मिल के decision ले सकते हैं तो क्या बोलेंगे अगर दोनों एक दूसरे को धोका ना दें तो क्या होगा अगर दोनों के दोनों एक दूसरे को धोका ना दें दोनों के दोनों loyal रहें तो क्या होगा दोनों के दोनों को एक साल की जय जोने दिस इस इस बएस्ट के सिनारियों और मैंने इंटरनेट से ले लिए अगर आप ओर देखोगे न तो बोथ आगर दोनों बोल रहे हैं कि नहीं, if they please not guilty, then both are free. यहां जो लिखा है न, both are, both serve one year, इसको कर दो, तो बोत are free. Practically what I am trying to say is that, ये oligopoly, ये duopoly model दिखा रहे है, सुनना क्या बोलना का रहा हुआ. Whenever there are two people, who are not colluding in their decision making, they will always take the decision which appears best to them but it is not the most optimal decision क्या है बोल रहे हैं the urge to cheat in the cartel is very strong सर कार्टल क्या होता है पहले ही बता हूँ सुनो मान लो गुरदाओं में अच्छा ओके यससे बताता हूँ कं यसे टाट्त से पांच एक साल साल पहले की बात है कि उन्टे से मेंट प्रेज़ सटेट त McL उसा स्काइर उर्पेट में इनधा जितने पर् मेंट सारे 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 तो squeezed हैगा रहें किसी एक स्राफिर्य का और इंटेलिजेंब बोच्प रिक्वार्मेट्स इंटेलिजेंट आपको गें समझ आ रही है सिर्फिरा होना चाहिए कि वह फाइट ओवर इत वह गाए वह ब्लडी इंटेलिजेंट एंड ब्लडी इस ने बोला भाई एक बात बताओ वोच सिमन brave अंधार्णि जहा रहे हैं जो की मार्केट में बढ़े बहुत कम थे दो छार लोटा में NI पर्सेंट मार्केटS तुमकर तो कॉर्णर चाहरा है तीन-चार मिला के सिस्केर किया और है बहुत बड़े बड़े ग्रूप लेगडियासिट एसे वाले कर दी केस कर दिया कि यह लोग ने को लिए कर रहें को यह समझाए हुगा हमें चार ले रहें इसमें उसके बाद हम लड़ते हैं कैसे ब्रैंडिंग करके अच्छा नहीं टिका हूँ यह नहीं वह ऐसा नहीं वैसा अलग-अलग चार ब्रैंड आएंगे अल्ट्रा टेक्स में शक्ति है फ़लांड इमकान जो भी एंड में जा कि हम इसमें पैसा करते हैं उसके बाद हम एक दूसरे को मार्केट में प्राइस म क्या होगा 90 मार्केट हमारे पास से विडिटर जाये गुठा जक मारे पास से जिसको घर बानवन है आएगा जक मारे पास से अब चार मिलके सब्सक्राइब करने लग जाएं तो वह मुनापली जैसा हो जाएगा लेकिन अगर वैसा होने लग गया तो क्या आप ज्यादा प्राइस कमांड कर पाऊगो प्राइस ज्यादा मिलेंगे आप से मार्जिंस इंकरीज हो और लॉंग टर्म में सिमेंट पर यूज होनी थोड़ी ना कम हो जाएगी अल्टिमेंट नेसेसिटी है लाइस की घर बन नहीं है सिमेंट यूज हो नहीं है कैनेड़ समान लकड़ थोड़ी बना लोगे तो होगा क्या वी विल स्टार्ट टू बेनेफ है इनको इंसेंटिव क्या होगा लॉयल रहने का या चीट करने का चीट करने का क्यों वह इसमें बताएगे बता रहा है कि डूपली में सिर्फ दो प्लेयर है अगर छली वाले देख रहे थे हैं परफेक्ट कॉंपटिशन तो क्या उसमें वह काटल कर सकते थे क्या नहीं कर सबको बैठके एक साथ बात करने पड़ेगी हाँ बैगी वालों वह बात करने पड़ेगी भाई पचास वैसे पचास करेट साथ से पसकतर गड़े कोई एक फिर गया तो उसको देखे और चार फिर जाएंगे है विशारा गरीबाद में हो कहां दो दिन उसी सेल नहीं होगे परशान हो जाएगा छोड़ पचास चालिस में ना ओलिगोपली में क्यों चांस आ रहे हैं स्ट्रॉंग प्लेयर्स हैं डीप पॉकेट्स हैं और नंबर ऑफ पीपल इन वर्लड़ अभी मान लो मैं कल से डिस अभी चार लोग बैठें मैं समझां अभे सुनो पास होना है जैन पास है दिस देमाइं टेकरी आठीक है तो गोल रहे हैं वाइं त्राइं तो तो मेक्षार थे 50 पीपल आर रंब तेम टेबल और ने सेम पेज़ें बट इन और तो मेक्षार देटों के पास अच्छा- में खिल तो ठीके है काटल बनाया जा सकता अब आपकर नेक्स्स चीज वह कि वो क्या है कि काटल बन भी जा है तो उसके बाद भी इंपेट्स किया हर बंदे को पुष्ट किस बात से मिलेगा कि हम इस काटल को चीट कर देते में पर आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट हो रहा ह तो सभी था लेकिन है क्या इंडिविजिएंड मेकिंग चल रही है तो हमेशा इंपेटस क्या है हमेशा जुकाव किस तरफ है कि चीट कर फीग है न जी और एटल ने बात आपसे बात के लिए दो ही हमी दो बचे हैं तुभी पचासरों बढ़ा तो मौझ है कुछ कर थोड़ी लेकिन यह दोनों ही दोनों बढ़ाते जाए उसके बाद जीओ एक आईपील से जस्ट पहले बहुत तगड़ा वो निकाल दे कि आंगी अगले एक महीने के लिए हम पूरे के पूरे साल का प्लान दे रहे हैं 500 रुप खतम है सारा के सारा काटन क्यों क्योंकि अगले 10 दिन म साथ लॉयल रहना चाहिए था लेकिन अगर वो दूनों इंडिविजुएली सोचिंगे तो हमेशा लॉट करें वाट मेलापन इस दाट वैनेवर्य आप उस सिनारियों का बेस्ट डिसिजन ले रहे हो लेकिन वह ओवरॉल सिनारियों का सब ऑप्टिमल डिसीजन नहीं है य दिल से की हाँ चोरी हुई थी मैंने नहीं कि उसमें कि उसको धक्का दे लुट्टे में एंड में होगा दोनों के दोनों ही जिरेंगे दोनों धक्का दे रहें बोथ पिलफॉल इसी तरीके से अगर काटल फॉर्म कर लेते हैं ए और बी तो मुझे पताना क्या हो रहा है सेम जस्ट लाइक इस पीस आप यहां पर अब्ज़र करिए यह एंग्नोर दिस यह टेबल को आप इग्नोर कर दिए बक्वास है आपको जो मैं यहां पर समझा रहा था यह करेक्ट है था जयां लोच परस्पेक्टिव से कंप्लीट कर लेता है एडिंग डेडिचे न आश एक्विलिब्रियम पॉइंट नमबर वन लिखे नश एक्विलिंग्रियम में पॉइंट नमबर वन लिखो इस बेस ओन प्रेजनर्स डेलेमा उसके यह वाला टेबल बना लिए यह या अगे नोट फटा फट पहले का मिरीट करा देनों लिको एसंप्शन एसंप्शन ओफ एसंप्रिजनर्स डेलिमा क्या होगा इसमें बताओ कि देशिजन मेकिंग बाइए एंड बी अर डन इंडिविज्विज्विली ब्राकिट में लिख लो देर सिटिंग एला देर सिटिंग इन सेपरेट रूम वह विजुलाइज कर पा रहे होगा आप क्या बुलना चाहरो में दो पले स्वाले गहां अलग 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 इंट्रोगेशन चल रही है ठीक है यह लिख लिए एंड उसके बाद देखो एंड रिज़ल्ट बोथ पार्टी इस और इंसेंटिवाइस टू चीट बोथ पार्टीज और इंसेंटिवाइस टू चीट यह नहीं लिखा रहा हुए देखो केस दो ही हो सकते ना A सोचेगा कि B cheat करेगा या B cheat नहीं करेगा दोनों cases में cheat करना ही A के लिए बैटर निकलने वाला यह पूरी कहानी में लिखवा रहा हूं बहुत जादा वर्बोज हो जाएगा वो देखे खुद समझाना cheat table में है ना output है जो final result है वो यह है बोथ parties are incentivized to cheat इसके नीचे arrow डालो इसके नीचे down arrow डालो down arrow down arrow और उस पर लिखो अभी तक आपने लिखा है बोथ parties are incentivized to cheat इसके नीचे लिखो the logic is that the logic is that each party is taking the best decision at an individual level each party is taking the best decision at the individual level but this decision is not optimal at an overall level each party is taking the best decision at individual level भाच नियोगी कि से अट्पिमेल एंवरों लेवल हुआ है रेलेटेट टू अलिगापवली उसके ऐगे एक लिकु छ daran अड़ों डालो लिखो आ लिक norm पटपट-ठपट है हुब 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 है कि लिकुष्टे-ट्प्ली निम चीरिक आख हुब इन फर्डू अपली इन अब अब अधि एर तैल अडियो माइट पॉल्यूट एर टैल एंड जी ओ माइट कॉल्यूट इसके आगे लिखनो to keep the prices high to keep the prices high दोनों के दोनों क्या बात करें गिए भाई मार्केट में रिट सब्सक्ता नहीं करना तो दे तू में कॉल्योग तो टू एक एक प्राइज प्राइज दो दो बट दे इंसेंटिव टू चीट बट दे इंसेंटिव टू चीट विल ऑल्वेज एग्जिस्ट एक और डाउन है रो डालो और लिखो कार्टेल्स आर रेरली सक्सेस्पुल कि इन्होंने कार्टेल ही बनाया था नो कार्टेल मतलब क्या इस गुरूप जो आपसमें वेट के एक साथ डिसिजन मेकिंग कर रहा है यूएस वाले शोज देखों रख बनते हैं तेरा यह एरिया मेरा यह तु मेरे अरिया मता ना देरी अरिया में नहीं आपकेंगे एक दूसरे की एरिया में नहीं बेचेंगे तो अंडर कर नहीं होगी प्राइब आपकेंगे अश्यवत करेंगे इतने रखेंगे रहें यह रहा हैं और में बट क्या होगा इंसेंटिव और चीट करने का पहले बात करेंगे लिए लेकिन कोई क्लाइंट आया आज दिखत में लग रहा है आज एक्वायर कर लेते हैं अब काटिल की डेफिनेशन नहीं लिखाई यह समझ आना चाहिए आपके आपके लेक्टल एक ग्रुप है इसके नीचे और डाउन डालो वें कें काटल बी सक्सेस्पूल वें कें काटल बी सक्सेस्पूल कि अधो कि अधो हो मोजीनियस प्रोडक्ट्स पहला पॉंट्ट लेको हो हो मोजीनियस ये वेरी सेमिलर प्रोडक्ट्ट है वे और नंबर टू अल्मोस्ट नेगलिजिबल कॉंपटिशन आउटसाइड दी कार्टल अल्मोस्ट नेगलिजिबल कॉंपटिशन आउटसाइड कार्टल बहुत मैं बोलना क्या चाहरा हूं कि अल्मोस्ट 100 परजेंट मार्केटिंगे पास चले जा ब्राक्त में बलीक सकता हूँ है हुआ हुआ है हुए पर संट मार्के इन कॉर्ण बाइड था इन फॉर्म पर वे जो यह लुग है कि यह पॉइंट लिखा हुआ आपको दूश्में रिपिट्टेवी हो जाएगा अगर मैं लिखा हूं ठीक है लिख लो फिर भी पॉइंट त्री लिखो रिटालियेशन इस कॉस्ली है रिटालियेशन इस कॉस्ली है अब तो पहले लिखान तो बहुत कम लेसर नंबर फॉंस बोलते सां मदब डिसकस तो किया था क्लास में लेकिन लिखवाते समयं भूल जया लेसर नंबर फॉंस अग्ला पॉंट लेसर नंबर फॉंस सब्सक्राइब लिखें लेसर नंबर फॉंस सेमिलर प्रॉडट्स कॉस्टली रिटालियेशन और चौथा क्या लिखा अच्छा ओके अल्मोंस अडिट पॉसेंट शेर इंका हो गया यह चारों के साइड में एक ब्रैकेट ड्रॉप कर लो कि चारों कवर करता हूँ ब्रैकेट ड्रॉप करो डाउन नेरो निकालो इसकी मतब जैसे आपने पॉइंट वन टू त्री फोर यहां लिखा वन वन टू त्री फोर इग्ञामपल ओपिक अजय को फॉल फॉल नियाने ओपिक का दिस इस भी काट्रेस अफ और वॉइल प्रोडूस इन फंट्रीओ प्रोल्यों जोड़ू इस ओडू प्रोल इंडी के तोड़ी को फिक पॉन अबहू होगा ना मैं ता था ग्दू अपक सुगा नेस आप यह बताओ पहले बता देते हैं तुम दी देख लेते हैं मैं भी देख लेता है आप में सब कुछ ब्रेकिंग बैट में बताया हुआ था ब्रेकिंग बाट कर रहे थे लेट संधी ग्रोप या एग्रिमेंट संधी का लिटरल मीनिंग इस एग्रिमेंट तो इनकी संधी है आपस में सोचके देखो न तेल चारी देशों के पास है अमेरिका ले ने पहुंचा तो चारों में बारगें करने लग गया बात में सारे शेक बैड़ गया कहे लट रहा हम दो एक साथ बैट की बोल देते हैं यही लगए लेना है दो नहीं तो भाड़ में अब वहां उन्हें प्रॉपर डॉक्मेंटेशन देश्टाइब पूरा पूरा एक ग्रुप बन गया जैसे यूरो जोन बन चुका है वैसे पूरा पूरा गल्फ का जोन इस पॉल फॉल फॉर्म नहीं द्यान में देखें बहुत काम होता है मेरा वर्ड यूज करते रहते है अब यूरो यूरॉप अलग से इनकी एक कॉमन करेंशी होगी इस दाट ऐसा कुछ नहीं है जी सी बीटने बट देवरी स्ट्रॉंकि यह अंडरस्टैंग देखना फॉल्फिल करते हैं कितनी कंट्री से पांट तर मेरे क्या यह लोग क्या करते हैं जैसे जैसे कोई दूसरी कंट्री में एक्स्राक्शन या स्वुक मतब चीजें जहां पर तेल का मिल गया उसको बोलते है तुम विच्ड़े भाई तो मरें आओ तुम भी काटिल में तुम काटिल में नहीं रहोगे तुमको लिखके दोगी तो महां सब्सक्राइब तुमको बहुत फाइदे देगे मैं पावर रिसोर्स इस बाइट टेक वेड़ों सब मैं देदेगे तुझे कुवा में वाल्टी थोड़ी तिरफ आस मैं बदाऊंगा कैसे क्या होना है तो वां ट्राइं तो से बाहर किसी को रहने नहीं आप देखो जितने पॉइंट्स आपको लिखा है सारे के सारे सेटिस्पाइब कर रहे है नमबर ऑफ प्लेयर्स बहुत कम है अलमोस्स इनके बाहर में मापेट नहीं है अगर आप चीट करोगे तो उसकी कॉन वह बहुत ज्यादा कॉस्टी हो जारे सारे के सारी चीज़ें सब्सक्राइब हो द सब्सक्राइब करेंगे अगर वह आपस में मिल के काम नहीं कर रहे तो वह लड़ने लग जाएगे सब्सक्राइब करना इस बिवकुफी विन यू के अगर दो ही लोग मार्केट में तो दोनों को आपस में एक साथ मिलके काम कर लेना चाहिए ठीक है थोड़ा तुमारा थोड़ा मेरा प्राइज जादा रखेंगे दोनों कमाएंगे वैसे देवाज़ा कार्टल ऑफ नाम भ बनाया गया था अब गलोबली देखना एरलाइन से सब्सक्राइब जाता है कि लॉट यह नहीं हो रहें कि आप सीन डॉक्यमेंटरी जहां पर जाके वह बोलते हैं कि एर्टाइब एरलाइन सेक्सी बिस्मेंस दिखने में अच्छा है चामिंग है दिस जाए लोट वह और जो कर रहा है उसकी बैंट बजी पर दिए कि वह क्यों है वह क्यों है विकार्ज लॉट ऑफ स्ट्रॉंग फिक्स कोस्ट इंवर्ल दिस दैट चार्फुशंट रीजन और उसके बाद विकॉज सब्सक्राइब तो लोग 200-500 रुपेक लिए भी एरलाइन शिफ्ट कर लेते हैं अभी इंडिगो मिलरी को पैटालिस तो कि इसका उल्टा होजा है तो इंडिगो चिल जाओगे हाट्शी के जान दे दो तीन सो पांचो में भी आप शिफ्ट कर लोगे जो बटन ही तो दबाना है पाता है जाना भी है एक्पीरियंस भी है ठीक है आपको इस तारा के बुलेगा नहीं एक्पीरियंस बेटर होगा मैं खाना खा सकता हूं तेरे को अंदर एक सैंडविच के पैसे क्यों देने में लाउंज एकसे सबके पास ही है अच्छी रेट में कार्ट वाड़ होते ही है अंदर जाओ आराम जागे लाउंज में खाना हूं तो फिर जल जाना फ्लाइट अब इस एयरलाइन्स ट्रडिश पीक रूट्स के मतलब डेली तो मॉंबई की सब्काला फ्लाइट किस ताइम पे होते होगी क्या लगता आपके मॉर्लिंग इवनिंग ऐसे बहुत सारी लोग है जो सुपर डेली से मुंबई जाते हैं दिन बार अपना काम करते हैं मुंबई से यां में वापता रहे हैं को और वाले क्या एवज़िए तो पार्टी करते हैं तो थोडी नहीं जा रहे हैं कि रूख जाती तीन देन तो आएं तीन दूर तो और अगर हम पर्टिकुलर इस मतलब पीक आर्स और नॉन पीक आर्स में आटमेटिकली हम डिवाइड कर लेते हैं अपस में अदर्वाइस हो गया कि हम दोनों टाइम पे एक दूसरे से लड़ते लग जाएंगे और जाके फाइदा मिलेगा कंज्यूमर को क्यों देना उसको फ यही अलाइंस बनाएंस नाम से यॉरॉप की बहुत टाइम पैट है चलो प्लूस करते हैं ताइक बबाए